हेलो प्रेंट्स कैसे हो आई होप आप अच्छ होगे तो जैसा के आपको मालूम होगा आपकी मेन परिच्छा होगी या मुग के परिच्छा होगी वो आपकी 2022 में होगी लेकिन ये 2013 की पैटरन को पॉलो करके 2022 का ही बनाय गया है तो 2013 के जो कुशिन पेपर है वो एक साथ में अप्लोड कर रहा हूँ यह लेवल 2 वालों के साथ में लेवल 1 का एक कोईशन पेपर है वो भी साथ में इसी के एड़ कर दिया है यानि लेवल 2 के जितने भी कोईशन पेपर हुए है लेवल 1 के एक कोईशन पेपर है वो भी सौल करके इसी में अप्लोड कर दिया है एक साथ वीडियों को देख सकते हैं। लेवडर परेंट्स वाले को लाश्ट में डाला है वीडियो, वो लाश्ट में देखे हैं। बाजी सबी कुईचन DOG परहर आप अपने सब्सद्रयक्ट आपकर से देख सकते हैं। हेलो प्रेंट्स कैसे हो आई होप आप पचिन होगे जैसे कि आप YouTubers कर चूए तो आज हम पर आज करें यह आपके लीवल परीपर है यानि हमें यह कह सकते हैं आपके थर्ड जीट का यह आपका लीवल पर्यवल का profile पेपर है और जो डिस्टिक दे रखी यहां पर यह से उद्यपूर कर यह पेपर है कहले जैसे 2012-2013 में डिस्टिक वाइज बर्तियां हुआ करते थी तो यह उसका पेपर है इसमें कंप्लीटली लेगें किया स्लिवर्स है इसका और कितने कोजिशन पूचे गए ते कितने मार् में किस परिच्छा का प्रेटा रहने वाला है आपको पता होगा 15 माच को को ब्यास कमेटी है तो उसकी रिपोट आईगी उसी के आधर पर डिसाइड होगा कि सिलिवर्स आप क्या रहने वाला है 2022 के लिए यारी आपकी दो परिच्छा होगी आपको मालुम होगा एक तो परिच्छा होगा तो क्योंकि 2011 वारतीर है यारी इसमें यही पेटर्न चलता था पहले आर्ट्रेट हुआ करता था उसके बाद थड़कर यारी सब्जेक्ट की मेर परिच्छा होगा करती थी ठीके सब्जेक्ट का यहां पर यह मतलब हुए कि जैसे लेवल टू वाले है तो सब्जेक्ट इस पकार पूचे जाते थे तो यह लेवल परिच्ट का है इसमें कुछ पैटर्न अलग ही है तो इसे ही देख लेते हैं इसमें क्या-क्या पूचा जाएगा और पूरे पेपर को हम सौल करने कोच करेंगे इसमें आपके 140 कुश्यार रहेंगे और 200 वाक्स के ठ बाकी 15 मार्च की रिपोट आती है तो उसके बाद मालू हो जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यह आपका पैटर्न है किस टाइप से कुश्यार पूचे जाएगे आपसे जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपके पहली कंट में पूचा जाएगा राज के प्रति दो नंबर का होगा तो यह साथ मार्क्स के हो जाते हैं ठीक है अगला देख रही थे खंड जो आपका सेकंड खंड है इसमें आपके पूचे जाएगे राज का एतिहासिक बागॉलिक और सांसक्रतिक क्यार इसके तीस कोश्यार रहेंगे प्रतिक दो मार्क्स का रहेगा तो इसमें साथ कोशन हो इसमें क्या दिरूंग है इसके साथ कोशन पूचे जाएंगे की वर जो भी आपके 7 मार्क्स के ही हो इसके बाद आता है आपका फोर्ट कंड जिसमें आपके विद्याले सब्जक्ट रहती है यानि जो आप त्रत थे पड़के आए हूं जैसे कि हिंदी हैं English mathematics है general science है और यह का आपका सामाज़ है तीक है इस पकार किया से इनके सांच च्राइब के सामज़ाब के इंग्स के साथ about इंगलिस फ लेख सा माक्त के लिए वो भी 7 अधीक इसी प्रकाष सामनर्गियान और ook है ठीक weights के टोटल करें दीगा जाए तो पांस सब्जेक्ट है यानि जो आपके स्कूली विशेगे तो उसके 35 कोईशन आएंगे और 35 मार्स के हो जाएगे उसके बाद आते हैं आपके खंड 5 में इसमें आप से एजुकेशन पैडागोशी पूची जाएगी यानि आप ऐसे कह सकते हैं इंदी की जो सिच्ण विदिया संब्द्र कुशन है उसके साथ कुशन साथ मार्स के ठीक है नेक्श्ट देख लेते हैं इसी प्रकार दे रहा है इंगलेस यानि यह कह सकते हैं अंग्रेजी के साथ कुशन रहेंगे और जो भी टीचि मैथोड से संब्द्रेत होंगे तो आठ पोस सोघला खोएंगे की पूछ जाएगा वह 8 कूशन 8 बोटें जैसे कि आप देखो जैसे कि यह दोनों पहले और सट कंटें पहला और रूसरा इसके साठ भूशन वह जाएंगे क्योंगे ती तीस आएंगे ठीक है उसके बाद ये साथ है जो आपके सेचले के मनुभिज्ञान है और 35 और नीचे के 38 या नहीं जो लाश्ट गंट पांच वाए उसके 38 है और आपका जो आपका फूर्थ घंट है उसके 35 है और सेचले का मनुभिज्ञान के आपके साथ कोईशन है और उपर के साथ कोईशन है ठीक है साथ कोईशन ये 35 ये 38 अभी हम डिसकस किये थे नीचे और साथ उपर तो इन सबी को टोटल करेंगे ना तो 140 कोईशन हो जाते है और ये हो जाएंगे आपके 200 मार्थ के कैसे हो जाएंगे जैसे कि साथ साथ नंबर के 35 35 नमबर के और 38 38 नमबर के अगर इन सभी को टोटल करते हैं तो यह आएंगे आपके 80 मार्ण मतलब 8 सी कुशन होगे 80 मार्ण के उपर के 30 और 30 यानि 60 कुशन रहेंगे यह आपके 120 मार्ण के हो जाएंगे प्रतिक यह आप है दो नमबर का एक कुशन होता है तो इसे साब से 120 हो जाते हैं आपके सेकेंड और परस्ट पार्ट के यानि खंड के और बाकी सभी है 80 कुशन प्रतिक एक एक नमबर का है तो इस प्रकार 140 तो आपके कुशन हो जाएंगे और 200 मार्ण का पूड़ाग को प्रतिक नमबर का रहेगा तो इस पकार यह 60 अंक के हो जाते हैं तो अब देख लेते हैं इसमें क्या रहे थे तो हमें देख करेंट जो पूची गई थी ना उस टाइम पर उसे डिसकस नहीं करेंगे क्योंकि तो जो जाते रही करेंट का आप से कोई लिजन दिना नहीं है बाकी जो जीकी के कोईशन सामन कह सकता है बिशेश संदर्म राज्तान से संब्ध जो भी जीकी के कोईशन है अब उन्हें देख लेगा जैसे कि सेक्ट नमबर कोईशन है जैसा कि आप देख पा रहे होगे यह कोईशन पूचा गया था कि जो आपका तालचा पर बंद बिदार में आएंगे तो ऑप्सन नमबर भी सही हो जाएगा नेक्स्ट कुशन नमबर है पांच मां यह पूचा गया था कि राज बिदान बंदल से तात्पर क्या होता है तो हम कहेंगे जो आपकी राज की जो बिदान सभा होती है और बिदान परसान इन दोनों का ही जोड कि जो आपके रावड हता है उसका सम्मत किसे है तो उसका लोगफात यह जाद से है यहारी ऑप्सन नमबर भी सही हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट देख लेते हैं कुशन नमबर आटवा है कि पांच नपांच किस जिले में इस्ते थे तो यह करोली जिले में इस्ते थे तो ऑ कुशन नमबर यह था कि कौश सा रग्त समू सार्मोमिक दाता होता है तो सार्म यानि यूनिवर्सल डॉनर होता है वो होता है और यूनिवर्सल रिसीवर होता है वो एभी होता है समझे होगे यानि दाता होता होता है ग्राही होगा एभी तो इसका तो राट असर डी नमर ये इनको कह सकते हैं गोड़कड का जाता है ये ब्रमाथी का उत्पत्ति के वारे मताता है नेक्स्ट इन खाटू शाम जी का मंद्र किस जिली में हहने तो अपके आपके इसकर में हो जाएगा तो आपकी को बाइधे करने कंसे कह才 साया हो जाए गाए है नेक्स्ट था बाइगा तो आपका को मत मेंतल्युनर टब डिवसका है तो बेसिष्ज का पिसी हो जाएगा के लोक्सभा का का राखर कित्री वर्ष का होब तो पॉर्ष का हो जाएंगा तो उपस नंबर एक सभवां जब first to Nie. खोगए तो कौन सद्लिघ्ट इजेग्ड अभी हाली इस हाथ कार्ट पतबु हा उजा बिए उज्दर आभि काnteर सभी कें जिले में इस्तितmaster तो आपके दू जर्बारे के पुर्सका से संब्धेते हैं नोगल तो इसे चोड़ते थे क्यों करेंट का तभी था यह वी करेंट गई था उस टाइम का इसे भी छोड़ते थे नेक्स्ट है गुलावों राष्थान के किस नरत से जुड़ी है तो देखा जाए तो गुलावों कालवेलिया के सकते हैं गुलावों कालवेलिया नरत से जुड़ी होई है तो ऑप्शन नमर भी सही हो जाएगा नेक्स्ट है कि नोटंगी किस्टे की प्रसित है वैसे देखा जाए तो यहां पर लोक नाट्टे है यानि नोटंगी तो यह पूचा गया तो इसका राष्टा प्रति पर हो जाएगा वैसे यूपी की भेंबत से नोटंगी तो अगर राज पूचता तो नेक्स्ट को आदा चिस्ती किस समय राजस्तान में आये थे तो यह प्रतिवराज चोगां ठड़े न उनकी समय आये तो यानि प्रतिवराज तरती के समय तो ऑप्शन नमर डी सही और जाया देगा के स्कती है और फुम्त फूरी नाल अभ्यारण है तो यह पुल्वारी के नालं अभ्यारण है यापके उदह पर में स्थेते हैं जीक राएं अपसिन नम्डी सहीफ हो जाएगा इसका नेक्स्ट देख लेती हैं कंद वाड़ा की पाड़ीयाजियों में इस यह भी आपका करेंड गता 27 नमबर कुश्शन है। नेक्स्ट है राइस्तान में लोका युक्त की इस्तापना कव की गई थी। यह आपकी राइस्तान में लुका युक्त की इस्तापना तो देखो हमने यह 30 कोईशन की है यानि फंड जो आपका खंड फस्ट है उसके 30 कोईशन की है प्रते दो नम्मर का है तो यह 60 का हो जाता है और राजस्तार के पिशे संदर में यह सावन गया और प्लस करणटी जी के कोईशन थे अब सेकंड खंड आता है तो यह आपका दो आप Ceore तो सबसे ओजंञें का सबसे बड़ाए कार खाना कहा पर रिसताते तो यह आपके काक रॉली है अ được आप में मीट है पानी की सबसे बड़ी तील कुंभी कौन सी है तो आपकी जैसलब के किते हैं तो तील ला क्वा 204,249 कि में उसका सबसे जादा जिले हैं तो आपके हो जाएगा इसका राइटांसर उद्यपुर में उद्यपुर जिला है वो सभाग उसमें आपके छ्य जिले आते हैं ठीक है संभाग हो यहीं पूचाए कि सबसे बड़ा ज्यादा जिले किसमें है संभाग हो तो वह आपका उद्यपुर हो जाएगा राइटांसर राष्टी उट्यूट अनुस्वन्दन किस जिले में इस्थि तो यह आपका हो जाएगा। अंब्स तीकर सी यद्ध सबस्टान के पस्थ हो जाएगा। ऑपश्ण और रायस्तान के किस शेहर को कोछ बाग राज रायजिका नीज च्षेतर में सामिल किया तो वालवर हो जाएगा तो उपसे नम मा लॉकल से इस युग उ झांधु कोई निधी नहीं वेती है तो वह आपके वी प्रजिनन के इंद्र कौन सा है तो केवला दे घरापची वियार भरतपुर होगा त्रिकेत ओप्सन नमबर यह सही हो जाएगा राजिस्तान का अधिकान सभाग नमड मैसे किस रेगा के उत्तर में इस्तथ है तो आपका मालूम होगा जो नीचे राज्तान में जो दच्छल में आपके प्रताप गड़ स्वरी डूंगरपुर और प्रताप गड़ से गोजर के जाती करकरीगा के उपर याता यह यह सकते हैं उत्तर में इस्थते करकरीगा की राज्तान टिकेत ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा मेबार की प्रयाग की रूपे विक्यात जो मात्र कुंडिया के जिले में इस्तित है तो यह आपके चितोड़ गड़ जिले में इस्तित है ठीके तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा नेक्स्ट है कि राज्ज में जैसे इस बगवल है चीला और टमाटर सबसे ज्यादा उत् आता है यह अच्छा कुशन है ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बील वाड़ा नेक्स्ट आहर संसकती का विकास हुआ था यह आपको से सम्भाद देता है तो ऑप्शन नंबर 20 है यह जाएगा तो कभी चंद्रबरताई की करती का नाम था तो कभी कि लागुरिया की बिले का आकरश्ण है तो वो आपके कैसकते हैं केला देवी मंदिस संब्दे तो ऑप्शन नंमर 20 हो जाएगा रागडी वोली निम्न वैसे किन वोलीयों का मिस्रण तो यह मारबाडी और पापकी मालवी यारि और ऑप्शन नंबर 20 हो जाएगा तो कुछर रीट जो चबी सितंबर कोई थी आपको लिवल पस्ट में यह भी कुछ पूचा गयता है बबर राम देव का मेला कौन से मास में लगता है तो यह बात्रबस से स्टार्ट होता है तो ऑप्शन नम्मर भी सही हो जाएगा नेक्स्ट है कि मेवार में किस महराना ने मुग प्रतिविराज विजय के रचाईता कोन है तो यह आप क्यों जाएगे जयानक है तो आपस्न नम्मर इस सही हो जाएगा हमने 31 से साठ तक क्यों किये हैं यह 30 कुशिट होते हैं तो यह 30 और इंटे दू करेंगे तो 60 को जाते है यानि आपका पहला क्वार्ट और दूसरा यह 120 को जाते हैं एक 200 अंक के हो जाते हैं शाट को बेशन नेक्स्ट है आपका सब्सक्राइब देख लेते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यह पूचा गया था असाधान चात्र भी होते हैं और यह चार आपकी विशेष्टाइदी रखें इन वैसे आपको करक्ट आंसर चूज करना है तो हम कहेंगे जो सामान से पूची स्थर के होते हैं वो माने जाएंगे असाधना चात्र ठीक है तो आपसन नमबर 3 सही हो जाएगे या C आपसन सही हो जाएगा नेक्स्ट है कोईशन नमबर यह 62 है यह क्या पूचा गया जाता है कि बालक में जो सरजनात्मक्ता की सक्ति कहलाती है तो हम कहेंगे यह स्रण होता है स्रजनात्म होता ठी क्रियाटिविटी तो ऑप्सन नमबर डी सही हो जाएगा नेक्स्ट कुईशन नमबर देख लेते हैं जो आपका 63 है यह कुईशन नमबर क्या कह रहा है यह कह रहा है कि अधिकम के इस्तांतर्ण हितु सर्वाधिक उप्युक्त परिस्ति है तो उन्होंने हम यह कैसा किते हैं जो हमारी ग्यानेंद्रिया होती है उन पर जादा जोड़िया है तो ऑप्सन नमबर भी सही हो जाएगा यानि ग्यानेंद्रियों की द्वारा ही सिच्छा दी जाती थी नेक्स्ट है टीची मेंतों का कुईशन है कि सिगवन फ्राइड यानि जो आपके सिग्वन फ्राइड थे उन्होंने उर्जाओं का एक वित्रण विक्त तो विकास के जिन इस्तलों पर किया है उनके नाम किया है तो जैसे कि आप जानते होंगे एड है एगो है और पराहिम यानि एड एगो सुपर इगो इनकी ब्यात की है तो ऑप्सन नम प्सकारी होनी चाहिए और जो भी सिचल कराता है उसमें अंतक्रिया हो यानि इंट्रेक्ट वबंचों के साथ तीक है और तीसर आप्सन ता उसे सिचल विदियों का पूरा ग्यान हो यह भी सही है तो आप्सन नमबर टी सही हो जाएगा यानि सभी विस्षिस्ता है वह माइ अपने देखा होगा जो भी मात्रेक्ट विस्ता तक आप जो भी बग पढ़के आए हो यानि जो भी पुकें पढ़के आए हैं तो उनी से सम्बदे कोशन पूचे जाएगे यहां पर आपके साथ कोशन होगे साथ मार्स के यह सभी सब्जेक्ट आएंगे वह यहां से तो हम कहेंगे इसका क्रोधित होना ठीक है ओप्सन नमबर सी सही हो जाएगा नोक रीप्राप्ट करने के लिए दिया जाता है तो वह आभीदर पत्त्र होता है ठीक है तो ऑप्सन नमबर ए सही हो जाएगा एक राए आते थी सब्द में अगर ए प्रत्य लगाने पर या ए में हो जाएगा यानि option number D सही है कि कलीजे पर फिलेंदा ब्लैंक्स रखना महारु अर्यकिस्तान पर प्रयोक्त होगा तो कि इसमें क्या हो जाएगा फत्र हो जाएगा option number B सही हो होगे तो यह आपके English से सब्सक्राइब होगे ठीक है इंगलिस में कुछ के आंसर मुझे मालम है कुछ के नहीं है तो आप खुछ से भी से देख लेए ना ठीक है जैसे 75 नमबर कुछन है इसका राइट आंसर मुझे नहीं मालम है क्योंकि मैंने इंगलिस नहीं पढ़ी है सही जाएगा नेक्स्ट है यह भी कुछन हमें नहीं आता है क्योंकि परनेटिक जो सिंबल होते हैं जो इंगलिस सेकंड वासा या पस्ट वासा की रूप में लेते हैं उन में चलती है ठीक है जैसे रीट है यह आर्ट रेट देते सब्जेक्ट चूज करते हैं सोरी अहां सही ब सब्सक्राइब नहीं है आप देख लेने से नेक्स्ट है कि यह पैसे पूचा था कि समबडी है इस तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माई पैन हैज भी इस टॉलन तो आप्सिन नंबर इस हो जाएगा है को इस नंबर नेक्स्ट पूचा था कि हमें अपूजिट बताना तो हम करेंगे डाउन आएका यानि पीज राइट डाउन यूर नेम एंड एड्रस नंबर भी सही हो जाएगा नेक्स्ट है यह भी आपका कह सकते है ट्रांस क्रिप्स यह कैसे पूचा है सलक्टेश दा वर्ड ट्रांस क्राइब तो इसकी भी मुझे नॉलेज नहीं है तो आप देख लेते हैं जो मेत से संब्द से साथ पूचे जाएंगे और वही शाथ माग्स क्योंगे यह करा है पांच सता संक्याओं का योग यानि 250 है सबसे चोटी है और सबसे बड़ी संक्याओं के योग और उनके बीच में आने माली संक्याओं के बीच का अंतर क्या होगा तो आप संक्या जो मालने हैं इसी चीज है आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं से ठीक है जहीं नहीं है कि मैं बताओ वही हो आप अपने आधर पर इसमें सोच समझ के कर सकते हैं जैसे अब मैं इसमें संक्या मालूं x plus 1 x plus 2 x plus 3 x plus 4 x plus 5 यह मेरे संक्या माल नहीं अब इनको मैं जोड़ता हूँ न तो यह आएंगे 5x प्लस 5 x plus 15 बरावर हो इनका योग कितना दे रखा है इसमें के रखा है पांच सथा संग्याओं का योग दे रखा है आपको 250 अगर हम इसमें से x की वैलू नका रहे हैं तो इसे 15 को इदर पच्छांतर करेंगे तो इसमें से 200 कितनी रह जाएगी 35 ठीक है इदर से यह एक्स की वैलू निकालेंगे तो इसमें से 5 नीचे आ जाएगी तो पांच चोक बीस और पांच सथ पैती यह सही है ना 47 आएगा अब यह ध्यानक ना है कि जो 47 आईए वह एक्स की वैलू आई है जो हमने सबसे चोटी और बड़ी संक्याओं के योग यह सबसे चोटी अरतालीस है वड़ी संक्याओं वावन है इनके योग और बीच वाली संक्या के वरक की वीच का अंतर बीच वाली संक्याओं कौन सी थी पचास थी ना यानि मैं इसे ऐसे करके बताओं कि अभी सिंपल कुछ है था आपने आधार पर करोगी तो भी हो जाएगा मैं तो समझाने के लिए कर रहा हूँ डारेक्ट में तो यहां पर जो पचास आई उसका पर कर लिता और जो पहली वड़ी संक्या है यानि पहली और जो लास्ट की उन्हें जोड़के उसे गठाती दे यानि वारी संक्या कितनी आई थी 48 49 50 51 और बामन यह संक्या आए थी ठीक है अब इसमें से क्या किरा है कि जो पहली है और जो लास्ट की है इसे तो जो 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 बीच की आई यह संक्या इसका बरकर ले इसका 25 वाएगा इन दोनों को जोड़के इसमें से गठा देंगे 100 क इसे गठाएंगे तो कितना आएगा 24 वा जाएगा तो यह तो मतलब प्रतिक स्टेप करना था उन्हीं डारेक्ली भी कर सकते थे आप इसका राइट आंसर क्या जाएगा 24 तो यानि ऑप्सिन अबसी से क्विश्य नमबर आपका नेक्स्ट अमयत का यह एक आयत का विकरण है वो आपको 17 cm है उसका परमाद 40 cm तो आएट का चितबल क्या होगा अगर आएट बनाते हैं वो विकरण 17 cm कर लेते हैं और हम जानते हैं तो इन्टू L प्लस B बराबर क्या होता है परमाद तो यह आपका 40 दे रखा है तो L प्लस B का मान आजाएगा आपका 23 यह आपका परमा 20 cm स्क्वेर आजाएगा यहीं पूचाता न चितर बना तो यहीं आएगा आप खुद से भी कर लेना यह ज्यादा टप कोईशन नहीं इतने अगर यह स्रंकलाओं का एक संक्या गलत बतानी इनमें से यह किरम दिरका है तो इसे इसमें से कटाएंगे तो 12 बचेंगे दूसरी को तीसरी में से कटाएंगे तो 24 बचेंगे तीसरी को चौती में से कटाएंगे तो 36 बचेंगे और चौती को 5 में से कटाएंगे तो इसमें नेक्स्ट है कुछ नम्बर आपका 85 नम्बर है जैसे कि X आपको य की गात है A-B और इसे पर गार B-C, C-A यह दे रखें ठीक है इनमें कोमल लेकि करेंगे नहीं तो इसका राइट आइगा कुछ नम्बर आपका 87 नम्बर कुछ नहीं इन्हें यूग करना है तो इसका राइट आइट अंसर बी नम्बर आप्शन हो जाएगा ठीक है सिंपल कुछ ना कुछ से भी कर देना ठीक है 35 हो जाएगा और जांते हो गें जो एकक को एकसर कॉड़ नहीं दी तो यह आपका ईकट से 300 से UXे क्योंकि यह तो पूरे कमानता यहां तक इसमें 30 गटाएंगे तो यह बचेंगे 35 और 35 यहां का यह कोड है कौन सा सी वाला जिसमें से आधा कोड़ तो 30 हो गया उसका बचा हुआ कौन 35 हो जाएगा और यह भी एक्स के वैलू नुकालनी है यानि यह नंबर पर तो यह अन्ता कोड़ हो जाएंगे तो अन्ता कोड़ों कमाने 180 तो 180 में 35 कटा होगे तो तो पांच और चार यानि 145 मचेगा तो नंबर 20 हो जाएगा यह आजाते हैं आपके 89 से जो भी स्टाट होगे यह साइंस कि प्रतिक एक नंबर का कुछ ने यहां से स्टाट हो जाएगा ठीक है और इसे पहले भी हमें एक नंबर की कर रहे थे हैं जो से चल्विदियों से सम्भ़द एक कौशन ने स्टाट किये थे तेंथ की भूक से लिया गया है यह हाइड्रोजनी करने के द्वारा होता है और हमें यह कह सकते हैं इसमें टेंपरेचर रखते हैं और निकल उत्परी रखे रूप में कारगा था इस पर ठीक तो अप्सन नम्बर भी सही हो जाएगा यह करा इस्तिर यानि जो इस्तिर पैद् वुद्धन जो 1 जोपैवरा होती है व्योंकि क्या उत्ति पंधर प्रद्रक्स आप यह व्युक्त प्रिक्र बचाती है तो आप्सन नम्बर भी सही हो जाएगा इस नेक्स फिम्कादर हंदिरे में बिना किसी चीज से टकराए उड़ सकते हैं क्योंकि क्योंकि वह अल्टर् तहकर में तो हम स Say केलक्सियम कि मात्रा को इसा अभी रती केलसियम का को कंडूल करिता हूए हैं तो यह हम पर किवल यह बुझाए तो यह यह हर्मोने कि नेक्स्ट कुश्ण है कि किस में चुमक होगा तो बिद्धत मॉटर में ही होगा ठीक है तो आप्षिन से नमबर नाइटी सिक्स है जिम्ने से ऊपर जाकर नमी निकर शादन क्या होगा तो जार बाटा हो जाएगा अगला देख लेते हैं कि अरावली परवत मालाओं को सुधु दच्छण जड़ नहीं सारम होती है कि इस परस्ट नहीं दिखाई देरा ठीक है इसे खुद से देख लेना तुम अब वाकी यह क्या है आज की दुनिया के बारें इनमें से कौन सा खतन सही है तो यह तो विवारे कुशन था उस टाइम का तो हम कहेंगे बेवन्ने देशों के भी संब्द पहले की पहले से चाथा लोक अतान्तर हो गए ऐसे बोल सकते तो आप सनम पर भी सही हो जाएगा चले यहां से इस परस्ट दिखाई दे रहे हैं यह कह रहा है कि चौशा का युद किस वासा का सब्दोय आपके जर्मन वासा का सब्द तो ऑपसर नमबर C सही हो जाएगा नेक्स्ट किसी भी कारे को सपनता पूर्बश करते हुए परस्वर के नेचिर लच्ची को क्रेंट ऑप्त करनी की यूजना कहलाती है तो आपकी बसोंने क्योचनी क्लेगा तो ऑपसर नमबर भी सही हो जाएगा निच्चित लच्च को प्राप्त करने का साधर बिद्याले बनाता है जैसे कि योजना है लच्च उद्धी से यह वार्ष की योजना निच्चित लच्च को प्राप्त करने का साधर बिद्याले बनाता है तो हम उसे कहेंगे देखो इसका आंसर मुझे कनपरम नहीं मालम है ठीक है तो आप कमेंट करके बता दें ऑप्शन नमबर 108 का नेक्स्ट है कि हिंदी में संती से चण की सिरिष्ट विधी या सिरिष्ट पद्दती कोंच है तो वह आगे के दिख लेते हैं नेक्स्ट कुश्ट नमबर 117 है कि सामानेता विध्यारती में गड़त सीखने में रुचीत नहीं है क्योंकि हम कहेंगे पहला अप्सन था अध्यावक देने जी में इस पिसे की उपयोकता नहीं बताते हैं यह भी हो सकता है गड़त को गड़त की बासा में पढ़ाया जाता है यह भी बास सही है विध्यारती को सीखने के अपसर नहीं की जाते है यानि सभी हो जाएगा इसका राइटांसर टेक्स्ट है कि मस्तिक्स उद्देलर विधी की विजिस्ता होती है यह कि बालकों की तरक इवन रेने सकती को पढ़ाती है तो यह बास बिलकुत सही है तो आप इसे जैसे कि आप ब्लूम की टेक्स वरां भी पढ़ते हैं तो उसमें संग्यान अत्म के पार्ट होता है उसके शिक्स डिवाइड कर रहें पार्ट जैसे ज्यान होगा अब बोद होगा तो अनप्रियोग होगा इस पकार पिसिलेशन संसलेशन अंबुल्यांगर ऐसे आपन पाषशन संग्ध niemand होगा क्योंकि यह दो ग्यानतमक का पंच भाग होता है यानि हो जो ग्यान से तो इसपत यह इझान कर सके ऑन्की आप्र डिया ॉविवला का अभूज समझ रखने वाला कहलाएगा तो हम कहेंगे उनकी दोनों की समानता समानता बिंदू को बता सके तो अप्शन नंबर भी सही हो जाएगा में प्रस्ता बना ठीक है भी प्रस्ता बना के बाद क्या होथा प्रस्तुतिकर्ण तो और उसकी तुल्ला गी जाती ती पिर सामंता प्रयाण प्रयाद में जैएगा नेक्स्ट तक आरवट मान बाती गड़तक थे उनका जन्म होगा था तो वह 446 एटी में होगा था और सुरी 446 एडी में होगा तो ऑप्सन नमबर 20 से हो जाएगा नेक्स्ट गड़त की सुंदत अपस्ते होती है इनमें से बढ़नाएं तो जैसे महानगड़तक की चित्रों को दीख कर गर्ट की व्याख्यान को सुनकर तो सबस्क्राइब करें किने सबस्क्राइब , नर्था है अनेक करता नत्र होएं आप है अंब आनफी नत्र है यहां जरुब्रतम सब्सक्राइब अन्एक प्सक्राइब यहां पर उसके creativity ठीक है या एपी सी एंसी उसकी या capacity यह सब्दों को यूज कर सकते हैं यह इसी के संतरम बाद कर रहा है या इसे एक सब्दों में बोलें तो आभी प्राथी भी बोल सकते हैं ठीक है तो option number 2 सही हो जाएगा question number next है कि विज्ञान से चड़ में ब्याक्यान विदी निम्री लिकती परस्तियों में सरवाधिक लावकारी से दो हो गई तो हम कहेंगे कव हो गई यह दो नमबर ऑप्सन सही हो जाएगा यानि पार्ट पुस्ता की साहिक विदी के रोग में और रोची के विगासनों ठीक है तो ऑप्सन नमबर भी सही हो जाएगा आप देख रहे हूंगे यह कुछन आप डारेक्ट ली चल रहा है यानि यह आप इसे चल विदियों से सम्मद सभी कुछन चल रहे है ठीक है नेक्स्ट है कि बेग्यानी विदी का प्रतम सीड़ी क्या होती यानि परस्ट स्टेप क्य सब्सक्राइब यही रहेगा यान समझना प्रयोग विसलेशन और संसलेशन नहीं स्रजनात्म अपता होगी आप ठीक है नेक्स्ट है पढ़ाते समय चित्र दिखाने से सबसे अधिक मेत्रून क्या है तो इससे रूचकता आएगी ऑप्शनों के अकौटिंग जाएंगे तो सी नम्बरी जाएगा नेक्स्ट है प्रतेच विदी के मुख्य तकनिक है तो यह समी ऑप्शन हो जाएंगे इसके अंतरगत आ जाएगे तो आप्शन नमबरी सही होगा नेक्स्ट है कि यह किराय के नेदान का आर्थ है कि हादिगम सम्मध कटनाई और कमियों की स्वरू का ने दाहन यह कतन किसका है तो यह आपके गुड का है और सी से युजएगा कच्छा में विग्यार पाट पुस्ते का प्रियू किया जाता है यह कराई नई इस तरह इस्ताबित करने में विचारों और पत्तों की व्याक्रा करने के लिए अधिगम उदिशों की पूरती के आधा रहे तो वह आपके प्राइज ना सही है यह मैंसे प्रेक में बोलेंगे यह प्राइजण विदी पर आधा रहे से भी बोल सकते हैं कि नेक्स्ट टाइप मोगल यानि सोरी बुगल की चित्र में संभलित किया गया है तो यह सभी चीचे आ जाएंगी इसमें आपके बह हैं तो वो कौन सी कोई होगी तो वह वह आपकी कहानी जिसमें आपका सिच्च्च तो एक्टिव है वालक निस्क्री याशनी इनेक्टिव है तो ऑप्सन नंबर बई से मुझा जाएगा चोड़ेग च्छाओं के लिए ादीün की सर्वस्रेष्ट विदी कौन से होगी तो यह कहनानी ही सर्वस्रेष्ट विदी व को फिख निएट पुंस्टेनों का प्रमुख ठीक है और मुझे मालम भी नहीं है सामाज करते हैं किसे चल विदियों के बारा है लेकर यह विखारक तौर पर मैंने आश्कान सो दिया है सी नमबर ठीक है तो यह साथ 140 कुशन नमबर हो गए है यानि 140 तो कुशन थे आपके और 200 मार्क्स के इस पकार हमने यह टूटल आपका पेपर किया है और हो सकता है इसमें से किसी कुशन को लेगे आपको डाउट हो तो कमेंट में बता सकते हैं ठीक है बाकि यह पेपर भी आपको टेलिग्राम चैनल यानि आप जब वीडियो देख रहे होगे तो उसके नीचे मिल जाएगी वहां से भी डाल्लोड कर सकते हैं देख सकते हैं कुछ से वह कर सकते हैं ज़्य explor डी लिऀ उसे मेरे से अंफर से भी और सकते हैं इसमेंल ब्लूड सब्सक्राइब करते हैं तो मैं इंग्लिस का भी सौल करवा के बताते हूं ठीक है बाकी पीडियो देखने के लिए धन्रवाद अगर आपको जनाव वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर लो बाकी लाइक और कॉमेंट तो आप अपनी सद्दान सार करें देंगे सब्सक्राइब करते हैं तो आपकी 33 से चक बढ़ती 23 का कॉशन पेपर है जो आपके टूमर पूस्टिस्टेक से लगाता है वह कॉशन पेपर है ठीक है यारी लेबल टू एसस सामालिक अधन से सम्मादेता है जो आपके रीट 222 होने के बाद जो मुक्य परीचा होगी ना तो उसी से सम्मादेता है ठीक है यारी आपके मुक्य परीचा होगी उसी से सम्मादेता है और इसमें देख लेते हैं 140 कोशन पूचे गए थे प्रीवेस यारी प्रीवेस का मतला दो जात्ती रहे में और इसका जो से में है बस तीन टॉपक एस्टा जोड़े गया है और परीजन कर लेंगे से लेवर का उपशन भी देख लेते किस ताब के पूचे गया ठीक है आप खुद से भी करना चाहिए टेलीग्राम से इसे डाउनलोड कर लें वहां से भी आप खुद से देख सकते हैं जैसे अगे आप देख पाने होगी यह आपका खर्ट पस्ट है ठी परिद्रस और आट इए एक तो यह दोर अगर इन्हें जोड़ देते हैं तो इसके टोटल कुछन पूचे जाएंगे 30 और वह प्रते कुछन दू अंका होगा तो साट अंके हो जाएंगे ठीक है लेकर दो जाट तेरे में 20 कुछन पूचे जाते थे 20 अंके यह अंतर किया ग यह दाजना जी के से 130 कुछन मोचली बन जाएंगे ठीक है कुछ नेक्स घंड देखते हैं जैसा कि आपकी सेचलिक मनूबी घ्यान है या एजुवेसन साइकलोजी बोल देते हैं यह पहले 20 कुछन पूचे जाएंगे 20 अंके इसे चेंज कर दिया गया है अब 10 कुछन इसके लाब आपके पांच कुछन पूच जाएंगे 20 अंके ठीक है और उसके लाब एक टॉपिक एश्टा जोड़ा है वह सूचना तक्निकी यानि इसके आपके पांच कुछन रहेंगे और भी 10 अंक यह था आपका पहली और आपके स्लिवस में अंतर चलो आप देख लेते कुछन जैसे कि आप देख पाने होगे आपको मालब होगा पहली कंड में पूचा जाएगा राइस्तान के संदर में सामन क्यान प्लस करेंट अपयर ठीक है यह पहले दोजा तीर में पूचे गई कुछन है ठीक है जैसे पहला कुछन था कि महिला त्वारा पीला पॉम्चा बिसेशित कब पहना जाता है तो इसका सिंपल राइट अंसर हो जाएगा बच्चे के जनब के समय सेकंड कोई यह ता कि जैपुर के करपाल सिंग सेकावत किस कार के लिए पसिद्द है तो यह आपकी ब्रूपोटरी के लिए आपका कुछन नमर तीन है यह आपके करेंट अ बिसेशित का जाता है तो आपसर नमबर भी सही हो जाएगा कुछन नमबर आपका पास्वा ता कि बिस इसकावत दिवस कम मना जाता है तो आपका 22 परवरी को मना जाता है नेक्स्ट था कि मेरा वाइक की जो किलड़ा इस्तली है किस नाम से प्रसिद है तो आपकी मेरता ना यारे विदायक थी ते तो ओक्षिन नमरु तीन सही हो झाँ पर हैं तो यह आपका हो जाएगा है ज born the gas नमर्द्ट ने कज्थने मेटें एब जुएंपर somethin लुग जाएगा। जेपर है तो नमर्डा नों जाएगा नेक्श्ट ए थी कितनी बंजर और संदिशन्度 शाल्प सकते हैं। जो सब्हस्ति है और सब्सक्राइब शोमाल Grant करते हैं। भी फिच्ञान geldi होती है। हमके हैं कहते हैं। व्योशन को सब्सक्राइब या नीधिर। जानकोर पिफिकर राइस्तान के स्युंद के प्रीकृत्य। बात करें यहीं स्लोगन है अभी प्रिजन टाइम में इससे पहले यह ता कि जाने क्या देख जाए यह स्लोगन था इससे पहले ठीक अभी और यहीं है बनारों मारे देश्टी कहां नेक्स्ट है कि निम्ना की तुम्हें से कौन सा सहर जो वी सलपुर परयोजना से चल पराप् कि यह उस टाइम पर करेंट का प्याता जो प्रजान मंत्री आदर्स ग्राम यूजना है कि शुरुआत किस का मतलब के सकते हैं इस्ताल से की गई थी और उसमें डिस्टिक भी दे रखा है तो करेंट का ता उस टाइम को चोड़ देते हैं नेक्स्ट है बूरी गुडिया की बाल का मुख के गठक तत्व है तो मैं आपने विवार से बता रहा हूं तो मैं तो इसमेर चीनी लगांगा ठीक है और आपकी अपने इसाब से देख लें इसकाल सा ठीक है बिदू सक्ति मापने की एकाई को कहते हैं तो वह आपकी एंपियर हो जाएगी ठीक है अब बाकी कुछिन को कोण है तो आपके साथ यह कमपूट्र में वाइनरी से सम्मधिता है और आपके कैलोरी है ओर्जा से सम्मधित होती है अब बाकी रॉड़ इसवार कुछिन है संत्रेगा किस जो पंजाब के नाम से कोन जाता है तो वह आपकी जान जाते है अ लाज यह नज पत्र तो इसका अठारे नमबर को पुछन आप खोद कमेंट करके पता देना नेक्स्ट है कि विक्तलम संबत की सुरुआत होती है तो हम इसमें 17 वर्स जोड़ देते हैं जैसे कि 2022 चला इसमें 17 वर्स जोड़ देंगे तो विक्तलम संबत की डिटा जाती तो आपसन नमबर इस हो जा तो इसका अपसे नमबर आपसन नमबर आपसन हो जाएगा अब तक 20 कोशन के यह पहले राज्तान के विशेस अंतरम में और या करेंट अफेर से 20 कोशन बीस मार्क्स के पूछे जाते थे ते ते अब प्रिजेंट टाइम में आपको मालूम होगा इसके तीज कोशन पूछे जाएंगे जो आपके साथ अंकर के होगी ठीक है तो चलो देख लेते हैं इसमें के कोशन पूछे गए तीक है जैसे 21 कोशन पूछा था सेवर क्या है तो यह सेवर एक कहस है तो ओप्सन नमबर इस ही हो जाएगा पूछन नमबर नेक्स्ट है के अमर्चंद दुजारा चेत्र चांदनी रात की संकीत गूष्टी किस चित्र कला की सेलिका प्रम के सकते हैं चित्र कला का चित्र है ठीक है तो यह आपकी किसंद कर सेलिए अजिमें सही संब्द रखेगी तो अप्सन नमबर चास ही हो जाएगा की जन गड़ना कि हमसेखर राजत्रे में सरवाधिक जन संक्या गरत वाला जिला कुमसा है तो वह जाएगा आपका जैपुर तो झोकि जैपुर की जन गरत Kabul वह Person is 955 पर इसकर अब मरतपोर उसके बाद आता है ऑप इसका डी सेयोदेब सथ पुछाता है कि जिले में जो गरासिय जनजाती का सरवाधिक सकें पर रहें यह कह सकते हैं कि वहां पर सरवाधिक पाई जाती है तो देखो भी इसमें वरत पुर नहीं होगा अगर बीरी बाड़ा की बात करें तो देखा जाए अगर मुश्ट ली आपको पुछन देगें तो सब्सक्राइब के सकते हैं तो हम यह कहेंगे कि दिस्टिक नजदी के मिला है दूमर पुट तो हम इसे ही लगाएंगे तो ऑप्सन नमबर एक कहेंगे सही राइट आंसर हो जाएगा 2011 की जनगर्णा के अनुशार राइस्तान में सबसे कम लिंगान पात वाला जिला कौन सा है तो वह आपका तौर पर हो जाएगा तो आपका डी नमबर ऑप्सन सही हो जाएगा कोशन नमबर 28 से के निम पार्क संपर्दाई की प्रमक पीट कहां पर है तो यह आपके हो जाएगी और सलेवाबाद यारि ऑप्सन नमबर डी सही हो जाएगा और नेक्स्ट कुशन देख लेते हैं कि अपनेक्स्ट कुशन नमबर है कि आप इस तरह इस्तित थे तो यह आपके उदेव पर में इस्तित है तो अप्सन नमबर की से हो जाएगा नेक्स्ट है खारवा का युद्ध किन की बद लड़ा गया था ठीक है यह तो यह हम कहेंगी खारवा का युद्ध वो आपके महा तो इसका option number हो जाएगा और सी सइज बनेगा है यानि राणा सांगा और बाबर के मत लटाएगा तो 31 वा कुछम है कि आपकी पलाना है तो आपकी पलाना है वो आपकी कोईला और लिग लाएट होथी उसके लिए परसिद्द है जो हम कहेंगे नम्र एक से जाएगा ठीक है कि निहांगे के निम्नि में से कोँसा जिला वारत पाक अंतराष्टि या नहीं बनाता है तो हम गिए को आपका जैसे चेसल विphere बनाता कि संपटाइका के सकते हैं संबोदने तो यह आपकी बल्लफ संपटाइका जिनादवाना म्रा समथ रखते हैं तो और और प्डिशम मेर आपका 35 भाहिका किस मिली का कर से तो नम्बर डी से अभाय केला देभी कह बीला यह करोली डिश्टिक से सम्थ रखता है ठीक है कि मेले महार को ल्क्षी मेले की रूप में जाता है तो आपका कयला देवी की मेले को जाना जाता है 35 की सभरी की मेरे कढ़ क शárक सभा कि फट मा परेति है तो आपके महाना प्रताप में उनीका किसी हो जाएगा की पूशर्व कीगा की नाम से में से प्रस इंता है कि अाप्ष्ण भॉर्ठ मुरत नेर सी किस राजा का मंत्री था तो वह नियुक्त जस्मन्त सिंग का जो मंत्री था ठीक है यह आपके जैसे अभी कुशिशन हुए है जह राजश्तान जीकिए से 20 कोईश्यन थे आपके 20 मार्ग से ते यह 2013 के रुषा दोजार 21 में इस बनेंगे तो वह आपके 35 कोईश् सब्सक्राइब अब थर्ड कंट में आपने देखा हूँ आप से पूछे जाएगा जो आपकी एजुकेशन साइकलोजी है तो एजुकेशन साइकलोजी इस समय भी टॉपिक में जुड़ी हुई है तो देख लेते हैं पहला कोईशन यह बनाता है प्रकर बताएथे तो हम नौ पर जाएंगे बंदी के कितने पर कर बताएथे नौ ही होगा ठीक है नेक्स्ट है कि पास एलोग टेस्ट का विजाज किसे न किया था तो यह आपकी एलेक्जेंडर ने किया था तो ऑप्शन नम्बर ए सही हो जाएगा कि किस पानुब्य ग्यानिक अध्यान विदी में प्रयोज यान उत्तर तासा स्वर्प्रपत वरता है तो वह आपकी प्रशन वली में ही वरेगा तो ऑप्शन नम्बर ए सही हो जाएगा कि नेक्स्ट कुशन नमर्य 테क मानसी disrupt का अच्छा रखने के लिए ने मिले में अए कौ blessing सा तरीका सही नहीं कि तो इसमें से उप्शन नमर्ब्य सही हो जाएगा अपनी समथ से अपनी तक डखना ये आपका कह सकते मानसी इसवास्ते का अच्छसा रखने का तरीका सही यह तो हो जाएगा अची तर्मन के अची तर्मन का अधिन है वह जो प्रोजेक्ट्ट पैतोड होती है उन्हीं के थ्रू हमने निकालते हैं जो अची तर्मन की बात होती तो प्रकति द्वारा प्रक्ति से होगा कुछा नम्र आपका उरंचाजवा है कोंसा सिच्चा का अभी करण नहीं है तो वह आपकी संसद है वह नहीं होगा बाकी सभी होगा कोश्य नम्र नेक्स्ट है को लर का अधिकम से दान नम्र वैसे किस नाम से जना जाता है तो हम कहेंगे सुझ-बोज का यानि उए तो स्योगा नेक्स ने लिखें वैसे कोंसा सिच्चड नहीं माना जाएगा प्रस नव नहीं हो पूछे वह अपनी अलग राइवैक्ट करें नेक्स्ट है इसमें बच्छे अध्यापक के आग्या का का पालन और सवाल ना पूचे तो यह दो नमबर हो जाएगा राय त किताब जिसमें एक कालपनिक बालक की सच्चा का उल्लिक है इसके लिकर कौनते तो यह आपके रूप से हो जाएगा ठीक है तो आपके नमबर भी सही हो जाएगा आपका जो नेक्स्ट कुछ नमबर है कि वैक्तिक सरपतम महतपूर कारने वाले वैक्तिक हो जाएगा उपसे सी से हो जाएगा अपका है यह पूछ रहा है कि एक सफन्स इंटी रियर डिजाइनर में किस तरह की बोति की प्रबल सीथा घुती है तो वह आपकी मूर्थ हो जाएगी यह आपकी कॉक्री इंटेलिजेंस हो गी तो नंबर पी सही हो जाएगा कोईशन नंबर नेक्स्ट है चप्रवा के ब्यक्तित तो ब्यक्ति के मनुसारे पततियों का वह गत्यात में संगटने वातावन के उसके अपूर सवाइजरों को डेदार्ति करता है यह परवासा किसी है तो यह सिंपल थी ओल्पोट की थी तो आप् यह से यह हो जाएगा कोईशन नंबर आपका है 58 के निमले लिकत में से किस प्रकार के प्रशनों का मुल्याकन करते समय बस्तु निश्टता बनाए रखना कटन होता है तो आपके निवन नात्मक हो जाएगा तो आपसर नंबर इस ही हो जाएगा कोईशन नंबर 59 है कि अंतर प्रत रश्टी देरे देरे पैदा होती है यह आपका सत्य नहीं है बाख किसा भी कतल सत्य है कि यह कौन सा समवेग जो यूजद सा की मूल प्रवर्ती से संपनित है तो आपका एंगर यानि क्रूद हो जाएगा तो आपसर नंबर 20 ही हो जाएगा 61 नंबर कुशन है जो आपके फोर्थ खर्णका है कि एक बच्चे के पैर के तलवे को ठोका जाता है तो पैर की ओलिया ओपर की ओर हो जाती है और फिर आगे की ओर मुड़ जाती है वो नवजात में हो रही किस प्रकार की प्रतिवर्त का उधार है यह प्रतिवर्ती रिप् किसी सब्मदित होगा तो ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा 62 नंबर कुशन किसने बुद्धी को उद्धी शिपूर किया करने तारक के चिंतर करने तता अपने बातावन के साथ प्रवावी डंग से सवाज्य करने की व्यापक तता समगर चमता की रूप में परवासत किया नेक्सटे सब्सक्राइब कुशन कि कौन सा बच्चो ही तुवेसला बुद्धी मापनी की एक निस्पादन मापनी होगी तो हम इनमेसे लगाएंगे चित्रपूर्ती तो आप्सन नंबर डी से ही जाएगा नेक्सटे सिक्स्टी फोर नंबर कुशन बच्चे हेटु वेसला बुद्धी मापनी के किस परिशन में शंक्याओं, बढ्ठी क्रम में प्रस्थत कर बालकों के उसी क्रम में है या उल्टी क्रम में में शंक्याओं को दोणा ने ये तू तो आपका 67 नमर कुईशन है कि निमनी में से अरवन्दन का कौन सा प्रकार उद्धीपकों के साथ-साथ-कटिक होने पर आदारितना रहेकर बेवार के प्रणाम के प्रवाब पर निर्वर रहता है तो आपके क्रिया प्रसुत अरवन्दन का सित्नात हो जाएगा तो आपके प्रसुत है कि निमन में से किसका कोई जेव की आदर नहीं है जैव कि मतलब वाइलोजिकल होगा तो हम कहेंगे जो आपका संबंदन है या इसे एपिलेशन बोलते हैं यह नहीं रह गया आपके साथ जैव की आदर नहीं रहेगा पक्ट जैसे प्यास है भूक एकाम है यह आ जाता है तो आपकी इगो का मतलब हो जाएगा और नेक्स्ट एक ब्यक्तित्त का कौन सा वाग है समाज के नेतिक मूल्यों और आदरसों के आदर पर भिक्सित होता है तो वह आपका हो जाएग पराहें से इंगलेस में होते हैं सुपर एगो ऑप्शन नम्सी से हो जाएगा नेक्स्ट एक फ्राइड के अनुसरा निमन में से कौन सी विकास अवस्ता में बच्चे का ध्यार जलनांगों की तरफ जाता है तो यह हो जाएगा आपका लेंगिक यानि इसे फैलिक स्टेज बोलते हैं आप्शन नम्मर सी से यो जाएगा नेक्स्ट एक प्राइड की पूलवुत् भिस्वास बनाओ अविस्वास को फिकास की प्रत्eous अवस्ता के प्रस्तावित किया था तो यह एरिक्सन की मनुसामा से सिद्दान दिया था आठ अवस्ता बताई थी उन्हें से पहली अवस्ता है यह तो एरिक्सन से संब्द रखेंगे तो अप्शन नमर्डी से युज़एगा निम्न वैसे किसका संब्द मूल दुचिंता और मूल सत्रता के संपर्थियों से है तो वह आपकी केरेन हो नी से संब्द दैते हो तो अप्स नमर्ड सी से युज़folgा कि सब्दाव कि सभी वाज़ूं के उने वाले कुछ सार्बाव में और जनवजात होते हैं तो अपकले किने तो नमसी सही हो जाएगा से वर्टी सिक्स कुश्य नमर एक रिवर्सिविल्टी तो यह आपके होथी प्राग स्कृयत्म अवस्ता ठिक है जो दूसरे साथ होती है तो ऑप्शन नमबर सही हो जाएगा नेक्स्ट है किसमें बच्चों में बस्तु इस्तैत्तर रहे कि विकास में समझने में साहता होती है बस्तु इस्तैत्तर रहे का मतलब यहां से है इसे इंगलिश में मूलते हैं ऑब्जेक्ट पर्मानेज ठीक है तो ऑब्जेक्ट पर्मानेज समझने में साहता होती है तो यह क तो इंगिनस में दे रहा है एनी इनी मीश्टिक तिंकिंग तिक है यानि सजी बच्ची के साथ से चलता है उसके मुणने का अनुकरण करता है और बच्ची की बात सुनता है यह कतन पालक कि किस बून या लचल क्यों इंगित करता है तो यह आपके सजी बच्ची से ही सम्मध सब्चाइब समद्ध में करता है तो यह आपके प्रतिवागी यहनि पूंट हो जाता है तो अब हम प्रकशन की आपके चाल्ड रसाइकलोजी यह भाल मरवी ग्याना उन्हानी समद्ध से अब आ जाते हैं आपके साठेट कुछन आजाते हैं इस अब आ इन्हें देख लोग किस्टाइब के पूछे गई तो मैं तो यह चीज रहीगे आपके लिए सामधिक अध्यान के संबंद में ठीक है तो यह पहला कुछन यह बनाता कि कसूल मल रंग का अर्थ क्या होता है तो इसका मतलब होता है लाल रंग ठीक तो ऑप्शन नमबर एसे हो जाएगा लट्थमार तो यह आपके कर लीए तो यह स्री महभीर जी के थीके दिके डिके तो ऑप्शन नमबर सी सही हो जाएगा राइष्तान की किस जले में बन तरी का मिलशा भिछना लगता है तो यह आपके अलवनल मिला धिस्टइक मेर वेस्छका सब romance सबसेट है थो आपका साहरा मर sedं है कहां वकब की गई यह दौल प्रमा की गई थी 1934 पर डूबर को प्रजा मेटल की स्थापना यह बोगिलाल पांड्या ने की थी तो ऑप्शन नमबर डी सही हो जाएगा नेक्सट इस थन्तरता की समय का राजस्तान में अंग्रेज़ आजसेत प्रदेश कों सा था तो आपका आज बेरुबारा था था तो और प्रभाण की सही हो जाएगा ये पुसे नमबर नेक्स्ट है 91 है कि निम्न में से ऊचिए का गिर प्रमपरागर सुरूत कौन सा है तो यह आपका हुजाएगाive 100 प्रप्षा येरी संही होजएगा हैं नेक्स्ट सार्वजनिक छित्स में नम्क इंटोर्ट बनाने काहां पर है तो यह आपके हो जाय का डीड बना सामवर ओप्स नमर यह सही हो जाएगा ठीक है नेक्स देख लेते हैं जोप लेख लेते हैं और एक सेगंड कुछ नमबी आपका नेक्स है बारती प्रेस का प्रेस का किस गवर्नर जर्नल को का जाता तो वह आपके चाल्स मेट कॉफ होंगे तो अप्शन नमबर बी सही हो जाएगा 1877 की क्रणती शुरुवात किस जगे से की गई थे तो यह आपकी मेरट से हो जाएगी तो अप्शन नमबर बी सही हो जाएगा बारती सम्विदान के किस अनुच्छेत में जो कर्तब्यों का वर्णर किया गया है तो वह आपके क्यावन इवर हो जाएगा नेक्स्ट बारत की सासर व्यवस्ता का स्वरूप होता है वह संसदी प्रणारी होता है तो ऑप्शन नमबर बी सही हो जाएगा नेक्स्ट कुशन जैसा कि 98 है कि राज सवा का गटके से होता है तो राज विदान सवा द्वारा निर्वार नेक्स्ट है राज सवा का सवापती कोन होता है तो आपका उप्राश्ट पती हो जाएगा नेक्स्ट है भारत की प्रतानमंत्री की नियुक्ति कोन करता है तो next question है कि राज में राजपर की इसनिति क्या है तो यह संबःतानिक प्रमुक है, next है भारत के मुख एनादिश की नियुपति कौन करता है तो वह आपके राश्टपती, option नमर पी सही हो जाएगा ब्हारद की विदेशनेती का प्रक्ता कोन होता है तो बिदेश मंत्री को सभाती उसमेह को को वरोभाटेश की सभाड़ सकता यह तो नियायक में पालिका का प्रमुक क्या होता है तो वम नियाय कि पूश्य नमबर नेक्स्ट है लोग सवा में कितने सदस्य मनुनित किया जाते हैं नेक्स्ट है सवा का गटन कव किया गया था तो वह जुलाई तो इसे देख लेना ठीक है नेक्स्ट है किस वाद में सरवुच नियाले ने कहा कि प्रस्तामिना संभिदान का अंग है अते हैं संसद इसमें संसुदन कर सकती है तो वह आपकी किसवा नंद भारती बना वारत संग है यह इससे संब्ध रखती है तो आप्सन नमबर पी से एह चोड़ा बन कर से अठार लेससे सकतते चफते हैं वह समय सब्स् Amad दोडीकार को मौलेक अधिकार से प्रतफट कर दिया गया है तो वहाणित का व्हाण्य मौले न सकुछ सब्द्धन संसुदन संब्स आज इसा इदिकार और यह किस किस अधिकार को डॉक्ट भीमारी आप यापितान की आत्मक का था तो आपके संवैदान की ऑकचारों का अधिकार है उसे का था तो से नंबर 20 स्थे गां बॉलिक करता संता के किस संसूस्थन में चुड़ है तो आपके 42 समीदान संसुदन द्वारा चुड़े गए तो आपसे नमबर ए सही हो जाएगा भारत में सासन है तो आपका संसा द्वारा सासन है कि कोई सब्सक्राइब कर आप ब्रबंद करा है सें अन्य द्वार memory सास्ट पर ऐता है किने ब्रब नहीं नहीं है भी माई का बोलते हैं तो वह आपका करना टक ही हो जाएगा ठीक है तो आप सफल वस्त मील इस्ताप्त की गई तो आप इसे देख लेना अगर सब यह कहीं जाए कि पहली सफल वस्त मील इस्ताप्त की तब तो पशी मंगाल होगा लेकिन भारत में पहली आदुनिक सफल वस्त मील स्टाप दिखी तो इसका राटांसर होजाएगा मुंबाई ठीक है तो आप के आपके एहमताबात को तो ऑप्शन नमबर a से हो जाएगा नेक्स्ट एप सन्राइज उद्दियों के नाम से किन उद्दियों को जाना जाता है तो वह आपके सुछना प्रोद्रगी को जाना जाएगा तो ऑप्शन नमबर a से यूड़ करती तो यह आपके रूस में पाई जाते है तो यूड़ाल परवत है वह करता है लग लेक्स टेवाइव एक इसका सरवादिक है तो आपकी नाइटोगन यह सिवनी कहां पाइजाती है तो यह आपके परवत उन यूग लेशियर जो आपका पहलता है तो समध मुझे तो ऑप्सन नबर आप यांगत से नदी कहा पर बैती है तो यह आपक स्री लंका तो नमबर बारत की सबसे प्रानी प्रवस रंकला तो सिंपल यह अरावली हो जाएगी कौन सा माधिव है किस देश का साथ लंभी लंधी सीमा बनाता है यह राज्टान किस देश के साथ है लंबी सीमा बनाता है तो पाकिस्तान से बनाता है सब्सक्राइब को सामिल किया गया तो आपके राज सुची में रखा गया है तो आपके राज सुची में ही रखा गया है सब्सक्राइब को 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 सब्सक्राइब तो उसे समध कह रह रहा है कि समध के समस्य के स्ब्सक्राइब नहीं है तो तो उसे जब के समद सकते हैं लेकर जो से समस्य होते हैं वही होती है तो आप कमेंट करें बता देना है हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आई होप आप अच्छे होगे तो जैसा कि आप थंबल देखी चुके होगे हम बात करें आज जो आपकी तरती सेड़ी से चेक भरती जो 2003 में जो आपके सामाजी के अध्यान का पेपर हुआ था यानि SS वालों का या लेवल 2 वालों का ऐसे बोल सकते है दो जात तीरे में यह पेपर हुआ था तो उसके बारे में देखेंगे यह किस टाइप के कोशन पूचे गए थे जहार रगडा है मेरे पास दो पेपर है एक तो डूगरपर डिश्टिक का है और एक अलबर डिश्टिक का है दोनों ही जहां पर आप वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे लिक में जाएगी वहाँ से टेलिग्राप से डारेक्ट आप इने ले सकते हैं और खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं और हम देखेंगे इसे सॉल्व करके किस टाइप के कोशन पूचे गए आपको मैं जार करने के लिए बता दू यह जो पेपर है डूगरपर व खाला ठीक है तो इस दोनों को टेलिग्राप लिक मिल जाएगी वहाँ से इने आप डाउलोड करके खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं ठीक है ध्यार रखना है देखो आप कर प्यूचिना हो मैंने देखा है आप ध्यार रखना यह जो तरतीय स्रेयरी से बहरती है इसका मतलब तो यह है जब आप्याने 2022 में यह दो परिच्चा है आपको भालव होगा रद्ध होनी के बाल तो है पहले 2022 में पहले आर्ट है जुल के अदर आहो सकता है जूसन के बाद यह आप क्वालिफाई कर लेए उसके रड़ कर से बदेखे परिच्छा या किcha यानी सब्जेक्ट क पेपर होगा, इस अपकार हर subject का पेपर होगा, लेल तुम में, और लेवल bound towards का, अलगीismaar है, अलगी वेटरा, उनका दोवी परीचा उन में भी होगी, लेकिन उनकाश अलग है, ठीक है, तो यह चीजे समझे होगी, यह दो paper है, चैज सकता हो, तो तेलीगनाप से आप इने ले सकते बाकि जो साइंसमेद वाली है उनका भी पेपर मेने डाल दिया है अगर नहीं देखा है तो आप प्रदेगे जाकर देखने ना वहां से ले सकते हैं आप देख सकते हों कि थर्ड ग्रेट वे किस टाइब के कोशन पूचे गए थे ठीक है अगर इसकी सिलिवर्स की बात करें तो जैसे मैं आपको बताना चाहूं या भे यारी जो लेवल टू का सिलिवर्स तो आपने डिसकस कर लियाता लेकरें इस जो थर्ड ग्रेट वे जो पूर्सन है यारी कह सकत के की कैस कितने कोशन रहेंगे आहसाववी कीए रहेंगे यारी जो सेच्टव विदियाँ अन्से कितने रहेंगे और स्क्रविक्रणर के कितने रहेंगे तो यह चीजों को देख लेए न지는 Dejk भी भार्या. recording पूचा क्या जाएगा आपके में यह जहार रखड़ा है ठीक है यानि जो आप आर्ट्रेट क्वालिफाई करने के बाद आपको तैयार ही करोगी हमने हर वीडियो में स्लेवर्स को डिसकस किया है कि मतलब स्लेवर्स यह फुल स्लेवर्स नहीं है आपको मालूब बलका मतलब है डेटेल में नहीं है यह कि बन यह बता रहा है कि आपका फ़स्ट है उसमें आपके राजी के प्रति बिसे संद्रम में कोई सामन ग्यान होगा वो पूचा जाएगा और समसाव कि यानि जो करण जी के बीस कोईशन आएंगे बीस माक्स के ठीक है समझते जाना सेकंड है ज सब्सक्राइब यह कहीं कि यह टीची मैतोड है सामाजी की अध्यान की ठीक है यह दिया रगना है फिर साइकलोजी को यह आप पालम में गयर कह दिया इस पेसल तो बीस नम्बर की ठीक है उसके बाद आजाता है आपका सब्जेक्ट जैसे कि हैं कि आप साथ कुशन पूचे है भी क्यान गवर और यह होगी is ऐसी क्यों बाक्स ठीक है यह किन डौनों को जोडते है यह यह आज सी तो कोश्य नहीं थे और साथ कोशल सब्जक्ट की तो आप समझे होंगे एक से चालीस कोशल दूसर माख से ठीक है यह पैटर रहने की संबावना है यह तो पंद्य मार्श की जो कमेंटी की रिपूर्ट आई कि रायस्तर में उसके आधर पर डिसाइड होगा कि आगा भी कैस उसे हम कल लेगे आज हम कल लेते हैं जो अलवर वाला है यारी अलवर का जो डिस्टिक में यह पेपर लेवल टू का हुआ था दूजा तीरे में इसे डिसकस कर लेते हैं उसके बाद जो डूपर वाला है उसे डाल देगी ठीक है और या फिर आप खोद से पीडियम की ठीक है तो इन्हें देख लेते हैं पटापट क्या कुशन होने वाले है और ज्यादा टाइम ली लोगा डारेक्ट्री आंसर बताते चलेगी ठीक है पहना कुशन नंबर है यह था कि परमपरागत रूप से राइस्तार की राजपाल ग्रीस में कुछ समय विताते हैं वो क कि वी का देख लिए जिए और डिस्टिक और राकॉर यारि उप्सिन नंबर एक साही हो जाएगा ठीक है कुशन नंबर आपका नैक्स्ट है कि राजिस्तान की परतम बासा सरवी चक कि से कहा जाता है तो हम इन्वे यह कहीं यह आपकी मैक लिश्टर यानि जॉल्ज मैक लि ठीक है डेक्स देख लेते हैं यह पूछ रहा है कि कौन सा जिला है जो गयों के उत्पातर में डीउड तब यारी वहाँ पर सबसे कम गयों उगाया जाता है या पैदावर कम होती है तो आपका रही का जैसल पर क्योंकि यहां पर प्रॉपल रिजीत ही रही थे तो यहां पर ही हो पाते हैं राइस्तार के जन सुनुवाई अधिनेव कम लागू किया गया था ठीक है इस करके कुशन देगी मोचली हर परिच्छा पूछे जाते तो इसका राइटाजर क्या हो जाएगा शुनुवाई कम लागू की गई थी तो वह आपकी 2012 पर की गई ती यारी एक संद्सेजन का भाग सेखंड करता है ठीक है नेक्स्ट है आभ कुशन निम्बर आठ mist है भारत के सब्मिदार का कौशा अनुचिट सिच्चा की अधिकार का प्रावदार करता था तो वो सेंपल है आपका अनुचीद नंबर 21 का यह हो सकते हैं ठीक है तो आपसर नंबर तो यह अच्छा कुशन है यह आपके जो आपके हीरा लार सास्तिरी के द्वारा की गई थी ओपसर नंबर चार सही हो जाएगा 26 जर्वरी 1950 से पूर तक किसी राज्य का मुक्य मंतरी कहा जाता था या नहीं 26 जर्वरी 1950 से पूर तक किसी राज्य का मुक्य मंतरी कहा जाता था तो यह चार अपसर नंबर नेक्स्ट है यह किरा है किसी अधिवरस में कितने दिन होते है तो आपको मालूम होगा 360 तिन होते हैं टीक है तो option number कौन सा सही हो जाएगा 3 number सही हो जाएगा next question number देख दिखते हैın question number आपका 14 वे हैं कि विजय दस्मी मनाई जाती है तो आपके विजय दस्मी मनाई जाती है वो आस्विल सुक्र esté को मनाई जाती है तो option number 2 सही हो जाएगा next है question खाजरू है आपको बताना है खाजरू क्या है ये बली देने हेतो एक पक्रा है तो option number 3 सही राटांसर हो जाएगा question number next था कि बरतमार राजस्तार में कितनी देशी रियास्त है संपलित थी तो ये चाँने उस टाम पी पूचा गया था यानि पूचा गया था यानि देशी रियाशत है यह मतारा है का कि भृतमार रास्ताल में कितनी देशी रियास्त तो ये 2003 पूचा गया था ठीक था था правильно Unie Gloria on Insta थे और चीब तीन जो चीब स्योप्स थे तो यह option‌ things दो सही हो जाएगा ठीक है ऑप्शन नमबर दो सही हो जाएगा नेक्स्ट है कि बिर्टिस राज में राज पूतारा के प्रतम जो रेजिएंड जिसे एजेंट टू गवर्णा जलना कौन थे यारे शुरुगात वाले तो यह प्रारम के बोल सकते तो यह थे आपके डैविड पूप जाएगा निंवन एक सही हो जाएगा भारत का सबसे बड़ा आख को सा है वो राजिस्तान है ठीक है तो ओप्शन नमबर चार सही हो जाएगा पूश कुश्य नमबर उन्डीस था के निमने लिक्ट मैंसे कोई सा जिला अंतराष्टी सीवा पर श्थित नहीं है अंत जैसलमेर भी है क्योंकि यह पाकिस्तान से सीमा लगती है पीका नेर की भी लगती है लेकिन जोदबूर की नहीं लगती किसी से भी ठीक है तो आपसे नमर तीन सही हो जाएगा है का कंड़े सेकंड आ जाता है तो इसमें आपको मालूम होगा प्रॉपर ली रायस्ताँची की बाबा का भांगडा प्यारी का आदिका संब्द किसी है और यह आपको चार ओप्सन दे रखेते तो इसका संब्द होगा जे संब्द जील जे उद्धैपुर में ठीक है ग्रामीडी चेत्रों में बालूम विएक किस अवसर पर होते हैं तो यह अच्छा कोशन है और यह मु ठीक है तो ऑप्सन नमबर दो सही हो जाएगा वह इस दान जहाए गोगा जी की इसमरती में विसाल मेला लगता है लगता है कौन सी जगह है वो तो वो जगह है आपके हो जाएगी गोगा मिडी ऑप्सन नमबर चार सही हो जाएगा बारे सो साथ में किस कच्छवाह सासक ने मीनाओं को परास्त कर आमीर को राज़ानी बनाया था यह अच्छा कुशन है और यह बनाया था आपके कोकिल देवने तो आप्शन नमबर दो सही हो जाएगा हर्स की पाड़िया कहाँ पर रिष्टित है तो यह तो सिंपल कुशन है यह आपके सीकर में है ठीक है तो वह आपके हो जाएगा बाड़मेर में तो आप्शन नमबर एक सही हो जाएगा यानि किस संप्रदाई के जो अनुआई है वो ददकते हुए अंगारों पर अगरी नत्य करते हैं तो वह आपके जिसनाती संप्रदाई के लोग है ठीक है नेक्स्ट है कि रागड़ी बोली क किन दो बोलिहों की मिस रड़ वाली नत्य नहीं है यह बताना है तो इसकी राइड़ांसर क्या हों जाएगा वो जाएगा बाकी जो कातली ये काक नहीं है और साफी है ये आंदरे प्रवाग वाली नदी है राय समन्द जील का निर्माड किस नदी पर वाशा के लिए राज्तानी सब्दिगा पिस्ञहिदा किस के द्वारा किया गया था है तो ये किया गया था है आपके ग्रियर्शन के द्वारा थौ लिम्होबर हो झाय हो जाएगा यह कर तानो fi लीज़ों-न-बर- Lot सब्सक्राइब कर देप हैं तो यह आपके पिछोला जीज़ है किनारी कर देख लेते हैं धेको मेरा आपको बताई था क्वेश्र अनिस करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं यह सेवका उपासक रहता है तो वह आपका भीवाड रहता है तो उपसर नमबर एक सई हो जाएगा अब तरती घंड़ में आते हैं तो तरती घंड़ पूछे आती है एजू के साइकलोजी का मतलब यहाँ पर टीची वैतोड से होता है ठीक है तो आप सबज़े हो तो आप समझे क सब बाते जो भी टीची बैतोड आती है वो बीस कोईशन आएगे बीस बाक्स के तो चलो वही देख लेते क्या-क्या पूचे गए थे ठीक है पहरा कुईशन नंबर ये था आपका 41 नंबर कोईशन के बनों भिग्यार है तो ये कोईशन आपने यार रीट की तैयार ये इससे पहले की होगी तो ये समी कोईशन नंबर पढ़े होगे आप तो ये अब हमें तक एक से चालीस कराएं ये आपके नई कोईशन रहीगे आपके लिए क्योंकि वैसे एसस्टी वालों के लिए तो कुछ भी नहीं नहीं क्योंकि मुत तो ये राष्ता जी कि तो कब बसरी पढ हो जाएंगी जो 41 से लेके 60 तक पहला है मनुविग्यान है वह आपने देखा था 20 सताब्दी में इसे विवार का मनुविग्यान भी कहते हैं तो आप्शन नंबर चार सही हो जाएगा ठीक है नेक्स है और ये सभी कुछन आप है कुछ से भी करोगे तो भी इने सही कर लोग खे – तुक है? उसे भी सॉल्ब करेंगी आ है लेकर इसे वीडियो को अप्लूड करते है, पीडिया आप हो घ। जाइगी ठीक है उसकी जीरफा भी जीन प्याज़ी के अनुसार संगै अनुसार तो जो सग्या ना मकिं किसा करते हैं तो कुछ छार हर भालू होगा जीनोह क्ते ही ढिर्व 1 बार से 2 बार लूट ट्छरूं 9 से सब्सक्राइब का हम्यूं same to Moon si3 को पूरत करह नि का मरती अबर्फ क्रीय पूर्त को means तो हम गएगे देखो इनों पढ़के देखते हैं स्वेम का समझने वे बालक को समझने वे से चल विदियो को चैनल में संपूर्ण सेचल प्रकरियां तो यह उप्षन है जो यह सभी जित आप्सटन है ना उपर के तीनों यह इसी में समाइत हो जाएंगी यारी संपूर्ण से सब्सक्राइब के प्रकरियां तो आप्सटन नंबर चाह सही हो जाएगा कुशन नमर नेक्स्ट था आपका 44 सिच्चा मरोविग्यर का मुक्य केंद्र क्या होता है तो इस ताइप के कुशन देखे होंगे इनमें बालक ही रहता है यानि सेंट्र में बालक को ही मानना होता है नभी रचना या उत्तपादन से करेंगे और यह भी आपने पुड़ा होगा है सेकिंड या जो आपका 46 नंबर कुशन है तो यह सबी चीज़े वह जाएगी जैसे कुंटा तनाव संगर्स यानि उपर सभी वह जाएगा इसका राइट आंसर या चार नंबर आप्सट पुर चाहिए वह आपने आपको एड़ जैस्ट नहीं कर पाते हैं यारी समाज़न नहीं कर पाते हैं जोन डीवी ने क्या कहता तो यह अच्छा इसतर का कुछ नहीं यह सीटड में भी पूचा हुआ है तो जो जोन डीवी ने विद्यालेव को एक बिस्सेष्ट बात आवर कहा है सामा जी कि अधिक्रारम या प्रारम होता है किसे होता है तो संपर्क से होता है ठीक है तो आप्शन नमर तीन से हो जाएगा साथ्रा में चेकने की योगिता निर्वर करती है तो हम कहेंगे वो ब्यक्तिकत बिविल्टाब करती है अगर आप ध्यान दो तो मैंने दू अज़ात दे रहे कि जो कुशन पिपर कराए है ना जैसे कि मैंने एक तो हिंदी का कराए था मैं आपको यह बतारे जा रहा हूँ हिंदी का उसके बाद साइस्वेट का ठीक है इनका अब करा रहा हूँ है इसके बाद कराएंगे लेवर फश्ट का तो देखो इनमें आप देखना टीचिंग मैतोड और साइक्लोजी यानि जो टीचिंग मैतोड सब्देक्ट की और जो साइक्लोजी इनमें मैंने देखा है कि उस टाइम पर जी कुशन पिपर सेट के गए अलग अलग बिन बिन तरीके से पूचा है जैसे यहां पर पूचा है इन्होंने किसी चात्रों में सीखने की योगिता निर्वा करती है तो इसका राइट अंसर हो जाए बेक्तिकर बिन रता हो इसी कुशन को साइंस मैत बाले हैं अलग ढंग से पूचा था ठीक है तो अगरा से तो हम कहें यह एक दूसरे के पूरत है तो निसकी होंती है यह होती है तो जैसे बिक्तिक आस नयोंने सब्सक्तिकर ऑन और इसका सीथ होती रहती है अरे संबत्न निम्न में से सहस्वावस्ता की विसेश्था नहीं है इनमें नयतिकता का होना यह तो नहीं हो पाईगा क्योंकि नयतिकता का मतलब ही मांदारी से एक तरह से आए इक यह आती है आपको मालू होगा तो यह सब्सक्राश हम सरह Three-Multarty आफ ने दीखा हूगए तो हम केंगे यह वाले वस्ता से प्रारम होंभी कहलें ससा वस्ताभ नहीं दिखता नहीं पा जाती है कि कुछ मनों है थान कि अर्फिय। जिस रूप में विवार करता है वही होता है उसका हम उसे क्या कहेंगे तो हम उसे कहेंगे व्यक्तित्त कहेंगे यानि जो पर्षेलिटी है वही कहेंगे तो आप्योगी है तो यह आपकी किसके लिए उप्योगी चार अप्सनों की लिए बाले वस्ता के लिए खेल विदे उप्योगी हो जाएगी जैसे सीखने की प्रकुरियां जब आप एजूगेशन साइकलोजी की बात करते तो उसमें यह तो प्रकुरिया आईगी सीखने की प्रकुरिया उसमें मुल्य आंकर मापन यह भी साथ में चलते हैं पार्ट करम का निर्माड भी इसी का कोड़ने होता है तो हम कहेंगी खेलों क सब्सक्राइब का जो प्रसेच्ट नहीं आएगा इसके अंदर किसके अंदर एजूकेशन साइकलोजी के अंदर ठीक है तो यह इसका छेत्र नहीं है ऐसे बोल सकते तो आप्शन नमर तीन सही हो जाएगा बेक्ट तो मापन की ब्यक्ति निश्ट विदी कौन से इस टाइब के कोशन आप ऐसी कोई परिच्चा नहीं है जो थार्ड ग्रेट के नाम से होती है यानि टेट यूपिटेट एमपिटेट यहां तक कि सीटेट इस टाइब के कोशन बहुत अच्छे स्थर के पूछे जाते हैं तो यह हो जागी कि स्टटी यानि ब्यक्ति इतियास विदी जो जाएगे के वाकी तो यह विसी जोल रहे या थे अब इसके बाद इस्टरत हो जाती है चाईल को शाइकand कोईशन आगर छोड़ते हैं तो असी तक हो जाएगी ठीक है फिर उसके बाद आजाती जैसे कि एजुकेसिन साइकलोजी के बाद आब आजाते हैं बाल मनों भी ग्यानप है तो पहला ही कुछ जाना बाल मनों की किया लिए आपको मालूम होगा जो बाल अपरादी बालक हो टे कुसしたनि को द्यान से पढ़ना सब्ते नहीं है समाज ब̀ोधी तो हम कह fruit के लच्छ यठालतवाधी होती है हमें यही पूजाता किशा माज ब्रौधी वालक बारे में सब्ते नहीं है तो यही ऑPS 강ी जाएक तीन नंबर के सबते नहीं है अब को कुछिशन न ouvert है 63 लिकति मैंसे मैंसे इक सा आने नहीं नहीं है ठाड कै वेकती बिभूने दरे से विकास सामन नहीं है तो यह जाह है विकास तर लातम का रूप से क्रमबद होता है यह लिवास सब्सक्रिदिक का है यह तो यह विकास एक निच्छत उम्र के बाद रुक जाता है यह ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि विकास रुकता नहीं है विकास जीवन पर्यांत चलता रहता है तो ऑप्शन नमबर चारी सही हो जाना चाहिए ठीक है अब नेक्स्ट कोशन है कि अभ्यास की काण विवार में परवत कहलाता है तो वो अम कहेंगे उसे अधिकम कहेंगे क्या कहीं उसे अधिकम कएगे एंडिक दके तो ऑप्शन नमबर तो सही हो जाएगा कौन से अयू कि पशंभ गौन क선 के विकास की आट अवस्ताइं प्रस्तावित थी यानि यहानि दया है कि आवकि एक्सम थे मॅ आठ अवस्ताइं बताई थी उन्होंने मनुसामाजिक सिद्दान दिया था तो उस आठ अवस्ताओं को उन्होंने आधर माना था ये चार अकोटिक आप्सन के बताना या उनकी जनम से मृत्ति तक मानी थी यह जनम से बाले अवस्ता यह जनम से किसुर आवस्ता यह जनम से व हो सकता है जो दोस्वावणाओं की और ले जा सकता है तो ये किस उम्र की बात कर रहे है तो हम कहेंगे ये बात कर रहे है आपके थीन से च्छे वर्स वालों के वालों के लिए ठीक है ये अच्चा कोशन है तो option number क्या हो जाएगा दो सही हो जाएगा यह कुशन जो है ना ADHD यह आपने देखा हुआ यह आपके रीट में भी पूचा हुआ है 2018 वाली विकेंशी थी यह 1718 वाली उसमें तो यह एक अवदान विक करती है ठीक है तो option number दो सही हो जाएगा नेक्स्ट कुशन था कि कौन सी विदी है एक व्यक्ति या इस्तिति का गहना देन किया जाता है तो वह आपकी किस इस्टिटी हो जाएगे option number दो सही हो जाएगा जो व्यक्ति निश्ट भी जी है ठीक है निवलने लिकेते मैंसे कौन सा खारक अधिगं में बात अधिगं में बात अकोता है तो इन से option है वह जाएगा अधिगह अधिगंद निससायता ठीक है अनी हधिगंद सायता ये एंदिगू सकते हैं बात अधिगम में टिकेत ऑप्सन नमबर तीन से ही हो जाएगा आपका कुशन नमबर नेक्ट है कि निम्दले लिकते में से किसमें एचिक बेवार उसके परणामों या पूर्विक्ता से सक्तिसालिया कमजर होता है यह किस से दान से संब्देते है तो यह आपके हक्रिया परसीद अनबंदन से दान से संब्द देते हैं जो किस संब्द देते है हिस्की नर्ष से प्राउचीन अनबंदन किसे है यह आपके पावलर से सूज अधिगम अंतर्दरष्टी जिसे इंसाइट पोल्टे ओरी या इसे गेश्ट टॉलवाद भी बोल देते हैं और बाकि स्वत अध प्रति करिया का क्रस्फ कर सकती है यह आप कहा सकते क्रिया का बुद्धी पर neo नहीं आदर के प्रकार का वदार नहीं नहीं है तो हम कहेंगे इस में से जैसे जंग टरें ले लिआए के चठे जो छेट होते हैं उनमें भी पिट करना ये भी एक क्रिया निस्पादल प्रकार है चित्रों के टुकड़ों को जूड़ना ये भी हो जाएगा लेकिन सरर गड़ती की समस्यां को अलकरना ये नहीं होगा तो आप्चन नम्बर चास ही हो जाएगा CAT क्या है तो ये व्यक्तितमापन की कह सकते हैं व्यक्तितमापन की एक विदी है CAT जैसे बाल अंतर नोद क्या बूलते हैं बाल अंतर नोद परिचर ये आपका CAT है और ये किसी ने दिया था CAT ये आपका CAT दिया था लियोपॉल्ट बैलक ने ठीक है टेट दिया था का ही दबा परीचिन ऎमर रोस तो इसका उप्षिन नंबर एक सही हो जाएगा न पूछ नमर आपका है सेवंटी सेख्स यह कराया आप पूर्ण देका चित्रों से अर्थपूर्ण तता रूची कारक चित्रों को बराना मापन के लिए एक पद होगा तो हम उसे क्या कहेंगे उसे क्रियेटिविटी कहेंगे या कह सकते हैं सरज नाम तो मक्ता कहेंगे ऑफ़सर नमबर एक सही हो जाएगा नेक्ट कौन सी विदी उपागम में समाप प्रयोज्योका अपमापन उनकी विकास की विविन अवस्ताव पर लिया जाता है तो वो हो जाएगे आपकी धीर कालिक अध्यान विदी आपसन नमबर तीन सही हो जाएगा कुशन नमर है आपका 78 जब एक विक्ति कहता है कि राम में अध्यान राम में अध्यापन के लिए अभिचमता है तो इसका अर्थ होता है तो वो हम कहेंगे राम अध्यापन में राम अध्यापन में कुसलता अर्जित करने की योगता रखता है वो जानते होंगे अभिचमत यहाँ से हो जाएगा आपका मानसिक ब्रति तो ऑप्सिन नमबर वी देख लेते हैं तो अभी देलेते हैं नमबर 81 है कि असो के सिलालेक मुक्यता लिखे गए थी यह किस आ मतलब बासा में लिखे गए थे यह प्राकरत बासा में लिखे गए थे तो आपसन नमबर 3 सही हो जाएगा कुशन नमर आपका 82 है कि जो आपका अंगर कुरवाटा मंदर है यह कहां पर इस्तित थे तो यह आपके कमबोड यहां में इस्तित थे तो यह आपके सब्जेक्ट की कुशन पिपर है नेक्स्ट है कि 83 का विगरंत जो पदमावत है के लिकर कोन है तो आपको मारूं होगा यह सिंपल इक्विशन है यह आपके कोन है जो मलब के मोहंबत जाइसी है वह हो जाएगे यानि ऑप्सट नम्प दो सफ़ाय है यह कहरा कि कौन सा जो संथ है वो कभी माहराश्च के कभी नहीं है वो पताना है तो वो आपके चैतन नोह हो जाएंगी तो से मगर नामक्स इसथान चुड़ा है तो यह आपका जुड़ा है कभीर से ऊप्षन नमबर चास ही हो जाएगा वास्तु कला की द्रश्टी से कौन से इमारत ताज मेल की पूर पूरवा माने जाती है तो इसमें से कुन सा और सकता है तो इन्वा सी हो जाएगा आपका हिमायू का मकरवा यालि और सा नम्बर दूसा ही हो जाएगा अकवर के राज में सेनbuild का मुखिया कुन था तो इसमें सी राट आंसर होने की बड़ा सेर कुल सा हुआ करता था तो वो हुआ करता था आग रहां अग्रेजों के साथ संदी करने वाले जो राजबूताना की अंतिम रियासत थी यह उनके अंतिम रियासत कोची थी वो शिरू ही थी थी कब आप से नंबर चार सही हो जाएगा हरप नितिगा सिद्धान भारत के किस गवर्नर जनरल से संब्द देते हैं तो यह आपके लॉड डल होची से संब्द हो जाएगा ऑप्सन नंबर तीन सही हो जाएगा अयोद्या फैजावाद शित्र में 1857 किरांती की बिद्रों का नेत्र तो किस ने किया तो यह आपके वगाता नसीरवाद से स्टार्ट हुआ था तो आपसे नंबर तीन सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन नमबर है कि संब्दान के कि संसुदन मूल करतब्मेयों को शम्मिदान के सामिल किया गया था तो वो आलीज भी सम्मिदान संसो बर्ण दोरा किया गय been तो उप्सन न्मर एक सही हो जएगा भारति सम्मिदान के किस भाग में मूल अधिकार उल लेकित है तो ये आपकी है भाग तीन में संसद की दोनों सदनों की सहीवत बैटक की अध्यचता कून करता है तो वो आपके करते हैं लोकसवा अध्यच आपसन नमबर 4 सही हो जाएगा कूशन नमबर 5 सब्सक्रा में या यू कोटा की अंदर कउचा है तो इसमिन दस रहेगा तो ापसन नमबर्दो सही नामजच है यह सक करता है आपका क कूश्टमबर नेक्स्ट है कि राज पाल With वाला रा दा है तो इन चार औप उप्सन हमें जह जाएगा तो आप्शन नम्बर दो सही था भारती सम्मेदान की कौन सी अनसुची नगरी इस्तानी साजन से सम्मद देती तो वो आपके थी कह सकते हैं बारवी आप्शन नम्बर दो सही हो जाएगा नेक्स्ट है नदी और उसके टट वर्थी सेर के तुड़ी पूरे युगम को पैचा अप्शन नम्बर तीन सही हो जाए ग्रेपाइड एक है तो ग्रेपाइड यह आपकी टोपिक है यह साइस्ट में भी है तो आगरी सेल है ठीक है बिस्टो का सबसे उचा जलब प्रपात एंजल इस्तित है यानि आप पूचा है कौन से इस्तान पर इस्तित है तो वह बहने जोलार में है का पर वेने चुए लाव है अप्सन नमबर तो सही हो जाएगा कोई से नमबर आपका नेक्स्ट है कि पच्चिमी घाट की जो सर्वोच चोटी ऊची कौन सी है यह पूचा है तो इसका राट आट अंसर हो जाए जैसे अनाई की मुड़ी बोलते अनाई की जो अलमबती में है यह गलत हो जाएगा पहला हो जाएगा पाकी सभी सही है अनुसार हमहिला साचता वाला राज Northwest पूंचा है तो वो राज पूचा है तो इसमय हो जाएक केरण तो अप्सन नमबर तीन सही हो जाएगा है नेक्स्ट है उत्तर भा fulfil्चिन का अनिवानी बर्स सब्सक्राइब ब्रसा किया है यह जो खेसे सर्दी वह जो बर्सा होती है उसे महावट पूंते हैं तो, उसका कारण क्या होता है या जंसे उसका निननो है और अमद्ट आपको या निनो है पिछ्यू है या आई टीची,जय में बदलाव तो इसका राइड आंशर हो जाएगा सबसे बड़ी एक सबसे बड़ी सिसे की कारण कारण परस्तित है तो CC की पूचा है तो यह आपके जावर में इस्तिते काप है जावर में आपसन नम्बर तीन सही हो जाएगा नेक्स्ट है अरावनी स्रंकला की दूसरी सरवर चोटी कौन से यारिस्ट पूची है बस्त न पूचे खें दूसरी नम्बर कोन सी है वो पूचा है तो आपके दूसरी नम्बर की जो पाड़ी हो जाएगी वो सेर हो जाएगी यह चोटी कहीछ सकते हैं ja option नम्बर दो सही हो जाएगा यह पूचा है आपके के राजस्तान के कौऊंसे जिले को गड़ भी डिली भी खा जाता है तो है आपको हो जाएगा तानाद कारी नेता नेता थे तो यह थे आप। सागर मलप कोपा तो सभी हो जाएगा तो अजमीर आड़ा समय धाल सभामय के सद त्यमरबाण सम्मेदाम्य सभाव में सद सत ही तो नाम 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 ही बदा लाना है मुकट विहारी लाल भारगव तो आप्सिन नमर एक सभी हो जाएगा अरावली परवत माला का उद्वक कभ हुआ तो यह आपके केंबिरियन पूर्म में हुआ नेक्स्ट है कौन सी नदी चंबल जलकर प्रवास संब्दित नहीं है तो आपके कौन सी नदी चंबल प् नेक्स्ट है कि डी दिवाना जील कह अपर इस्तित है तो यह आपके नाग और जिलियुम है तो umson नम्ब एक ही सही हो जाएगा आ आपका कौईश्ट नम्ब नेक्स्ट है कि आपके तो यह आपका प्लिश्ट किलिए लिए उतीत अधिक्ष्ट है है यह आपके जrorsटता वत के लिए famous है next question number ला दिक लिए देख लेते हैं इह कहा रहा है बद्राबती प्रसिद्ध है ये low spot उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है तो option number 2 सही हो जाएगा next है कि reagen जो reagen गज kaila chitr अप रहें तो ये आपके pushing बंगाल में है next question पॉस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् से एक केंद examined में सीवきます नहीयानि क्यूशन में जो एक चती से इसमें बताना हैं तो आपसम नमबर इसका हो जाएगा जाएगा तैद यानि बरॉनी भीहार में हैं वहाँ पर कापने है तो सिंपल है यह आपके जोद्बपर में इस देता है नेक्स्ट कुशिए नम्र आपके 62 से 84 ख़मों की चत्री कहां पर है यह सिंपल ता कुशिय आपके बूंधि डिस्टिक में हैं नेक्स्ट है ख्वाजा खुष्र मुद्दीन चिस्ती दरगा कहा पर है तो ये थी आपकी सामर लेक में यानि जो आपकी जैपूर अजमे और ये तिन चार इस्थानों पर एक जगए सामर लेक यानि सामर जी ले वहाँ पर ये इस्थित है कौंसे सहर का सहरा मिला प्रसित है तो तसेरा मिला प्रसिद तो बैसे कुटा का है ओप्शन नमबर दो होना चाहिए इसका राइट आंसर केला देवी मिला कहा पर लगता है या आपकी करॉली में लगता है बाकि कौन सा जुड़ा सही नहीं है अब ये नेत्रों के दे रखे हैं चक्री नहीं हाडोती का प्रसिद है तो ये बाद तो सही है बिलकर जाहिए शेगडाक नरत ये सिखावाटी का है ये भी बस सही है कट पुतली नहीं है उद्यापन का है तो ये भी सही है बभवाई नरत बाड़ मेर का नहीं है तो आप्सिन नम्बर चास सही हो जाएगा राइस्थार के कौन से जिले में रणकपुर का मंदिर इस्थित है तो ये रणकपुर है ये आपके कह सकते हैं पाली में इस्थित है कहाँ पाली में तो आप्सिन नम्बर दो सही हो जाएगा कौन सा समू सही नहीं है यानि यो मिल दे रहे इन मेंसे कौन सा सही नहीं है वो चोच करना है तो जून अगर है वो आपके भरतपुर से संबंद नहीं रखता है बाकी सभी सही है नेक्स्ट है महरणा पता फवाई अड़ा कहां पर इस्तित है कौन सा समू सही है इन मैसे जो सही है नक्की जईले माउंट आबू में माउंट आबू कहां पर है सिरोई में तो यह यहाँ पर इस्तित है तो इसका आप्शन नम्बर 2 राइट अगरे हो जाना चाहिए जैसे कि आपने दीखा अपने 120 कोषन अभी सौल की हैं वो आपके 200 मार्क्स के हो जाते हैं ठीक है आपको कन्पीज नहीं होना है यह आपके आर्टेट के बाद की परिश्या होने वाली है ना उसका कुछन भी पर है कि उस टाइप यारी दो जात तीर पर इस टाइप का हुआ करता था जहर रखना है आपको हमने किय संद्र में सामण गयार प्लस करेंडी जी तो आप सेकंड ग्रेट की तैयारी करते हों तब भी यही स्लिवर्स रहता है यारे राइस्तार के संद्र में कोई भी जी कोई हो तो आपके लिए तो यहां पर एस वालों का बहुत अच्छा फायदा रहता है जो सब्जेक्ट का प पर डिश्टिक में उसी 23 में यह भी पेपर हुआता है सस का और देखा जाए ना इस पेशली बताऊगा कि इसमें जो चैल्ड साइकलोरी बहुंच अच्छे इसतर की पूचिए अच्छे इसतर का बतलब यह है कि इस जो अलबर वाली से तो अच्छा इकोशन पेपर है यह इसे भी स्वालो करेंगे लेकिने इसकी पीडियाप है वह आपको आज ही मिल जाएगी ठीक है तो जब भी बीडियो डालोड होगा उसके बाद टेलीग्रम पर यह पीडियाप मिल जाएगी ठीक है तो इस पकार हमने जो भी कुशन पेपर किये है और अगर इसके लाबा से अफ़लोड कर देंगे जो भी भार पेपर है तो ठीक है बागी वीडियो देखने के लिए धनवाद है कि है यह ब्रैंट कैसे हूँ आई हो पाप अच्छे होगे तो जैसा कि आप देख पारे हो यह आपके साइंसमेद का कुशन पेपर है 23 का आपको मालूम होगा 23 में आरट याट के बाद 23 का ही 22 में कोपी किया गया ठीक है जिसमें कुछ टॉपिक एस्टा जोड़े गए हैं तीन टॉपिक वह हम साथ ही साथ इसमें कर लेते हैं 2013 के सिलिवर्स और 2022 के में जैसे कि आप देख पा रहोंगी जैसे पहला कंट पूचा गया था वह दो जात तेरे में 20 कोजिशन पूचे गए है एस्ट्रा सेचिक परद्रस और एक आपका है आर्टी एक्ट सभी को कमांड कर दें तो इससे अब तीस कुछन पूचे जाएंगी और जो हो गया आपके साथ अंक में पहला अंतर तो यह हो गया ठीक है सेकंड खंड पर यहां पर पूचा गया था दो जात तीरे में प्रॉपर राइस्तां जी के पूचे कई थी जिसमें आपके एतिहासिक होगी बॉगॉलिक होगी और सवस्गत ग्यान होगा यहां पर दूजट तीरे में तो 20 कुछन पूचे जाते थे 20 माक्स के लेकिन यहां पर अब 35 कुछन पूचे जाएंगे आपको सतर रंक कर ठीक है यहां पर यहां पर यह भी अंतर दिखा होगा अपने ठीक है और यहां थर्ड घंड है इसमें आपको एजुकेशन साइकलोजी पूची जाएगी जो सचलिक मनुविक क्यान बूलते हैं इसके 20 कुछन आते थे दूजट तीरे में जो 20 माक्स कही होते थे अब इसमें कटो द जाती है इसमें तो सिंपल है उस ताम पर भी 60 कुछन पूच देते हैं अब भी 60 कुछन रहेगी जो 30 साइंस और 30 मेत के एक नया खंड जुड़ा है आपका जो आपका छटवा खंड है वह आपके सूचना तक नहीं की यह आपके फिस्ट ग्रेट में जलता है यह टॉपिक कर सकते हैं बंखी चले लेते कोशन यह इसी करम में हम कुछन करेंगे जैसे पहले पहला कंड विस कुछन रहें लाएंगे यह क्शंप में लाई एक घटक है यह आपको चार ओप्सन दे रहे थे तो इसका राइट एंसर हो जाएगा यह समय के दिवाल का सिवा का है ठीक है आगन बड़ी नेक्स्ट है कैंप यह टॉझे करिणर और अक्रिक हैं तो इसे चोड़ देते हैं कि यह बिद्वारा बुड़्ड जहों किसके पास होन screens देए तो यह राइशिंव सिह के पास सिह स्न. तो option number A ही सही हो जाएगा question number next है सक्कर पीर बाबा का लोग प्री नाम क्या है तो वो से नरहड दरगा बोलते है option number 3 सही हो जाएगा question number आपका चटवा था राम सागर वन वियार अब व्यार के जिले में इस देता है 1999 में किया गया था option number C सही हो जाएगा ठीक है next देख लेते है ताब विद्धुत मुख के खची साबगरी है तो हम कहेंगे वो कोईला होगी option number B सही हो जाएगा question number 9 था यह बारवी पंचवरसी योजना की अबदी है अबदी है यानि यह लाष्ट पंचवरसी योजना थी जो 2012 से सत्र तक चली थी ठीक है यही राइट एंसर हो जाएगा राजस्तान का राजबची कौन सा है वो आपका गोड़ावड हो जाएगा option number B सही हो जाएगा question number 11 पूचा गया था कि महावारत का पार्सी अनुवाद किसे ने किया था तो महावारत का पार्सी अनुवाद किया था वो आपके जे सहीता ने किया था option number C सही हो जाएगा आपके जर्णगरना 2011 के राजस्तान की कुल साच चलता कितनी है तो वो आपकी 67.06 हो जाएगी यानि option number P से यूज़ाएगा question number आपका next 13 बाद है कि जो बूर है या बूरला बोलते हैं से ये कहां पर पेना जाता है तो ये आपके माती या माती पर यानि सिर्फ पर पेना जाता है next है चोदाबा question चोदाबा question ये पुचा गया था राजस्तान के प्रतम सिच्चा मंत्री कौन थे तो ये आपके फेम नाराने माती थे तो option number C से यूज़ाएगा question number 15 है कजली तीज़ कम बनाई जाती है तो ये बूनी की famous है ठीक है तो option number C से यूज़ाएगा question number आपका next है 16 बाद के आदनिक पंचैती राज का सुवारम कप किया गया था तो ये 2 October 1969 को नाकोर से start किया गया था तो option number A से ही होज़ाएगा 17 बाद कुछन ये राजस्तान का वोगलिक छितर पर लगवक किसके बराबर है तो ये आपका आश्टेली आके बराबर तो option number D से ही होज़ाएगा Question number आपका next है के राजस्तान का कौन सा जिला है जो मालवा के राजा भरतर की तपोव में कहलाता है तो ये आपके भरतर ही के नाम से भी बैवस है तो ये आपके अलोबर से ही से जभवत रखेगा ठीक है तो option number D से ही होज़ाएगा Question number आपका 19 वा था है के राजस्तान में खेलों के विकास उत्रदाई सर्वुष सस्ता कौन सी है तो वो राजस्तान राज के परसदी हो जाएगा तो option number B से ही होज़ाएगा Question number 20 वा है किसी किलाड़ी को राजस्तान सरकात द्वारा दिया जाने वाला परसकार कौन सा है तो वो मानड़ा परता परसकार है तो option number C सही हो जाएगा इस पकार एक से 20 कुशन थे ये 20 मार्क्स के हुआ करते थे 2 जा 13 में अब प्रिजन टाइम में आपको यहां कुशन पूचे जाएगे आपसे 30 कुशन वो आपके 60 कुशन होगे मैं कमपेरिजन करके बता रहा हूँ आपको ये 2 खड़ आ जाता है जिसमें प्रॉपरली राजस्तान के जी के पूचे जाएगे जो आपके बॉकल एक एतियासे वह संसक्रति क्यांसे संबंदित हो जाएगे ठीक है 21 वाकुशन यह पूचा गया था राजस्तान का कुशा जिला है जो गगर मैधन का भाग है तो वह आपके स्रीक गंगानागर हो जाएगा ओप्सन नम्बर डी से हो जाएगा नेक्स्ट्यक जामरा कोटड़ा राजस्तान मैं किस करंजी तो प्रसित दें तो वह आपकी रॉक फॉस्पीट है जिसमें राजस्तान का एकाधिकारत्पा नेक्स्ट लेक कुशन के वीलओ का जो सभा मां तक चलने वाला नट तो कउनसा है यह आपके गवरी ने दिश होता है जो कारीवन 40 दिन चलता है और यह आपकी आर्पीस की बुक है ना आर्पीस ही जो राइस्ता जी के लिए चलती है क्लास नायत से पूछे हुआ कोशन है मोस्ट लीशन में ठीक है नेक्स देख लेते हैं कौन सा बेसिन थार मरुस्तल में इस देते तो यह आपका आर्पर ही हो जाएगा ओफ्षिन नमबर सी सही हो जाएगा कि कुशिन नमबर नेक्स्ट है 26 वा कि मीर्या ने अपना अंतिम समय किस इस्तान पर बिताया था तो यह आपकी द्वार का में विताया था नित्यार करना ठीक है कोई मैं सामधी का कुशिन वेबर कराय तो वह रियासत की तोपों की सलामी कम कर दी गए थी तेक है इसका आंसर मुझे नहीं मालूमा ठीक है इसे आप जो भी जानते कमेंट करके बता दें नेक्स्ट है विसल प्रुबान किस नदी पर इस्ते थे तो यह आपकी बनास नदी पर इस्ते थे तो आप्शन नमबर टी सही हो जाएगा जपन का मैदान यह आपके पूछा है कौन से जली समद रखता है तो यह आपके बास वाड़ा जली से सब्सक्राइब रखेगा तो और सभी नमबर से सही हो जाएगा नेक्स्ट है सामों के दिवता के दिवता के रूप में कौन पूछ जाता है तो आप्शन के पारेक काली बंगा इस सब बिता पाई गई थी तो यह आपकी जो द्रस दूएती नदी है तो आपसन नंबर भी सही हो जाएगा और नेक्स्ट है मद संग के पदानमात्री कौन थे तो वह आपके सोवारां कुमावत थे तो आपसन नंबर एई सही हो जाएगा कुशन नंबर आपका नेक्स्ट है चोतीस बार राजस्तान राजबे सरवादिक शित्रपन पर किस परसल की केति की जाती है तो आपके बाजरे की की जाती है ठीक है नंबर नंबर बन में भी राजस्तान आता है बाजरे में ठीक है नेक्स्ट है हरे कभूतर हितू कौन सा उद सब्वारा तो यादा आपके भी सब्सक्न नंबर सी सभूरा स भी सब्सक्राइब में राज समुद्र का निमर्ण किया गया था वो कौन से रा जाते तो ये आपके हो जाएंगे राज सिंग दोती यानि ऑप्शन नमबर टी सही हो जाएगा है अलाउदिन के लिजी ने चित्वाड पर कब अक्रमण किया था वो 1303 में किया था ठीक है ऑप्शन नमबर तीन सही हो जाएगा यह तीन का मतलब सी सही हो जाएगा नेक्श्ट है आपका 49 मा कुश्यन है कौन से योकुर्ण सही नहीं है तो अपका बी नमबर बोसा है ज्याला वार ज़्यादिन नमबर टीस हो जाएगा 2011 कि जनगणना के अनुसार राजस्तान सर्वादिक साचता दर्वाला जिला कुन सा है तो आपका कोटा हो जाए का इसमें कोटा आप साचतर पॉंट जीरो सिक्स थी और जैपन में पे शत्तर पॉंट जीरो फाइव दी साचत तो इसका मतलब हो जाता है कोटा नंबर बन पैसा तो जा रहें के अनुसार और नेक्स्ट है आपका एक तालिस वा कोटा है अब देखो हमने चालिस तक यह न यह प्रोपर राजस्ता जी किसे संबन देते तो आपके बीस कोटा थे यह पहले बीस मार्क से के पूछे जाते थे दो जा तेरह में अब यहां पर यह आपके पैतिस कोटा रहेंगे सत्तर अंकर के हो जाएंगे ठी अब थर्ड कंड आता है आपका एजुकेशन साइकलोजी से यह आपकी एजुकेशन साइकलोजी उससे सम्मद्द पूछे जाएंगे आपके 20 कोटा रहते थे दो जा तेरह में 20 मार्क से अब यहां पर 2022 के लिए मुख के परिचाव आपके 10 कोटा पीछे जाएंगे 20 मार्क स एक तालीस वा कुछ अंचे साथ एक पार होगी इसमें पूचा गया समाज मिती विदी के जनवताता कोन है तो जैसे सोसियोमेट्री बोलते हैं यह जेल मॉनेरों से सम्मद रखती है तो ऑप्शन नमबर डी सही हो जाएगा कुछन नमबर 42 वा यह है कि सीखने के सिद्दान प्रवरतों को कुछ सा मेल सही नहीं है तो आप जानते हैं पुनर्वलन का सिद्दानता है वो कलार खल से संब्द देते हैं तो ऑप्शन नमबर एक सही हो जाए इसमें जब के कोपा दी रखा है ठीक है कुछन नमबर नेक्स देख लेते हैं कि कुछन नमबर आपका 43 वा र चालर होता है तो वो हम करते हैं जो अनकोल्स माइन्द होता है जिसे हम चेतन मन पूलते है उसके द्वारा होता है नेक्स्ट दवन उसमन प्रकार हैं तो यह सिंपल है डिफेंस मैकेनीजमें यह रच्टा प्रहुँल नमर खी विकास को प्रवाईत करने वाला कारक नहीं है तो बाकि ये A, C, D सभी मानस्य विकास को प्रवाइद करने वाले कारक हैं जब कि दाहर में के वाता होना है वो नहीं होगा ठीक है तो आप्सान नंबर B से हो जाएगा न्यूटन ने ब्रचे से जेव को नीचे गिरते देखा अचानक उसने गुरत्वाकर्षन के सिद्धान की यह उदाना जी अंतर द्रश्टी का उदाना हो जाएगा यानि जो आपके इंसाइटफल थियोरी बोलते हैं यही बोलते हैं तो यह तीनों के द्वारा दिया गया था इंसाइटफल थियोरी तो यह उसे समंद रखते हैं ठीक है अर्टालीश वा कुशन है भगना साइवा मान से द्वांत के उतराना है तो यह सभी हो जाएगे तो आप्शन नम्बर टी सही हो जाएगा अधिकम का प्रतिपल का अतात पर है यह रीड दो है वाइस सोरी 21 में भी जोड़ा गया था से लिवर्स में यह अधिकम के प्रतिप पर तो आप्शन पर इस हो जाएगा नेक्स्ट के अंतसरावी गरंतियां जो बेक्तित को प्रवाववद करने वाले कैसी का रखें तो सिंपल लेदे को सामाजिक तो होगा यह नहीं क्योंकि जब अंतसरावी गरंति की बात करते है तो यह हमारे सारे यानि जैवी की नेक्स्ट है वन सक्रम से संब्द प्रयोग चुओं पर किसे ने किये थे तो वह आपकी मेक डू रल ने किये थे यानि मेक डू काल ठीक है चुओं पर यह अच्छा कोशन था तो ऑप्शन नमबर भी सही हो जाएगा उसे नमबर आपका नेक्स्ट है इसमरती का अंक कौन सा नहीं है तो वह आपका चिंतन नहीं होगा ठीक है ऑप्शन नमर भी सही हो जाएगा बुद्धि के क्रियात्वा परिच्ण उप्योगी है तो वह सभी है सभी वाल को अकली हो जाता है चाहिए वह गूंगे हो पहरे हो जो नेरच्छर हो और सभी के लिए हो जाएगा तो चाहों को आपको अवरुद्ध कर रहे हैं तो अपसर नमबर ए सही हो जाएगा अनुबंदित प्रतिक्रिया सिद्धानत है इसे इंगलेश दे को कर्डीशन रेस्पोंस तेओरी है अब यह सिद्धानती अलगी टाप से बुचाए उन्होंने पुचा यह किसका सिद्धानत होती है जो कह सकते हैं प्रति आपके पाच चन से सम्वंदित होती है उस पर प्रयोग किये थे सिचल की किंडर कान पद्धती किसे सम्वंदित तो यह आपकी खेल विदी प्रादा रेता है तो आप्सर नमबर पीसर यह जाएगा तो यहां तक हमने बीश कोशन किये हैं तो यह आपके एजूकेशन साइकलोजी के तो बीस मार्क्स के होते थे लेकिन प्रेजन टाइम में मुक्र परिच्छा होगी आपकी दो यह अरवाइस वह उस पर दस पूशन पूचे जाएंगे आपके बीस मार्कस के ठीक है नेक्स्त है आपका फूर्थ खंड यह साइकलोजी है तो आप इसके देख लेए उस टाम पर किस पकार की साइकलोजी पूछी गई थी यारी चैल्ड साइकलोजी बोलते हैं से यह आपका चौता खंटा है ठीक है आपका कुशन 61 पर यह पूचा गया कि गार्डन के अनुस्वार गार्डन के अनुसर अनभ्यक्तियों की मनुदसा सवाब और इच्चा को समझ कर उनमें विवेदन करने की योगता होती है तो से हम बोलते हैं इंट्र पर्सनल इंटेलिजेंस एक होती है इंट्रा आपने सुना होगा हावर्ड गार्डन की यह बुद्धियों के प्रकार थे इंट्रा होती है वो स्वैं से साम्धब तो होती इंट्रा होती है दूसरों की वावनाव मनुदसाण को समझने बारी होती है तो ऑप्सन विसे जायगा इसका नेक्ट कुछन 62 बार्ड़ है जो पूचा गया है कि बुद्धि का कौन सा प्रकार गार्डन का यानि गार्डन प्रकारों में नहीं है इसे बो सकते हैं तो इसमें स्भाइम दाजे शांस क्रृतिक है ये इससे संबस्त नहीं रखेगा बाकि सभी इसे संबस्त रखते हैं यहांने प्रकारों में c कुशन मर्ट 3 बात कौन सा उजावार मित्रवत बालग का लचन नहीं है तो हम कहीं आसानी से चड़ने बाला होगा तो यह लचन नहीं होगा कि कुशन मर्न एक्स्ट है जो आपका 2004 कुशन है जैसा कि आप देख पार होगे के ये किराए के बालक की नेमिन मेंसे कौन सा सामाजिक संपर्क का सबसे प्रारभिक और हदिक समय चलने बाला होगा तो वह आपका परिवारी योगा तो उप्षानेमबर 20 से यूज़ेगा कुशन नमबर जैसा कि आप देख पारे होगे 65 है कि निम्र मैंसे किस तकनी के साथ नीता इवं दल पद संबंदित होते हैं तो यह आपकी समाज में दिती सोशियोमेट्री जो आपकी जीयल मौन नों दी यह उसी से संबंद रखेंगे कुशन नमबर 66 है कि अवचेतन से प्रयुक्त ग्यू रचना को एहम को दोस्चेंता से बचाती है कहलाती है तो इससे क्या कहेंगे आप अब इससे रचायुक्ति कहेंगे तो आपसन नमबर एई ही सही हो जाएगा कुशन नमबर 67 के बिचारों भावनाओं तता अविवरतियों का से जो ब्यक्ति उनकी स्वेम के बारे में रखते हैं और कहलाता है तो वह स्वप प्रत्य कहलाता है जिसे हम सेल्फ कॉंसेट सेल्फ कॉंसेट बोलते हैं यह आपने आर्पी ऐसी सेक्ट क्रेट की तैयारी कर कर रहे हैं तो उसमें यह सब टोपिक हैं जो आपकी साइकलोजी वहां पर है शिक्स्टी एट नमबर कुशन है नयतिक तरक अवस्ता सिदंत किसने इस पश्ट किया था तो सिंपल था कॉल वर्क से सम्मत हो जागा जिसमें थ्री लेवल और सिक्स इस्टेज दिया करते थे सिक्स्टी नमबर कुशन है दूसरों के अरवों किये हुए सम्मे को मैसुस करने की योगी ता यह आपकी सान वोती जिसे सिंपैथी बोलते है यह रीट लेवल पर 2018 में पूचा गया था यही कुशन से कुशन नमबर आपका सिवन्टी है कॉन वर्क के सिदान के रूसर कौन रहा है यह कॉल वर्क से संब्द है तो यह आपकी कंजर कर्मेंसलन में आती है दस से साइटी रहे उमर उसमें आती है ठीक नेक्स्ट है कुशन नमबर आपका 71 के 10 वर्क चो न पदों पर सपल रहा है जिन पर अथिकांसा च्छे वर्क सपल होते हैं तो उसकी मान चीजा चीजे वह कर पाता है यह सपल पाता वहीं मान सब्सक्वा यह होती है तो इसकी six एन हो जाएगा है छो जाएक हो जाए यह आपका अगर जब बुद्धी लब्दी नहीं पूछी आप मान से काई पूछी है नेक्स्ट है पुलीमिया है तो यह आपका पुलीमिया हो जागा बोजन ग्रण विक्रती होती है यह यह इटिंग डिसॉर्डर है तो ऑप्सन नमर इसका भी सही हो जाएगा कुशन नमर आपका 73 है कि कुशा बुद्धी का सिद्धान्त है जो संग्यानात में प्रकरिया पर आधा रहते हैं तो एक है जो इस्टरबर का त्रेतांतर सिद्धान जिससे ट्राई आर के त्योरी बोलता है इंपोर्टन यह सिद्धान्त है बुद्धी का पॉड़िक तो लबापत है पुश्यां कि कौसा आधा के विकास को प्रवापत नहीं करता है तो लंबाई और आपका वजन प्रवापत नहीं करेंगे श्चारन्त spe差不多 को कौन सी प्रविदी से सम्माद रखती है नेक्स्ट है बुद्धी की सूचना प्रकम या प्रोसेसिंग उपावन का वर्णा किसी ने किया गया किसी ने किया था यह आपके तष्टर से त्वरा किया गया था ओप्सन नमबर यह सही हो जाएगा संप्रत्य का वर्णा अपने सिद्धान तब किसी ने किया तो आपके एड़वर्ट टॉलन ने किया है तो आप्सन नमबर सी सही हो जाएगा नेक्स्ट कुशन यह था कि इस्पीरमेन के अनुसा सभी संग्यानात्म कार्यों में सामिल मान से को ऊड़ जाया जैनि मान से को ऊड़ जाया च्छमता को नाम दिया गया तो हम उसे जी का रख बोलते हैं ठीक है और बाकि एस का रख होता है वह स्पैसिक होता है यानि बाहर नंबर इसका डी से हो जाएगा तो इस पकार हमने जिससे 61 से लेगे 80 तक किये हैं यह 20 कुशन किये थे 2013 में 20 कुशन पूचे जाते थे अब इस कर दिया है 10 कुशन पूचे जाएंगे 20 माक्स के 2022 में मैं परिचा हुई जब अब आ जाते हैं फखंडे नंबर 5 में इसमें यह खुड़तर ही बोल सकते हैं पर्स पर रही रखे एक भारी बक्से को अलप बल से दखिलने की कोसिस करते हैं तो बक्सा नहीं किसकता है तो क्योंकि इसका यह सभी स्टेट में दे रखें यारी चार यह बताना है कौन सा होगा तो इसका पहला ही हो जागा पर्स वह बक्स से कि संपर्क सत्य के 20 गर्षण बल आरूपित बलकु संतुलित करता है ठीक है तो आप्शन नमबर एस हो जाएगा है कुश्य नमबर 62 है जब कोई मोटर कारती प्रिकती से किसी तीच मोड पर मुड़ती है हम सीट की एक और पिसलती है तो इसका एक मुख्य कार्ड क्या आपका हमारी सरी का जड़त तो आप्शन नमबर डी से युज देगा है कि कुश्य नमबर आपका है 83 गर्षण तो गर्षण बल क्या है सदिव गती की दिशागे बेप्रित कार्य करता है ठीक है जानि अपोजिट में कार्य करेंगा तो बी नमबर आप्शन सही हो जाएगा पुश्य नमबर 84 है न्यूटन के गती के तीसरे नेम के अनुसार क्रिया प्रतिगरिया क्या है तो यह सदिव दो बिन बस्तू पर बिप्रित दिसाव में यह कार्य करता है तो आप्शन नमबर बी सही हो जाएगा पुश्य नमबर 85 किसी बस्तू का द्रब्वान एम है उसक कौन सा है तो वह आपका हो जाएगा के टू एसोपर तो अपसर बसी से हो जाएगा यह पूच रहा है नाइट्रक ऑक्साइड का रासान इसोत्र क्या होता है वह एनो हो जाएगा नेक्स्ट परपाडू का द्रब्वान करमाक होता है तो उसमें न्यूटोन प्रोटोन की जो जो संक्याओं का योग होता है तो वह ही होता है आपका प्रमाणु तरफ्य बने नेक्स्ट एक ही तत्तु से निर्वेत है तो वह हो जाएगा ग्रेपाइट बागी सभी में स्रस्ट से बनी हुआ है पदार जो देहन दोरा झारव Cen boy tid प्रदीशक से अधिक्तब है् तो वह आपका थेये जानी होगा जो 78 परसंट है ऐखोई Está किम्हें नेक्स्ट मेंसे निम्म्हें लिकत मेंसे कोनसा बहुतिक परिवात नहीं है तो बहुतिक नहीं होगा तो वह राजसायनी कोगा तो RPG का दहन है वो आपका राजसायनी परभतन हो जाएगा बाकी सभी बहुते परभतने के उदाना है ह। क्विशन नम्ड नेक्स देख लेते हैं कुशन नमर आपका 93 नमर कुशन है जो आपके प्रॉपर लिए बाइलोजी से पूचा हुआ है कि दूबीज पत्री पादमों मूशला मूल का निर्माड होता है मूशला मूल का मरतला होता है जो आपके टैप रूट होती है यह आपके मूल आंकर यारी रेडिकल से संबन्त होती है ठीक है ओप्सन नमर भी सही हो जाएगा कुशन नमर आपका है जो 94 नमर कुशन है निम्रे मैं से किसमे पूलिकाओ तता गुच्छोबा उत्पन होने वाली किसमे आदरक है फोलिय रोट हिए तो हम कहती है जो एस पर रह रहां ऐसे होता है उसमें पाई जाती है और इसके अलाभा जैसे आपने नहीं है नाम सुना होगा तो यह उसमें भी पाई जाती है कॉनसी कंगल मूल जिसे बोलते हैं फेसीकोड़र यह तो आप्शन नमर इसका टी सही हो जाएगा कुछ नमर 95 था किट बच्छी पौदा कौन सा है तो यह तो आपके नाइंध क्लास में विडियों दिर रखा है आर वियसे की बुक में तो जिसे हम यूटिकुलेरी है या हम घटपाद भी बोल सकते तो आप्शन नमर भी सही हो जा आपका को समर्तन करने वाली लटकती हुई जनों को क्या का जाते तो उन्हें हम बोलते हैं प्रॉप रूट्स यानि अवस्तम बोल नेक्स्ट है चल समद्ध पौदों को फिलेंदा ब्लेंग्स में विक्सत करने की तक्निक है तो उसे में एक पूसक प्लियन बोलेंगे तो मिन्टन को प्रक्रिया जो टूमा में होती जाएगा है छाने होनी के सकते हैं इसे डॉक रियक्षिन बोल दे चो फ्रॉड़बल्भ का से बोजने के परवन तो हम कहेंगे स्थान तन खा जाता है तास लोकिसन ठीक है कुछन नमर एक सब यह पूचा गया था किसी गाह में एक स्कूल रेलवे स्टेशन दो क्लो मिटर उतर की दिशा में इस उदार में रेलवे स्टेशन है तो हम कहेंगे के निदेशत बिंदू है स करा है एक व्यक्ति बिंदू इसे प्रारम करके दो क्लो मिटर चल का बिंदू बी तक पहुंचता है वह बी से पाफिस बिंदू ए पर लोट आता है रिमिन में से कौन सा गतन सत्त होगा तो सिंपल था विस्ताबन सूरने हो जाएगा तो आप्शन नमबर ए साही हो जाएग कान तो यह क्या रही क्या कोई वस्दू का वेक समान है यानि वेक समाjakोप से परीवर्त हो रहा है ठैक है ठीक है अधर में भी क्या होगा तो हिसे बटे दो तो ऑप् Amis MARTIN साही और देगा पैटी कर रहा है तो अर्ध ब३रा करने की प्लसस्टा बिस्तापन उस्ताबन हो तो आप्शन नमबर यह सही हो जाएगा ओड़ोमीटर एक यंत्र है जो मापता है तो यह दूरी को मापता है तो आप्शन नमबर सी सही हो जाएगा कुशन नमज 107 वा था पहले विजली की चबद देखती है और उसके कुछ समय पचाद बादलों की गरजनी की द्वनी देती है इसके उपर उठने की हधिक्तम उचाई होगी तो वह आप की हो जाएगी यू यारी प्राइब में की वेक का स्क्वेर बटे डूजी यानि ओप्सन नमर डी हो जाएगा यू स्क्वेर अपन टूजी नेक्स्ट मान लीजी कोई लड़का है बारे मीटर प्रतिसेकंड की नियत चाई चल रही मेरी को जूले पास सवारी कर रहा है तो इससे ज्यांत होता है कि वो लड़का तो फो लड़का तो आप देखा होगा मेरी को राव्ड चुड़े होते हैं उसमें पास्टली गती करत ठो तो तॉरित भतिव के करता ऊजिए रहता ही के सकते टिक थो सबस से हो जाएग आपश्त चपर करी एक लंक आपको विडियोंद देख रोगा उसके नीचे तो बंची वाल तो आप वहां से देख लेए प्रत लिखने को देख लेए आप इस टाइप के पूछे गए थे क्योंकि मैं यहां पर कराऊंगो ना कुछ कोईसे तो सीधे सीधे डारक्ली हो जाएगे लेकर कुछ कोईसे ऐसे जो इसमें बार बार ऊपर नीचे करना पड़ता है और दिक्कत आती तो इसलिए वह अलग से किये गए तो वहां से देख लेए आप ठीक है और देख जाए तो कि तरी टब भी नहीं थे जो सामान गड़त होता है जो टैन तक लेवर का वही पूछा गया है कोश कोश रहा है जो अच्छे इस्तर के थेजन है तो इस पकार यह सचारीज कुशन हो जाते हैं टिक है मैं इस के सपेशल देख लिए मैं वीडियो को लेंक देरा हूं वहां से आप देख लेना टिक है इन ती सकुष्वन टिक अबग वीडियो देखने है लिए तो कुशन नम्मर 11 से स्टाट करेंगी देखिए कुशन है question है कि पिछले महीने सूरज ने 10,280 रुपे कमाए इस महीने में उसकी कमाई 10% बढ़ गई तो इस महीने उसने कितनी रासी कमाई देखिए इस से पहले महीने की बात करें तो उसके पास थे 10,280 रुपे ठीक है इस महीने उसने 10% और कमा लिये तो यारी 110 110 से हो गई ना क्योंकि उसको लावी तो हुआ है बस इससे इसको काट दो इससे इसको काट दो इन दोनों का जब आप गुणा करेंगे तो यह गुणा करने पहाँ जाएगा 10308 10308 यह अपसन नमबर भी अपना अंसर हो जाएगा अब चलते हैं कुशन नमबर एक से बारे की तरह केवल दो पुरुस या केवल तीन महिला एक काम को चार दिन में करते हैं ठीक है इस काम को एक महिला और एक पुरुस मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे तो देखिएग वो कह रहा है कि दो पुरुस या केवल तीन मेला हैं चार दिन में करते हैं अगर दो पुरुस को लेपन तो कितने दिन में करेंगे पुरुस मतलब मेल कर लेते हैं वो कर रहे हैं चार दिन में या आ रहा है इसका मतलब होता है कि कुणा करना है आपको बराबर प्लस में नह पर ठीक है यह total काम हो गया देगे चार से चार कट गया अब इसको अपन लेगे m upon f यहाँ यह तीन पहले से ही है इस दो को यहाँ ले आएंगे तो m है उसके सामने तीन आ गया f है उसके सामने दो आ गया इसका मतलब यह इनकी क्या आ गई एक दच्चत आंगेर्ण चमत आंगे अब हमको क्या रिकान टोटल काम तो यह भी से विगल सकते हैं आप इससेवी निकाल सकते हैं किसी से भी कर सकते तुम्ट हो ले रहा हूं यारी 24 का आपना टोटल काम आगया अब वो कह रहा है कि यद एक आदमी और एक और अरत करे तो ये काम कितने दिनों में पुरा होगा तो देखिए एक आदमी ये एप है इसके सामने कुछ नहीं है तो ये एक हो गए दोनों मिलके करें तो मतलब दोनों को प्लस करना है तो ये आपके पास फॉर्मूला होता है कि रासियों का योग ठीक है जो भी आपके पास रासियां है रासियों का योग बटे रासियों की संक्या ये आपके पास formula होता है अब देखिए उसने समांतर मात्य आपको पहले से दिया है 10 ठीक है ये रख लिया आपने यहापे रासियों का योग जो उसने दिया है उसका योग करना है आपको 6 प्लस 7 प्लस 9 प्लस X अब यह है कितनी एक दो तीन चार चार नीचे रिख दो यहापे इसमें बज़ गुणा कर देंगे इन दोनों को इन सब को जोड़ दो तो 6 और 7 हो गया 13 तेरे और 9 हो गया 22 तो यह हो गया 22 प्लस X और जब 4 से 10 को गुणा करेंगे तो यह आ जाएगा 40 तो मैं लग देता हूँ 22 प्लस X बरावर 40 ठीक है यहां से X की बैलू निकाल लेंगे तो 40 माइनस 22 करेंगे तो यह आ जाएगा 8 एक सी वैली कितनी आगी अपनी 8 तो वही पूछ रहा है वो कि X का मान क्या है तो अप्सन नम्मर B अपना अंसर हो जाएगा ठीक है Quesion No. 14 Quesion No. 14 क्या कह रहा है कि वह रासी क्या होगी जिस पर 3.5% व्याइदर से आठ वर्सों में मिस्तदम है वो 3,7 हो जाएगा आपको मिस्तदम निकालना है कि मिस्तदम क्या हो सुरी मिस्तदम दिया है तो आपको मुल दान निकालना है देखिए इस आपको पता है मिस्तेदन दिया है तो मिस्तेदन मैंसे घटा दें यह ब्याज आ जा जाएगा पीटीर वट्टे स्वाप को लिखना यह मतलब करेंगे पूरी बिदी से तो बहुत लंबा पड़ेगा लेकिन अपन करेंगे ऑप्सन चेक से ठीक है अपन ऑप्सन चेक करेंगे अप्सन अमेशा पीछे से चेक करने चाहिए तो फूर्त अप्सन पर चलते हैं मान लीजिए मैं आप ऐसे मान के चलता हूं कि अगर जो मूल्दन है अगर वो मूल्दन तेईस सो रुपे हो ठीक है इस पर देखिए पीटीर वट्टे स्वाप जानते होंगी ऐसा ही का फर्म चाहिए ने दो जीरो से दो जीरो काट दी इससे आप काट लो पांदो नी दस और पांस से ये साथ बार कटकशन दो से चार बार कटकर इनका गुड़ा किया तो ये 28 आज़ा जब 28 का आप 23 से गुड़ा करेंगे तो ये आ जाएगा लग व्ल्हा इकत्तीस सो चवालिस ये लाए राय 3140, आपको पता होगा 3144 है, वो हमारा उप्टन नहीं है, वो मिस्र तर आना चाहिए वो आना चाहिए 310 बहुत था, तो ये उप्टन नमर 4 तो गलत हो गया, अब चलते हैं उप्टन नमर C पर, यानि तीसरी नम्मर पर यह दी था अब ऑप्सन नम्मर सी पर चलेंगे तो देखिएगा माल लीजिए कि हमारा मुल्दन है वो 24 सो है ठीक है वही दिया है आट बर्स है तीन पॉइंट पाँच टाइम है और वो मैंने नीचे लिग दिया सुत्र से पीटे रवट्टे सो पॉइंट अटाया जीरो बढ़ाया मैंने दो जीरो से यहाँ पर भी दो जीरो गई वही द्वारा से काटेंगे पाँच से इसको काट दिया साथ बार इससे दो को काट दिया चार बार तो यहाँ पर साथ चोग अठाइस होगे तो यहाँ पर आपको 24 गुणा 28 करना है जब आप 24 गुणा 28 करे रहेगा अपना 3022 ठीक है तो 31 हम इसने दिया कि 3022 मिसने हो जाता है अगर मिसMitt從 इस मूलदन से 2400 से 30IS gotta 24 है कि उसका का मूलदन कितना होना चाहिए था चौबीस लुपए अप उल्टा कर रहे हुए सीता नमबर C ठीक है चलते हैं नेक्ष्ट कुश्टन की दरब कुश्टन नमबर एक सब पंद्रह देखिएगा कि एक आयत की लंबाई एक सब पचास सेम है और चोड़ा एक मीटर तो उसकी परमिती है परमिती आपको पतावगा परमिती कहते हैं अपर परदी को ठीक है अपर परमाप ठीक है ऐसे आप पता लगा सकते है इसका मतलब आपको उसका परमाप ग्याद करना है और आपको पता होगा परमाप का फॉर्मूला क्या होता है एक आयत के लिए देखिए उसने लंबाई दी है वो दी है डेड़ से और अगर चोड़ाई की बात की जाए मीटर और जो एक है वो मीटर है ठीक है यहाँ पर एक मीटर दिया है तो आपका आंसर किस में आ रहा है आंसर आ रहा है मीटर में तो सब को मीटर में ही चैंज कर लेंगे इसको चैंज कर लेंगे तो यह एक पॉंट पांच मीटर हो जाएगा और यह एक मीटर पहले से हैं तो आपको क लम्बाई अपर मैंने क्या रख दिया एक पॉइंट पांच प्लाइक जड़ा की जड़ा एक इन दोनों को जोड़ दिया तो यह आगया 2 गुड़ा 2.5 जब इनका आपस में अपन गुड़ा करेंगे 2.5 का दंगा तो यह आजएगा पांच मीटर ने, option number C अपना answer हो जाएगा पांच मीटर अपना answer आ रहा है कुछ नहीं करना है, आपको पता होना चाहिए परमिती कहते हैं, उसकोई परदी कहते हैं उसी कोई परमाप कहते हैं, एक आयत का परमाप होता है, दो गुणा लंबाई प्रस चोड़ाई उसने लंबाई दिया है, बस उसको मीटर में चेंज कर लिया है, यहां चोड़ाई उसने देई रखिये बस मैंने फॉर्मूला लगा है, मार रखा है कुछ भी नहीं किया है, ठीक है तो चलते है उसको रखिये, उसने कहा है कि संख्याओं का अनपात है, वो 4 अनपात 5 है, माल लीजिए अपन तो मैत के हैं, तो सारव अनपात माल सकते हैं ना, तो सारव अनपात माल लीजिए, एक्स है ठीक है, तो संख्या क्या हो जाएंगी, 4 एक्स, दूसरी यह जाएगी 5X, वो कह रहा है कि उसका LCM दे रखा है, अब देखिए उसने LCM दे रखा है, अब आप अपने मन से LCM निकाल लीजिए, तो कैसे निकाल लेगे LCM, तो इसी पेकार से तो निकालते हैं, तो पहले 4, तो यहां किया बचा X, यहां पर 5X बचा, फिर 5 का दे देंग तो इन दोनों का तीनों का गुणा करेंगे, तो यह जाएगे 4 गुणा 5 गुणा X, यानि मतलब 20X, वही उसने दिया है, हमारे अनुसार आ रहा है LCM 20X, लेकिन उसने दिया है 60, तो X का मन कितना आ गया, यहां से X का मन आ गया, 3, देखिए, X का मन 3 आते ही, आपको पता चल गया, कि संख्या क्या होगी, तो संख्या होगी, देखिए, यह संख्या है, 4X और 5X, यानि 4X मतलब होगा, 4 गुणा 3 यानि 12, और 5X मतलब 5 गुणा 3, यानि 15, हमारे यह दो संख्या होगी, अब वो हमको HCF पूछ रहा है, सिंपल है, आपको पता होगा HCF कैसे निकालते है इस प्रकार से निकालते हैं, जब तक नीचे एक नहीं आ जाता है, जब तक करते रहते हैं, तो मैं डारेक्ट लिख देता हूँ, 12 को क्या लिख सकते हैं, अपन, 2, गुणा 2, ठीक है, पंद्रे को क्या लिख सकते हैं, अपन देखिएगा, 15 को अपन लिख सकते हैं, 3, गु B में. तो B अपना अंसर हो जाएगा. कुछ नहीं किया है? सिर्प अनपात में संख्या दे रहे हैं. मैंने सारव अनपात अपने मन से माल लिया है. दोनों संख्या लिख दिए हैं. मैंने उनका LCM निकाल लिया है. हमारे अनुसार 20X आया है LCM उसके अनुसार 60 है बس आपस में दोनों को ब्राबर कर दिया संख्याह मिल गही हमको بस उन्ही संख्याओं से दोनों संख्या निकाल लिए संक्या से हमने क्या किया HCF निकाल लिए जैसे अपनं करते हैं उसी तरीके से किया है मैंने कोई भी तरीका ज्यादा बड़ा नहीं लगाया है चलते हैं नेक्स्ट विश्चन की तरफ कुश्चन नमबर 177 देखिएगा ध्यान से देखिएगा 4536 की रासी चार पुरुसों में पांच महला में और दो लड़कों में बांटी जाती है फीमेल कितनी है तो फीमेल है अपनी पांच और बॉइस कितनी है तो बॉइस है अपनी दो अब वो कह रहा है कि लड़कों हिस्सों का अनपात देखिए हिस्से अब जिनको जो पैसे उनको मिली है उनका हिस्से का अनपात क्या है अनपात उसने दे रखा है साथ चार और दो देखिएगा ये चार है इनको किसन बात में मिला है साथ में ये फीमेल है वो पांच है तो इनको किसन बात में मिला है हिस्सा चार में और जो बोईज है जो लड़के हैं उनको अनपात में किस में मिला है तो इनका अपस में क्या कर लेंगे गुणा जब इनका अपस में गुणा कर लेंगे तो वो क्या आ जाएगा हमारा वो आ जाएगा हमारे टोटल रुपे ठीक है इनका अपस में गुणा कर लेंगे तो इसका किया तो 28 आ गया ठीक है इसका करेंगे तो यह 20 आ गया और इसका करेंगे तो 6 आ गया इन सब को total कर देंगे तो यह आ जाएगा चववन अब हम उसने 54 कह रखा है कि यह हमारा अनुसार आया है जो total value है जो उनको पैसे मिले है वो हमारे अनुसार कितने आया है चववन लेकिन यह वास सही तो नहीं है न क्योंकि यह तो अनपात दे रखा है वन पात में ही हमने इनको आपस में गुणा करके और इसको total value निकाल लिए पैस होगे लेकिन उसने कितना दे रखा है उसने दे रखा है 4536 इसी कामान दे रखा है तो एक कामान कितना आ जाएगा 4536 वट्थे चववन ठीक है इसको काटेंगे अपन चववन से इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा लगबग लगबग एक से 68 ठीक है एक से 68 अब वो क्या कह रहा है देखिएगा ये एक कामान एक से 66 है ठीक है लेकिन वो हमसे क्या कह रहा है वो कह रहा है कि एक महला का हिस्सा क्या है देखिएगा एक महला अकेरी महला की बात की जाए तो महला का हिस्सा क्या होगा सुरी इसका मान आएगा इसको जब इससे काटेंगे तो यह आजाएगा नवासी ठीके यह नवासी एक का है ठीके किसका है एक अनपात का है लेकिन हम से वो पूछ रहा है कि महलाओं की बात तो देखिए महलाओं कितनी है आपको ये देखना पड़ेगा अगर वो महला का अनपात पूछ रहा है एक महला का इस्सा क्या होगा लेकिन हमारे पास महलाओं कितनी है पांच महलाओं लेकिन उनका अनपात क्या है देखिए लिए से कानपाद चाहिए यह एक के से अगर सभी लोग मिलकर काम करते हों तो यह कुल் तो गुणा और इससे को चार से गुणा कर देंगे तो यह आ जाएगा तीन सो चत्ती सरी अप्सन नंबर डीस का अंसर हो जाएगा ठीक है चलते हैं नेक्स्ट कुश्चन की तरफ कुश्चन नंबर एक से अठारे की बात करें तो देखिएगा प्रणव के बार्सिक बेतन का 25% सुर्या के बार्सिक बेतन के 80% के समान है सुर्या का मासिक बेतन धीरू के मासिक बेतन का 40% है धीरू का मासिक बेतन 6 लाक है तो प्रणव का मासिक बेतन क्या होगा तो देखिएगा उसने जो दे रख खाय प्रणव का मासिक बेतन है उसका 25% अगर निकाला जाए灵ार्सिक आगा तो महासिक में अपन कनवर्ट कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और बार सिक से करें तो उससे भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं जलो ठीक है बना रहें देटे इसका करते हैं पचीस परसेंट ठीक है तो यह किसके बराबर है जो सूर्या है उसके 80% के बराबर है ठीक है इससे इसको काट दिया ठीक है इसको स्वरी अपन नीचे से भी काट सकते हैं इन सबको तो पी अपन ऐसा आगया अपना 80 बटे 25 जब इनको आपस में काटेंगे तो यह आजएगा 16 बटे 5 ठीक है यह यहां तक कर लिया आंगे उसने कह रखा है कि सूर्या का मासिक बेतन है वो दिरू के मासिक बेतन का 40% है ठीक है जो सूर्या का मासिक बेतन है वो दिरू का जो मासिक बेतन है उसका कितना है 40 बटे सो है देखिएगा हमने यह निकाला है वो निकाला है वारसिक लेकिन यह क्या है यह हमने निकाला है वो है मासिक तो यहां से वारसिक के लिए देखिए वारसिक के लिए अपन क्या करेंगे यहां भी बारेका उड़ा कर देंगे यहां भी बारेका उड़ा कर देंगे तेकर उससे कोई फाइदा नहीं होगा यहां पसमें कट जाएंगे क्योंकि यह अनपात है ठीक है तो यहां से S अपॉन D मैं D को नीचे ले आया तो 4 बटे 10 इसको काड लेंगे तो यह दो बटे 5 यानि इनका अरपात आ गया वो आ गया दो बटे 5 या फिर दो अरपात 5 देखिएगा अब देखो यहां पर P upon S यहां पर मैं लिख देता हूँ P upon S ठीक है और देखिए सब सुन में टाके रेंख देता हूँ S upon D यहां पर आजाएगा 2 बटे 5 यहां पर देखिएगा आप जो S है वो कितना है 5 है यहां पर P कितना है 16 यहां पर S है वो 2 है लेकर D कितना है 5 है तो हमको क्या करना पड़ेगा S को करना पड़ेगा बराबर ठीक है या तो S को कर लो या P को कर लो मतलब एक ऐसी चीज़ को बराबर करना है जो को अनपात को बराबर बना दे जैसे या पर हम इसे एक और तरीके से भी कर सकते है जैसे कि माल लीजिए हमको क्या दे रखा है S upon D है वो 2 बटे 5 है यहां से आंगे हमको दे रखा है कि जो दीरू है का वार्सिक बेतन है वो 6,00,00 है देखिए दीरू का वार्सिक बेतन कितना है 6,00,00 है तो यह हम यहां से लिख सकते हैं इसका बज़ गणा करके यहां पर D ठीक है तो यहां पर हम क्या कर देंगे 6,00,00, लिख देंगे यह 6,00, लिख दिया यह S का मान क्या है यह रहा S का मान क्या है 2,00, 5, गणाच यहां से हम निकाल सकते हैं देखिएगा P का मान है हो 2,00, 5, गणाच यह 16,00, 5 ठीक है यह 16,00, 5 कहा से आया मैंने आपको बताया भी यह आया है यहां से ठीक है 16,00, 5 आ गया लेकिन थोड़ा सा अपनको और दिमाग लगाना है यह जो हम निकाल रहे हैं अभी तक हमने जो भी निकालना है वो वार्सिक है लेकिन यहां पर हमने निकाला था वो मासिक था ठीक है इस मासिक को हम वार्सिक बनाने के लिए इसमें एक वट्टे बारह का भाग दे देंगे ठीक है जब इन सब को हम काटेंगे तो यह आ जाएगा अपना लगवा ठीक है वो नीचे इस 5 का गुड़ा करेंगे तो 25 आजाएगा इससे इसको काटेंगे जब हम तो यह हमारा टोटल निकर के आ जाएगा 64000 ठीक है जो कि option number D दे रखा है तो जो प्रणव का बेतन है मासिक बेतन है वो कितना है वो है 64000 ठीक है तो option number D अपना answer हो जाएगा चलते हैं अगले question की तरफ question number 119 से देखिएगा निवन वैसे किस संक्या को 99 से पूर्ण रूप से विवायत किया जा सकता है देखिए 99 से पूर्ण विवायत करना है तो 99 को आप किस प्रकार से लिख सकते हैं इसको आपने लिख सकते हैं 9 गुणा 11 9 का आपको रूल पता होगा जब संक्याओं का योग वो 9 से विवायत हो जाए तो वो संक्या 9 से वैयत होती है और 11 का रूल होता है या तो आप ऐसा करो जो भी संक्या है उसके समिस्तान के जो भी अंक है उनका योग करके जो बिसमिस्तान के अंक है उनको अगर माइनस कर देंगे तो बरावर में 0 आना चाहिए या फिर 11 आना चाहिए अगर ऐसा कोई संक्या आती है तो ग्यारे से भी पूर्ण व्यायत होती है जैसे मैं आपको करके बताता हूँ देखिएगा संक्या दे रखिए देखिएगा option पहले से ही अपन करते हैं एक एक चार तीन चार पाँच ठीक है हमको देखना है अखिए यह तेन से भाइफ है या नहीं है नो ग्णा ग्यारproduct है निन यारव है तो जो नो से भाइफ हूँ ऒई तीन का नहीम होता है ठीक है उसमें कोई अंतर नहीं होता है तो देखिएगा अपन इसको देखते हैं तो एक और एक दो दो और चार छर शे से विवायत होता है इसलिए संक्या नो से तो विवायत है अब हमको देखना है कि यह ग्यारे से पूर्टा विवायत है कि नहीं तो मैंने आपको बताया था सम संक्या के इस्तानों के योग है वो बिसम संक्या के जो भी नम्मर है संक्या है उसको माइनस कर देंगे तो देखिए का ये दोनों बिसम हो गई ये दोनों बिसम हो गई सम कौन सी हो गई ये इसके साथ सम हो गई इसके साथ सम हो गई तो एक प्लस चार प्लस 4 मैंसे हम माइनस कर देंगे एक प्लस तीन प्लस 5 को देखिएगा ये टोटल आ रहा है 9 और ये भी टोटल आ रहा है 9 मैंसे 9 को माइनस करें तो 0 आ गया तो मैंने आपको बतायता है या तो 0 आना चाहिए या फिर 11 आना चाहिए या फिर 11 का थेत्व त्म सटी अ सिसे दखेगा सदीक का लोसो टीण गुडा नोसो टीन प्लस नोन 30 गुडा एक फिर रानवर प्लस 97 गुंस गुडा citizenN कूसिन करना क下次 नंई सिर्पन आपको फॉर्मुलाा आई आपको इस देखिएगा उसमें दे रहा है 903 गुणा 903 सोरी प्लस है यह सोरी यहां गुणाई है यह यहां पर प्लस है ठीक एए 194 नो सो तीन गुणा 194 प्लस 97 अगर आपको द्यां से देख रहे हूँ तो इसको यह मान सकते हैं तो इसको यह A मान सकती है ठीक है इसको A मान लो आप ठीक है इसको B मान लो तोनों को B मान लो ठीक है आपको थुड़ा सा दिमाग लगाना है एक से 1994 में कबा सकता है जब 1749 में आ सकता है इसका मतलब यह है कि यहां पे हमको Two B दे रखा है और आपको अगर नहीं पता हो तो मैं आपको बदात हूँ A plus B का जो formula होता है वो यही होता है A square plus 2 AB plus B square वही दे रखा है देखिए इसकी जगे पर आप A square लिख सकते हैं इसकी जगे पर आप B square लिख सकते हैं ठीक है तो यह formula बनके यह आ रहा है इसका मतलब इसको उपन को इस format में लिखना है तो कैसे लिख सकते हैं 903 प्लस संतानब जब इन दोनों को आप जोड़ देंगे तो यह आ जाएगा एक अजर और उसी का आपको square करना है और यही आगया option number C ठीक है सिर्फ आपको formula याद होना चाहिए यह वाला अगर यह नहीं होगा तो करने में दिक्कत होगी चलते हैं अगले question की तरफ question number एक से की से देखिएगा कि एक समांतर सेणी के 40 पदों का यह जिसका प्रथम पद 2 है तदा सारवंता 4 है होगा ठीक है कुछ नहीं करना है आपको दे रखा है पद कितने हैं 40 योग निकालना है आपको 40 पदों का जिसमें आपको प्रथम पद यानि ए दे रखा है 2 सारवंता याँ डी दे रखा है उसने 4 आप पर यह formula आना चाहिए योग निकालने का S बरावर होता है N वट्टे 2 2A प्लस N माइनस 1 इंटू D आपको formula आएगा जबी कुछ से नोप आएगा तो 40 वट्टे 2 2 गुणा 2 प्लस N की जगए पर 40 लगना है तो 40 माइनस 1 गुणा D की जगए पर 4 सिर्फ इसको स्वालो करना है इससे इसको काटेंगे तो 20 इस दोनों का गुणा करेंगे तो 4 प्लस यह 49 आ गया यह 49 उसे आपको 4 का गुणा करना है ठीक है यह 20 आ गया ठीक है यह गुणा लगा दिया मैने इस ब्रैकेट को होलते हैं देखिए इन दोनों का total करेंगे तो यह होजाएगा 1 से 56 ठीक है है तो इसलिए इसका अंसर अप्शन नम्मर यह हो जाएगा पद कितने है चालीस है प्रतंपद है दो सारवंतर है चार और यह आपको फॉर्मूल आना चाहिए सिर्फ उसके बाद तो केलोग लेसन है चलते हैं एकले कुश्यन पर कुश्यन नम्मर देखिएगा एक से 22 कह रहा उसे कुल लाव यहानी आपको बताना है तो देखिएगे सबसे पहले उसको जो रुपई है उस पर 8% का नुक्सान हुआ है तो मा यह आपको दे रखे है 54 रुपई 8% का नुक्सान हो गया तो यह हो गया अब उसके पास जो पैसे बचे हैं 4,000 का कितना बचा है उसके बावन परसेंट अब वो कह रहा है कि यह जो पैसे हैं उससे उसने 12 से बाइक ली और उस बाइक पे उसको क्या हो गया 10% का लाव तो इस पूरी धनरासी पे उसको 10% का लाव हो गया कुछ नहीं करना है सिर्फ इसको स्वालू करना है आप कहां सरा आ जाएगा इससे इसको काट देते हैं एक दो तीन ये तीन जीरो है तो इनसे इसको काट देते हैं ठीक है अब करते हैं अपने मल्टिप्लाई तो 54 गुणा बानवे चबवन गुणा बानवे करेंगे तो देखें ये हो जाएगा आठ जीरो एक गुणा चे आठ चार आठ चे नो चार इससे गुणा करना है अपन को ग्यार हैगा तो सिंपल है यही संक्या सिर्फ दो बाल लिख देनी है चार नो चे आठ गुणा आठ चे नो चार इस सब को आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा अपना चाववन हजार चे सो अड़ तालिस ठीक है हमारे पास ये क्या आगया ये लाश्ट में आगया उसके पास जब उसको चाववन हजार को आप घठा दिए तो ये हाजाएगा छे सो अड़ तालिस रुपए यानि उसको कितने का लाव गवगा छे सो अड़ तालिस रुपए का लाव गवगगा जो कि अपना option number d दे रखा है इसलिए अपना answer रहेगा option number d चलते हैं next question की तरफ और question है एक से 23, question एक से 23 क्या कहा रहा है, देखिएगा, कि 26%, sorry, 520 का 26% माइनस 250 का 40% बरावर है, question mark माइनस 84, कुछ नहीं करना है, सिरफ आपको तरीका पता होना चाहिए, कि कैसे solve करते हैं, question क्या है, देखिएगा, 520 है, ठीक है, उसका क्या है, 26%, आपको लिखना आना चाहिए, सबसे पहले किस तरीके से इसको लिख सकते हैं, लिखते हैं, 40 वटे, सो, यहां आप X मान लीजिए, माइनस 84, सिरफ आपको solve करना है, इसे, कुछ नहीं करना है, सिरफ solve करना है, लाग नहीं लगाना, देखिएगा, सबसे पहले अपन क्या करते हैं, इसको काट लेते हैं, यह 13, यह 50, इसको काट आएंगे, तो यह 23 और यह 50, आपको दिखरा होगा, इन दोनों में से, अगर common लिया जाए, तो एक वटे 50, दोनों में से common लिया जा सकता है, ठीक है, एक वटे 50 को इसमें direct गुणा कर देंगे, बज गुणा, ठीक है, मैं आपको लिख देता हूँ एक वार, पांसो बीस, सम्में से common लिया, मैंने एक वटे 50, गुणा 13, माइनस 250, गुणा 23, बराबर X माइनस 84, यह वटे 50 है, मैंने इसको इदर गुणा कर दिया, ठीक है, तो यह 50 हो गया, ठीक है, सिर्प गुणा हो गया, इन दोनों का जब मैं मल्टिप्लाई करूंगा, तो देख इस यह आजाएगा, 5750, ठीक है, पचास का इस से गुणा किया, तो 50 X माइनस 84, गुणा 50 करूंगा मैं, तो यह आजाएगा, ब्याली सो, ठीक है, अब हमको क्या करना है, इस में से इसको गठाना है, और फिर इसको इदर लाना है, तो जब इस में से इसको गठाएंगे, तो यहां से हमको एक्स का मान निकालना है इन दोनों को जोड़ देंगे इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहां जाएगा पांच एर दो सो दस यहां से हमकर कर सकते हैं x का मान निकास सकती है इसको इसके नीचे लाल देंगे 50 को और जब 50 का इसमें भाग देंगे तो देखिएगा बामन बामन एक से 10 देखिएगा पचास एक बार गया पचास दो नहीं जारा एक जीरो चार दो सो दस पॉइंट जीरो दो एक से चार आएगा x का मान आगया यहां भी एक से चार पॉइंट दो ठीक है और वही हमसे पूच रहा था कि x का मान कितना है आपको सिर्फ कैलगुलेशन करनी है कुछ भी नहीं करना है ठीक है चलते हैं अगले कुश्चन की तरफ कुश्चन नमर है एक से चोवीस देखिएगा कुश्चन एक से चोवीस कह रहा है कि दो वर्ष पूर्वे एक सेहर की जनसंग्या है वह 45 अजर्द थी पहले वर्ष में वह 12% बढ़ी और दूसरे वर्ष में 15% गटी दो वर्ष के अंट में सेहर की जनसंग्या क्या थी देखिएगा ये 45 हज्जाज जनसंग क्या है पहले वर्स अगर आप देखी जाए तो 12% बड़ी यानि एक से बारे हो गया और दूसरे वर्स की बात की जाए तो 15% गटी 15% गटी यानि 85 हो गई सिर्फ आपको स्वालो करना है कुछ भी नहीं करना है इन जीरो से इन जीरो को काड़ दो इससे इसको काड़ दो ये 85 शत्रे ये दो सुरी पहाँ पांच दूनी दस ये इससे इसको काड़ दो ये अपना आ जाएगा टोटल मिलाके 42,840 जो का अपना बी अप्सन दे रखा है तो अप्सन नमबर 20 का अंसर हो जाएगा ठीक है चलते हैं अगले कुछन की तरफ कुछन नमबर 125 कह रहा है कि एक सम चत्रवज के विकण 24 सेमी है और 10 सेमी है इसकी बुझा आपको पता होगा एक सम चत्रवज क्या होता है एक सम चत्रवज होता है जिसकी चारो बुझाएं कैसी हो आपस में बराबर हो ठीक है मान लीजए एक सम चत्रवज है इसकी जो चारह मुझायें हैं, वो आपस में कैसी है? बरावन है अब वो बिकर्ण के मान दे रखे हैं, उसने दो बिकर्णों के मान दे दी हैं आपको देखिएगा, एक बिकर्ण है, वो 24 सेमी का है, यह यहां से यहां तक है 24 का है, ठीक है और ये बाला है पूरा, ये बाला वो देर का उसने 10 सें मिक है जानि ये पूरा है वो 10 सें मिका देर आपको पता होगा सम चतृर्बो जहें वो इस बिंदू पर 90 डिग्री पे तो कट करते हैं और आपस मैं समध वायेत करते हैं तो आपको पता होगा जब यह 10 कीय профूरीय तो यह किटने की हो जाएगी 5 की और यह 24 कीये तो यह कितनी हो जाएगी बार्य की क्योंकि यह 90 का कर रहे है हिसका मतलब यह के यह कि यहThese संकोंड त्रभजका बनना है इसके लिए आधर हो गया यह इसके लिए क्या हो गई है उच्कही हो गई यानी लंब हो गया तो यह क्या हो गया पॉंधता गोरे सिलगा देंगे तो पाँच़ का इस्क币प बात्रय का इस्क币 हे उच्वारएक अपिसेन नंबर अप्ट्शन नंबर यूजाग सिरब आपको लोजिक पता होना चाहिए उसके अलावा इस question में कुछ नहीं था question number 126 देखिएगा question number 126 है कि एक चतरूज के तीन कोणों के बीच किरमसा एक अनपात शे अनपात दू है ठीक है कोणों में जो अनपात है वो इस प्रकार है चोटे कोण का मान है वो 45 दे रखा है उसने 45 डिगरी चतरूज के सबसे बड़े हो सबसे छोटे कोण के पीच का अंतर देखना है आपको जो सबसे बड़ा कोणा आएगा हो सबसे छोटा कोणा आएगा आपको हुद पता होगा कि यह चत्रबज होता है उसके सभी कोनों का मान होता है 360 यह अनपात दे रखा है तो सारवन पात अपनी मर्जी से x माल लीजिए और इनसे आपस में बुढ़ा कर दीजिए तो इसका मान आ जाएगा x प्लस इसका मान आ जाएगा 6x प्लस इसका मान आ जाएगा 2x अगर इसमें 45 डिगरी जोड देते हैं और 360 के बरावर रख देते हैं तो यह चत्रबजी के सभी अंता कोनों का यह होगा है वो 360 होता है यहां से अपन x की value निकाल लेंगे तो यह आ गया 9x प्लस 45 बरावर 360 यहां इसको इधर ले जाएगे तो 9x बरावर 360 मानस 45 360 में से जब अपन 45 को गठाएगे तो यह आ जाएगा 315 इसमें 9x है तो इसमें 9 का दे देंगे भाग इससे इसको काटेंगे तो 937 और 9,545 यह आ गया 35 यह यहां एकस का माना आ गया अपना 35 तो देखिएगा इसका मतलब यह समी कोन है उनको समी को निकाल सकते हैं यह कोन है वो कितने का हो गया 35 का यह कितने का हो गया इससे 35 को गठाएगे चैसे जब 35 को गड़ा करें तो ये 210 हो जाएगा और इससे गड़ा करें तो ये 72 हो जाएगा और एक है वो 45 दिगरी दिया है तो देखिए सबसे चोटा कौन कौन सा है 35 है सबसे बड़ा कौन कौन सा है 210 है तो जब हम 210 में से अगर 35 गठा देंगे तो वो कितना आ जाएगा वो सबसे छोटे गोंड का हमको अंतर ज्यांत करना है ठीक है सिंपल कुश्चन है कुश्च नहीं है अगले कुश्चन की तरफ चलेंगे देखिएगा कुश्चन नमर एक से 27 कुश्चन नमर एक से 27 है कि एक संक्या का 32% 26 के वरक से 358 कम है उस संक्या के 23% के 3 वरक चार का मूल कितना होगा माल लीजिए कि वो जो कह रहा है वो संक्या है वो एक से उसका 33% याई 33% वरक सो है वो क्या है 26 के वरक से कितना कम है 388 आप पे अगर ये क्येस्चन बनानी आ गई फिर तो सिर्फ स्वाल्व करना है कुछ भी नहीं है यहां से ठीक है इसका जब ब्रेंग करेंगे तो आपको पता होगा 646 होता है इसमें से आपको 358 को गठाना है तो यह आ जाएगा 308 ठीक है यह हमारा चल रहा है 100 गणा 538 100 ठीक है यहाँ पर बज़ गणा कर देंगे तो 308 गणा 100 बट्टे ठीक है बज़ गणा करके 35 से जब हम इसे काटेंगे देखिएगा तो यह कट जाएगा 6 वार ठीक है इससे गणा करें तो यह 600 आजाएगा अभी और आंसर नहीं आए अभी वो हमसे और आगे क्या कह रहा है अभी वो हमसे कह रहा है कि 3 वटा 4 का मूल कितना है यानि उस संक्या के 23% के 3 वटा इस संक्या का 23% का 3 वटा 4 यानि 600 का 23% का भी क्या 3 वटा 4 यह सौलो करना है आपको ठीक है 2 0 से 2 0 कट जाएगी ठीक है यहाँ से 2 तो यहां से 3, 3 का 3 से गुड़ा किया, तो 9 का जब 23 से कड़ेंगे गुड़ा, ठीक है, उसमें दे देंगे 2 का बाद, तो यह आ जाएगा अपना एक से 3.5, जो कि option number D दे रखका है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको स्वालों करना था, उसने जो पहले equation बोली है, उसको लिखना है, द्वारा से ही जो अपना माना आ गया है, उसका अपनको 23% का 3 वटेचार निखालना है, जो कि एक से 3.5 आ जाएगा, option number D, अगला question, question number 68 से देखिएगा, कि root 16 की power 3 प्लस, root 256 की power 5, भागिन्त, 64 का square है, और उसके बाद, 4 के उपर आपको बतानी है, कि कितनी घात लगेगी, मतलब कुछ नहीं करना है, सिर्ब आपको solve करना है, आपको solve करना आना चाहिए, तो देखिएगा, इसको आप ऐसे solve करेंगे, सबसे पहले आप देखेंगे, कि अगर 4 गुना 4 लिखा जाए, चार गुणा अगर चार लिखा जाए तो उसको हम क्या लिख सकते हैं उसको लिखेंगे सोले वो सोले को क्या लिख सकते हैं चार का इसको है इसी प्रकार हम चार गुणा चार गुणा चार तीन वार कर दे तो वो होता है चोंसट और जिसको हम लिख सकते हैं सीधी बात है, कि यहां पर 64 है, वहां पर हम क्या लिख सकते है, 4 की पावर, 3, ठीक है, तो देखिएगा, 4 की पावर, देखिए, यानि, 16 को अपन क्या लिख सकते है, रूड 16 को अपन क्या लिख सकते है, उसको लिख सकते हैं, 4 की पावर, 2, ठीक है इस पर root पहले से ही लग रहा है तो root से ये 2 कट जाएगी आपको पता होगा तो यहां क्या बचा? 4 इसकी power कितनी है? 3 इसी प्रकार से यहां क्या लेख सकते हैं? अपन 4 की power 2 और इसकी power कितनी है? 5 और नीचे क्या लेखेंगे हैं? 4 की power 3 जिसकी power कितनी है? 2 शिर्फ ये term आपको solve करनी है इसके लाबा कुछ भी नहीं करना देखिएगा 4 की power 3 गुणा इन दोनों का आपस में गुणा कर देंगे 4 की power 10 हो जाएगा और यहां इन दोनों का आपस में गुणा कर देंगे तो 4 की power 6 हो जाएगा इन दोनों का जब आदार समान हो तो गाते जुड़ जाती है तो 4 की power 13 हो जाएगा ठीक है? और नीचे 4 की power 6 पहले सी है जब यह उपर जाएगा तो 13 में से 6 माइनस हो जाएगा यानि 4 की power आजाएगा आप वो आजाएगा 7 वही वो कह रहा है कि 4 की power अगर x है सामने तो इस x का माण कितना होगा? तो इस x का माण हो जाएगा 7 सिंपल है सिर्फ आपको यह चीज़ें आनी चाहिए अगर यह चीज़ें नहीं आती हैं तो कुश्चन करने में थोड़ा टाइब लग सकता है उसके लावा कुश्च नहीं है सिर्फ आपको यह चीज़ें आनी चाहिए और इस प्रकार से थोड़ा लगना भी मेने इस करके आना चाहिए उससे आपके सभी कुश्चन आराम से solve हो जाएगे चलते हैं अगले कुश्चन की तरफ कुश्चन नम्मर 17 देखिए कुछ नहीं है सिर्फ फॉर्मूला है अगर आपको याद हो देखिएगा ध्यान से देगी है यह A प्लस B का स्कार बन रहा है यह A माइनस B का स्कार बन रहा है ठीक है और नीचे बन रहा है अपना A इंटू B अगर आपको यह डारेक्ट फॉर्मूला याद है कि इस फॉर्मूला का स्वालूशन क्या होता है तो इसका आता है चार अगर आपको नहीं पता है तो स्वालूब करके देखिए इसका खोलते कैसे देखिए A प्लस B के ओल स्कार को a square plus b square plus 2ab minus इसको कैसे कोलेंगे a square bracket लगा दो a square minus b square plus b square minus 2ab ठीक है यहां से a b नीचे लिख देंगे ठीक है a square plus b square plus 2ab minus है minus चिन आने से सभी के चिन चेंज हो जाएंगे तो यह होगया minus का यह भी होगया minus का और यह हो जाएंगा plus का ठीक है उसके नीचे यह लिख देंगे तो यह minus का है यह plus का है तो यह आपस में कट गया यह plus का है यह minus का है तो यह भी आपस में कट गया यह दोनों प्लस के हैं तो यह आपस में जुड़ जाएंगे और यह कितनी हो जाएंगे 4 AB नीचे AB पहले से ही है तो AB से AB कट गया तो यह आजाएंगा 4 मैंने आपको बताया था इसका अंसर डारेक्ट 4 आता है अगर आपको पता होता तो जल्दी आंसर आ सकता था चलते हैं next question की तरफ देखिएगा अब चलते हैं question number 130 की तरफ तो question 130 कह रहा है कि गोपी तता अजय की बरतमान आयू का अनपात है वो 294 है ठीक है जो उनकी आयू है उनका अनपात है वो 294 है ठीक है उसके बाद कह रहा है वो तता आयू का योग है वो 60 है और 20 वर्स बाद उनकी आयू का अनपात क्या होगा ठीक है 20 वर्स बाद ठीक है 20 वर्स बाद पूछ रहा है वो दोनों का टोटल बता रहा है 60 तो देखिएगा गोपी लिग लिए ठीक है, और नीचे मैंने लिग लिया, आजय को, ठीक है, ये दो अनपा चार दिया है, इसको हमें एक अनपा दो भी लिख सकते हैं, इन दोनों के आयू का जो योग है वो तीन है, वो कितना दे रखा है, 60, हमारे अनुसाह 3 है, उसके अनुसाह 60 दे रखा है, तो एक कामान कितना आ जाएगा, 20, ठीक है, तो इसका मतलब है, इन दोनों से जब इस संक्या को गुणा कर देंगे, तो वो इनकी इसं में जोड़ तो B से इस में जोड़ तो यह हो जाएगा 60 और यह हो जाएगा 100 अब वो कैह रहा है ढुदक दूनों कि आयू का अनपाथ मुच रहा है तोsud जी अनपाथ एंकर करें तो यह हो जाएगा 60 अनपाथ 100 ठीक है 60 अनपात 100 0 से 0 या जाएगा 6 से इसको काटेंगे तो यानि 2 से काटेंगे तो 3 अनपात 5 यानि 20 वर्स बाद उनकी जो आयू का अनपात होगा वो होगा 3 अनपात 5 यानि option number C अपना अंसर हो जाएगा चलते हैं अगले question की तरफ question number 31 को देखते हैं देखिएगा question number 31 question number कह रहा है देखिएगा question number 31 question कह रहा है कि 2 और 4 का तरफिया अनपात है 2 और 4 का अपन को तरफिया अनपात निकालना है कि तरफिया अनपात क्या होगा 2 और 4 का तो देखिएगा 2 और 4 का हमको तिरती अनपात निकाल ला है तो तिरती अनपात देखी निकाल रहेंगे तो किसी प्रकार से निकाल रहेंगे दो अनपात चार अनपात चार अनपात X इन दोनों का गुणा कर देंगे और इन दोनों का आपस में गुणा कर देंगे तो यह आजाएगा दो गणा X वरावर चार गणा 4 X का मान निकाल लेंगे इसलिए 4 नीचे पहुन जाएगा और यहाँ दो का लग जाएगा भाग तो यह आजाएगा 8 यानि X का मान आगए अपना 8 ठीक है यह हो गए इसका तरती अनुपाती Option No. B चलते हैं अगले कुशन की तरह Question No. 32 से देखिएगा एक Observer एक बिल्डिंग से 72 मीटर दूरी पर खड़ा है वही से बिल्डिंग से उस पर लगे प्लैग स्टाप को उपरी तदा नीचे के सिरे का 19 कोड क्रमसा 60 और 45 है तो फ्लैग स्टाप की लम्माई पूँच रहा है आपको फ्लैग स्टाप की लम्माई पूँच रहा है तो देखिएगा इसका चित्र कुछ इस प्रकार होगा यह जो कोड है वो होगा 45 का और यह बड़ा कोड है वो 60 का होगा ठीक है यह प्लैग स्टाप है यहां से इसकी लंबाई है तो इसकी लंबाई को पूंच रहा है तो इसको हम X माल लेते हैं यह उसने दे रखा है A, B, C इसको D माल लेते हैं तो B, C की जो लंबाई है वो उसने 72 मीटर दे रखिए तो कुछ नहीं सबसे पहले आपको तरबज D, B, C को देखना है और इसमें पाइतागुरस लगानी है देखिए L, A, L अपॉन K, K आप जानते तो होंगे sin cost 10 तो यह 10 हो गया ठीक है 10 क्या है लंब बटे आधार तो लंब क्या है यह वाला लेकिन हमने क्या लिया है D, B, C यह तरब यह वाला लिया है जिसमें 45 डिग्री का कोड़ बन रहा है तो इसको करेंगे तो 10 45 बराबर लंब क्या है इसमें यह वाले इसको बई माल लेते हैं तो D, B है इसमें D, B, B, B है ठीक है और B, C क्या है आधार है तो यह बहत्तर आपको बता होगा 10 45 का मान एक होता है इसलिए आपको पता चल गया कि यह यहां पे बहत्तर है ठीक है 72 अब देखिए द्वारा से अपन क्या करेंगे अब द्वारा से हमा ज़ो बड़ा त्रवज है त्रवज A, B, C में पाइतागूरस लगाएंगे देखिए गब sorry तरबश का फॉर्मूला लगाएंगे तो देखिएगा 60 degree का ये कॉन है इसके लिए जो लंब है वो क्या होगा ये पूरा लेकिन आदार तो यही रहेगा तो देखिएगा इसी से लगाएंगे तो 10,60 10,60 degree बराबर यहां से यहां तक तो X प्लस 72 बट्टे नीचे वाला 20 जो कि बट्टर दिया हुआ है 10-60 की जो value होती है वो होती है root 3 आपको पता होना चाहिए x प्लस बट्टर बट्टे बट्टर ठीक है इसका इसमें कर देंगे multiply तो यह आजाएगा 12 root 3 बरावर x प्लस बट्टर ठीक है इस बट्टर को इधर ले लेंगे तो यह आजाएगा 12 root 3 minus 12 बरावर x यहाँ से हम 12 को common ले लेंगे तो यह आजाएगा root 3 minus 1 बरावर x root 3 की अगर आपको value पता हो तो वो होती है 1.732 minus 1 गटा देंगे इसमें से बरावर x कमा ठीक है जब इसमें से इसको गटाएगे तो यह बचेगा 0.732 यानि आपको बहतर का गुणा करना है 0.732 जब आप इससे गुणा करेंगे तो यह x की value आजाएगी और यह निकल के आजाएगी अपनी 0.732 से जब आप multiply कर देंगे इस संक्या को तो यह जो अपनी निकल के आजाएगी वो निकल के आजाएगी बावन पॉइंट साथ बावन पॉइंट साथ यानि अपसन नंबर भी है वो अपना answer हो जाएगा सिर्ब आपको ट्रेंगल लगाना है दो ट्रेंगल बनेंगे यह पहला यह दूसरा पहले इस चोटे वाले ट्रेंगल को लेना है फिर बड़े वाले ट्रेंगल को लेना है चोटे वाले ट्रेंगल से यह बजा आजाएगी ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है इस पूरे को लेना है ठीक है इस पूरे को लेंगे तो यहां से हम वाला देखिए गजा है तो बश्राइब देखिए है उस ने की जाए है तो फॉल्ब आशना दो हमें दो अशना डाल देखिए गारे वह तो कि अटिक अट्रण फ़रे उसके सब्सक्राइब जो रजसे नहीं पुंट एक एची वाहे सब लॉट दिंग तो फैर्थ यह वहुमर जो की वाशिके थाओंस या पी। एक फिल्लग तो प्राइब एक दो आ लग जागा वाप लेगा निकीव मसिमिया वह जो वैज्ट सब्सक्राइब वस्तित्यक्तलप प्रश्व। आपके तुछुपे कि आधी दो मुझत उप्रश्विस्ति दो कर सबस्तित्यक्तलप क्या कर सबस्क्तलप पद शृच्छंव इस अप्र प्रयुग्रें सबस्क्राइब नहीं है। तो आप लिए टिस इस इसको आप पास्व ना सब्सक्राइब करें दोग्रा विद्सक्राइब पर इचे विए ने को शीप है किस अब मेरी दिए को शीप अच्छिविए क्या चाहिए यह जह चाहिए हुटा है लेगा वार्ट की बात की जाए तो पर यहां से पर ढमक्राइब सबस्क्राइब अब लिए 104 लेट अब आनिये मिला यह वार्ट शोटति ऑशलें गरति अधिया है यहां से अधिक बात कि आ कर लेंगे तो आप लिज़ नहीं इस वाइस उन आप सबस्क्राइब आप सबस्क्राइब टुरिया वह इसका झाल वुड़िया जिए टुरूग जिए टुरूगर आप सबस्क्राइब अजय को बड़क का यह बड़ का इस बड़ करें वाइब से लिए पात वसके लिए पाइब बात वसकी बात उस बड़ कि आपके बात शी घ्राइब के तरह वाशिंठ पहले कि वह इस व्क प्यासिए तेया का यह मुत्था असी टिके तर्म देखाइं सब सब्सक्राइब सब्सक्राइब्स सब्सक्राइब इंफ बहुत तरह मेंेंक भॉन व्हित इसे एंनेन्ä प्लीटिन लाजवारा गे LOTत जिकी सब्सक्रिट करे पोलुटर सćब्सक्तने अब concealed तो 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 चेका नावन जाए तॉटन कि लिए भात में सबस्क्राइब घंट जाए तुटन कि टीक आए निए अपन्स आट क्यों को तो प्रचाइब कि लिए टाहिए अप्रचाइब कर दोग्यार आप्सक्टी तो अडिक एक थिए ओक लॉसंहर वसे वात इसे वाइप कसे जिए वाहर पार सक्टि पोले के अजिए अजिए तो अन्हों थे बीज आपको बताना है, फेसक बताना है उसका तो आपको बताना है ही सब साने जाम कॉप का इससां डिया हूँ विए गंच फिर रफ टो श्रफर्ड था बंदी कर अदि और दो यह लैक विज्ट पमर कर दैने एक रखर प्रफ्मिट रखर फिर घ्र श्रफ्मिंट पर्फिरें जोडिकम टनकर प्रफिरें लिवार इक विछ समय पूडिक सब्सक्राइब कर दो कर दो को आंगे को अगपाट के रखी बास्क कर दो कि कई थे भूह जो है गजा कर दो की तोंए कहते हैं वो कि तो में एक हुँए फिर सबस्क्ति रखे ब्सकति रहले रागत जो घर सबस्क्ति है को लिए सब्सक्राद तूमघक तो नफीजिवस्ट आई था गय विक वार्ष में पथे प्रीक तूमघ का की मार्ष ऑब बोलेस्ट का गये भी मानुच टीमट सतल 항상 घॉàng कई यहाघ लेσαं सब्सक्राव्ण के चि데 मशलने करते है वे दाव ऑन करते हैं प्रिम्राय। कि अधरी को पिसक्राइब नोग्यारइ तर गवार प्रेश ऐसे टाइस प्रॉड का लिए टेस्ट प्रॉड तुम आप टूर्ट जो जानौ शबना यrence जी कि अंड फिर्यंट इन उटके एक जिसने कि अधर ऐस अधरी जैस अधरी च्थीस आपने तर दिय्ट स्रॉड कैसे वो आइंद ओप अच्च्छे होंगे तो जैसा कि आप धी का कोश्यन पेपर है यह आपके ऑप 203 को आपको मालम होगा आट्रेट के بाद आपकी एक अंपलोट किया गया है अब भी डेटल से लिवस नहीं आया है उसमें 500 कोईशन है वो आपके 300 अंगे के पूछे जाएंगे जो आपका प्रते कोईशन दो अंग का होगा एक वर कंपेरिजिन कर लेते हैं कि उस समय 2000 तिरे में क्या पूछा गया था 2022 में क्या पूछा जाएगा आप देख पा रहोंग यहां कि वर्षानिया आपको 35 कोईशन पूछे जाएंगे 50 अंक से 2 employees 23 कोईशन का इन शामानिक्राउज का 6 एंक इस दो नई टॉपिक जोड़ी है कै वह अन्य बार वाल सिच्चा का आधनी हैं उसके बाद संबंदिश बिसाइसे संबंदिश साथ कोईशन पहले भी पूछे जाते अब भी पूछे जाएंगे ठीक है अब यह पर पहले 20 कोईशन पूछे जाएंगे आपके दस कोईशन 20 माक्स विए आपके लाइस्ट कंड पर चटबा जो सूचना तगनी की संबंदिश आपके परश्ट क्रेट में लगता है यह तोपक इसके पांच कोईशन पूछे जाएंगे जो आपके प्रिजेंट पर दस संक क्यों हो इस पकार यह 300 का पूड़ांक हो जाता है और आपके दिश्ट कोईशन हो जाता है अब हम देख लेते हैं 23 में किस टाइप के पूछे गई थे उन्हें सोल कर लेते हैं ठीक है उससे आपको यह मानम पढ़ जाएगा जो सब्जेक्ट के आपके गिरामर के पूछ सब्सक्राइब के पूछे गई थे तो पहला कोईशन थे को यह उस टाइम की करेंट जी के थी तो इसे छोड़ देते हैं अब 2011 की करेंट जी के आप क्या कोई फायदा नहीं उससे पढ़ने सवाई जैसे ही जैपर की स्थापना की गई थी तो बिलकुल सही है यह 1727 में की ग अचका मुक्य इसतर कहाँ पर है तो वह आपकी नरे नाम में है ठीक है और पत्री जाधत रहे सरीर के किस पाई जाती है या बनती है तो हम कहेंगी कि कि टिनी है उसमें पाई जाती है ठीक है और यह जनल साइंस की एक तो यह पूछ लिया था और यह पी ऊपर पुछा था सबसे निकट बंद्रगा है तो यह आपके गुजरात में पता है काटला बंद्रगा ठीक है तो ऑप्शन नमबर सी सही हो जाएगा राइस्तार पंचाई राइस सदस्यों के रूपे निर्वाचन के लिए नून तम आई कितनी होनी चाही 21 पर हिंदी दवस यानि जो हिंदी द रहें नेक्स्ट है कुषिन नंबर 2011 की जन नहकरना के विए नुसार राज्य का जन हो कितना एक द्यक्तीब प्रद जो वर्क किलो मेटर डेक्स्टन था कि पर है सेवन धामन ऑ मूरात यानि यह क्या है यह कहाथ सह एं ठीक है राजितान में सभाग क्संगिया कितनी है ने इस्तरों वाली है तो वो तीन इस्तरों वाली है ठीक है और नेक्स्ट कुईशन है आपका राजस्तान में बातशा का मिला जो आपके व्यावर अजमीर में लगता है तो आपसन नंबर बी सही हो जाएगा कुईशन नंबर 17 के राइट ब्रदस ने किसका अविस्कर किया थ यह जनरल साइंस का कुईशन था तो यह जाजों का किया था ठीक है तो आपसन नंबर 20 हो जाएगा राज्ट्रिया स्मारक मानगड़ गांग कहां यह कह सकते हैं राइस्तान के किस जिली में इस देता है ऐसे बोर सकते हैं तो वह आपके बांस बढ़ा में इस देता है राइ तो इसके बाद आप आजाते है प्रॉपर ली राइस्तान जी के यानि जो सेकंड खंड़ है इसमें 20 कोईशन पूछी जाएंगे 20 माक्स गे तो यह आपके प्रॉपर राइस्तान जी के से सम्मादित होंगे ठीक है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हम देख लेते हैं तो यह सारंग का युद्ध होगा था तब उस विजय की उपला प्रवाया था ठीक है नेक्स्ट है कि गिर और राटी सम्मादित जो नसले हैं वो किसे हैं गाई से सम्मादित है राइस्तान में कौन सा जिला गगगर प्रवाचित्र कबाग है तो वो आपके अहनमान गड़ पुझाएगा ओप्सन के उसा ठीक है टेक्स्ट है राइस्तान के दचलीपुरी वाको क्या को कहते हैं हाडोती बोलते हैं ठीक है उन्नी सो तीम में राव कृष्ण ने उपर माल की जनता पर कौन सा जो टेक्स लगाया तो वो चबरी के सकते हैं एक टेक्स था वो लगाय थ ता तो वो आपकी काली वन्गा सब्लाती जवार सागरवां चिरिम बनाए गये तो यह पीजा जे मैं बनाव HERE ठीक है अगि आननर सागर जो कहा पर है आनर सागजरिक है क्या सकते एक जीले आनर सागर या आन सा महां पर इस्टत पर तो यह सिंबल दैई अजमीर गलाया sो नेक्स्ट है दसेरे पर किस ब्रच की पूजा की जाती है तो वह आपका खेज़डी ब्रच है नमर है तेरे ताली नेतेकिस देवता की उपासना में किया जाता है तो अगर उप्सनों के अनुसाद जाएं तो राम दिव जी हो जाएगा और नेक्स्ट कोईशन 33 है कि इसता जह नेक्स्ट है 35 नमबर के रागमाला का चित्रकार कोनता अगर प्रसिद्ध पूचता है तो डालू होता है डालू ठीक है और वैसे इसमें निसारत दीन होगा तो आप्सन नमबर इस सही हो जाएगा नेक्स्ट है 1468 में मारणा कुम्बा की अत्या किसी ने की थी तो वह आपक इसमें के अनसार के चले में सर्वासक जनसög क्या है तो ओसनों के अनसार जसी सबसे ज्याधा जनसज है तैट इसे पूछा गया था कि निम्न लेकत में से कौन सा उद्देश या सिच्चा के सामाजिक उद्देशों के अंतरकत नहीं आता है ठीक है नहीं आता है वो चूज करना है पहला उपसंदा सामाजिक कोशलों का विकास बिल्कुल चाहिए हमें सामाजिक कोशलों का विकास तो करना चा आत्व साती करड़ करके हम उसे बदल सकते हैं लेकर अभीचमता होती ही वो जर्मजात होती है जिसे हम एप्टिट्यूड बोलते हैं ठीक है तो यह आपकी जर्मजात होगी तो इसमें हम विखास नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यहीं पूचाता है कि सामाज को उद्दीशों के अंतरगत नहीं आता है तो जन्रली हम देखा जाएं तो आप चान नमर उप्शन में जाएंगे जिसे हम कहेंगे संगीत अभीचमता का विखास हम सामाज को उद्दीश के अंतरगत नहीं रखेंगे तो उप्शन नमर चार सही हो जाएगा नेक्स्ट कोशन नमर पूचा था कि अधिगवगा उद्दीश पूर बिवारवाद सिद्दाद दिया था तो यह आपकी एड़ वर्ड एड़ वर्ड आपने सुना होगा टॉल बेड टॉल बेड ने दिया था ठीक है जिनकी साइन्ट थियोरी थी या चिन प्रतिमारों का सिद्दाद था या लिटेट थियो कोलर है, क्लार खले, कोलर है, तो यह किसी से संब्द नहीं है, या अधिगवगा जो उद्दीश पूर बिवारवाद ही है, यह टॉल बेड के द्वारा दिया गया था, तो इस वज़े से यह कोईशर बॉनस किया था, ठीक है, द्यार रखना है, अगर यहाँ पर यह पूच दिया था, उन्हों नहीं दिया था, तो वो आपसन में नहीं था, इसलिए यह डिलिट किया गया था, वूचिन नमबर नेक्स्ट है, जैसा कि आप देख पा रहोगे, फॉर्टी त्री नमबर है कि बाद मैं सीखी गई सामगरी, यदि पूर मैं सीखी गई सामगरी के धारक मैं अवरूद पैदा करें तो, इस प्रक्रिया को कहेंगे, यह चार अपसन देने के, इसका राइट अंसर होगा, पच्चो नमबो की अवरूद, जैसे हो रिट्रो एक्टिव इन्वी ही से बोलते हैं, यारे, आप ऐसे कह सकते हैं, कि आपने अधिकम की बिसनस्ताइ आपने जाएगा, डेक्स्ट कुछर देख लेते हैं, यह कहरा है कि सरज रात वा परिचल वे किन बार्दियों का परिचल प्रसित हैं, जैसे जरूटा और बाटिया है, बार्गर एवें मूर्डे है, बाकर बैदी और फासी है, और वर्मा और स्रीवास्तव है, देखा जो पासी है, और बाकर बैदी है, तो बाकर बैदी ने 1973 में दिया थे, कह सकते हैं, परिचल जो सरज रात वकता हैं, उन्होंका साब्दिक उन्होंने दिया था, चार परिचल और जो पासी थे, अगर आपने पड़ा है, तो पासी ने 1972 में दिया था, चार तो उन्होंने के स सभी होगा ठीक है ओप्शन नेक्स्ट देख लेते हैं यह तो सिंपल यह आप रिपड़ा होगा इस चीज़ों को को मनुब इसलेशन बाद सिंदाद के जर्ब दाता खोड़ है तो सिंपल था यह फ्राइड से के द्वारा चलाए गया था तो ऑप्शन सी ही सई हो जाएगा ठीक है अगला देख लेते हैं कि नेक्स्ट है कि आप गोड़े को पानी तक तो ले जा सकते हैं पर उसे पानी को मजबूर नहीं कर सकते हैं तो यह कावत एक उधार है किसका सीखने की बुद्धी का है सीखने के प्रति जागरुकता है जागरुकता या सहजकता और सीखने के प्रवाब से या रुची या रुची से संपदेता है तो आपके थोड़ाई के आपने नियम पढ़े है तो यह आपके सीखने में रुची का सिद्दान था या आप ऐसे कह सकते हैं आपके अंदर अगर पढ़ जाए तो आप नहीं पढ़ सकते हैं कि आपके अंदर अगर रुची है या इंट्रेस्ट है पढ़ने का तो आप खुद पढ़ लोगे तो यह उसी से संब्द से थोड़ आए के जो नियम थे उन से ठीक है तो ऑप्शन नमबर चास सही हो जाएगा कुशन नमबर 48 है कि अत्यतिक वाचान प्रसंडचित और सामाजिक प्रवर्ति की व्यक्ति की व्यक्तित को यूंग ने नाम दिया था या इन्हें अंतर मुकी कहा था या बाहर मुकी या इसनाई विक्रति या इस तर तो इसका राइट अंसर हो जाएगा बाहर मुकी ठीक है और option number B साही हो जाएगा एक तो होता इंट्रोवर्त जो अत्रमुकी होते एक होता एक झरचोबर्ट तो वह होता है आपका बाह्रों की तो option number B साही हो जाएगा question number next है आपका जैसा का 49 number देख पा रहे होंगे यह कहरा है कि निमिल लिक्त में से कौन सा सामोहिक असाब्दिक बोद्धी परीचड़ा है तो simple है यह army beta हो जाएगा और यह S autis ने दिया था आपको ध्यानो army alpha भी था, army beta भी था तो army beta है वो सामोहिक असाब्दिक था यानि जो अनपड़े है यानि कैसा था जो पड़े लेके नहीं थे उनके लिए था और जो आपका alpha था वो आपके पड़े लेके के लिए था ठीक है तो option number एक ही सही हो जाएगा question number next है कि सामाजी का दिखम सिद्दान ते यानि analytical theory दीती जो अभी हमने question किया था उपर अब जी एक लिए नेक्स्ट question कि बाल विकास जीन प्याजी का यानि जीन प्याजी के सिद्दान का आदर क्या था जैसे बनू विसिलेशन आज यानि बनू विसिलेशन विकास ये तो ये बिलकु सही हो जाएगा ये आपके चीर ब्याजी से समधित है अब डेक्स्ट देख लेते हैं डेक्स्ट है कि ब्यक्तित्च का प्रकार ये प्रस्तावित किया गया था किसके दोारा जैसे युग है, एड़वर्ड है, हाई जेकग देल है, या फ्रिड मेंड या रोसर वेर है, तो इसका राट अज और बिद्याले की पढ़ाई में क्या अदर है आपको चार आपसर दिये गए तो आपको खुद के बोदिगाभे से इसका अदसर लगा ता तो इसका हम कहेंगे सी नमबर सेच्चा जीवर प्रयात चलती है और बिद्याले की पढ़ाई जीवर में एक डिच्छित आवदी के लिए होती है तो आपसर नमबर तीन सही हो जाएगा यारी सी डेक्ट है करके सीखिना का विचार दिया था यारी लड़ने वाई डूइक किस से संपत देती है यह आपके जोड़ने भी से संपत देता है तो आपसर नमबर एस हो जाएगा यारी प्रगती सीर सेच्छा इरी के द्वारा दी गई थी ठीक है डेक्ट देख लेते हैं कि राम आफिते हो परतिमर सार नमबर ऑफसर यारी था कि उसके दिया ठाक मनोविघ्याड का चेत्रवाधी सिन्दा ने किसके देढ़ दीया था तो सिंपल था यह कोट 11 से संब्द है यहां पर तो कट 11 दे रखा है लेकर इसका संब्द किसे कोट 11 से नेक्स्ट कोशन देख लेते हैं जो 57 नबर कोशन है बुद्धी का बेंग्यारिक बापर सरपताब किसी ने प्रार्व किया था तो आपके अलफार्ड बिने रिकिया था 205 में ठीक है तो आपसर नबर सी सही हो जाएगा है आपका डेक्स कुशन नबर है 58 के बाल अपनात के लिए जिमिदा सैचिक काड़ों में डेवली लिखते में से कोट जाकार्ड नहीं आता है ठीक है अगर आवाज इस पर तैया तो मुझे जुखा हुआ है इसे वज़े से डएड़ाओं तो यहार रही है लेकिना आपके सब्सक्राइब आपकर सैच्ची का डों कि यहीं पूछा तका बाल अपराद के लिए जिब विदा सेची काड़ों मैंसे डेविल लिखेद मैंसे कोज़ा काड़ नहीं आता है तो वो आपका खराब सग्गत नहीं आएगा बागी तीनों आजाएगे कुछर नबर 59 है सामाज के डेवों या काड़ों के विरुद बेवार करने वाले वालक केलाते हैं तो वो बाल अपरादी होगी सिंपल कोश्ट था तो इसका डी नबर आपसर सही तेवा है डेक्स टेकर रोजर विंग परिचल का वापर करता है देखो यह आप खुद से भी पढ़के देख रहा है यह वेक्तित सम्मद देता ठीक है तो इसका वीडवर आपसर होना सही वेरिया कोड़ है ठीक है आपको अधिक जार कर रही है तो इसके लिए कपट करके बता सकते है ठीक है तो इसका राइट आपसर पीडवर आपसर देख पा रहे हुए यह आपके बाल मनुपिग्यान से सम्मद देता है यानि जो फोर्थ सेक्शन है जो फोर्थ सेक्शन है वो आपके मनुपिग्यान से सम्मद देता है यानि बाल मनुपिग्यान तो इसमें देख लेते ह इनके answer right क्या है ठीक है जो 61 number question है कि प्याजी के कौन से तारिके के योगिता परिचण का प्रियोग ऑप्चारिक सक्रियातम अवस्ता में किया गया था जैसे ती बोल बलाई है तो यह तो आपके टॉलमें से सम्मदित है लकड़ी का बला है थांस है प्रेडूलम यारी जो आपकी फॉर्मल कह सकते हैं ऑपरिचल से ती उसमें कौन सा कार किया गया था तो वो प्रेडूलम का कार किया गया था ठीक है तो option number D से हो जाएगा question number next था कि 16 PF प्रेश्टावली द्वारा बढ़ाई गयी थी यह आपके व्यक्तित्तों से पूचा गया था तो यह आपके केटल के द्वारा बढ़ाई गयी थी 16 PF और 32 ऐसे के द्वारा ठीक है तो चलो next देख लेते हैं कि होड़ी के अर्ज़ार मॉलिक दुस्चिद्धा के सब प्रत्य के विकास होता है देगो इसका राइट आसर मुझे कट पर नहीं मालूँ है लेगर में जाओगा बाले अवस्ताबर ठीक है किसी को अगर करेक्ट आसर मालूँ है तो कमेंट करके बता दे किसका 63 नबर कुश्ट का अंसर कुश्ट नबर 64 है कि बिसेस्ट जाएगी जैसे कच्चा कच्चे का बहुतिक बातावर अध्यापर विदिया अध्यन सावगरी यह सबी चीज़ा जाएगी यह ओप्सट नबर टी सही हो जाएगा कुश्ट नबर आपका डेक्स्ट है कि कौन सा सूत्र सही है यारे इन वैसे बताना है जैसे कि परिपक्ता प्लस अधिकर बराबर विकास होता है या परिपक्ता इंटू अधिकर बराबर विकास होता है तो यही राइटास ओप्सन हो जाएगा यारे बी नबर ओप्सन है व सिक्स है कि बुद्धी का सभू कारक सिद्दाद किस ने दिया था तो सभू कारक सिद्दाद वो थर्ष्टन के दिया गया था ठीक है गिलफोर्ड के द्वारा थिर्डी यार जिसे इतरी आया भी सिद्दाद भी बोलते थे या सी ओपी तो यह उनसे संब्दित था इस पेर मे सब्सक्राइब जैसे ट्राइब एरों लर्णिंग थियोरी भी बोल दिया ठीक है तो ऑप्सान नबर एक सई हो जाएगा बाडब आवसकता का पदारु गरब सिर्दा सिर्दा यह इस से पहले हूंने teaching method में discuss किया था तो यह के से संपद देता है अब आवसके बेसलों से संपद देता है कि पाव ऐसके संपद देता है तो यहापके पालर से संपद देता है जिसमें कुद्दी कि पेरों ग्लेट परन रोड़े क्या किया थे कौच की थे यारी लार गरती पटीगाई, डेक्स्ट है कि अध्र द्रश्टी अधिकम जिन्दा किसे संपत देते हैं, तो वर्दाइमर, कॉलर, कॉपपाई, समी संपत देते हैं, तो ओप्सन नमबर डी सही हो जाएगा, ठीक है, डेक्स्ट कुछिन नमबर है, जो आपका 70, वर्ड नमब यारी हेरेडिटी बोलते थे, इंगलिस में से, अर्वासी की को, हधिकम का परड़ा, ठीक है, और ओप्सन नमबर तीन था, स्वा ततावातावण की अध्र ख्रिया, ठीक है, तो ये समी चीज़ आ जाएगे, यारी जो बुद्दी का अगर सुरूत की बात की जाए, तो ये समी चीज़े होगी, हेरेडिटी भी होगी, प्रोडेक्ट ऑप लर्डेंग भी होगी, या इंटरेक्शन ऑफ सेल्प एंड एर्वायर्मेंट, यारी ये चार तीरो ऑप्सन है, ये उपरियुक समी पे चले जाएगी, यारी ये समी चीज़े हैं, जो बुद्दी के से लों तो माने जा सकते हैं, ठीक है, तो उप्सन नंबर डी सही हो जाएगा, क्विशन नंबर नेक्स्ट है, कि आलपॉट के अनुसाल बेक्तित तो है, तो इनकी एक परिवासा है, जिसमें आप पूर सुमाईजर, गत्यात्म संगटर, और संगटर तो बरो नहीं के संगटर, ये तो बाकी रोजर विंग और रॉबर्ट ये इस संगट नहीं है, ठीक है, तो बाकी 75 नंबर कुशन है, कि जी में विकास तता वर्दर का पूरा होना परिपकुता कहलाता है, ये परिवसा किस की है, तो इसका मुझे करेक्ट आंसर नहीं मालू है, जिनको भी मालू है, वो कम की हो सकते हैं, तो देखा जाएं, तो यहाँ पर हम बंद मुद्धी लेंगे, सत्ता से काम, तो ये ठीक है, उप्शन नंबर A सही हो जाएगा, कि किस अवस्ता में आक्रामक और धारनात का विकास होता है, ये आपके सिगवर प्राट की जो 5 स्टेज थी, ये 5 स्टेज थी, तो उसमें से जो एनाल स्टेज थी ना, ये 2 से 3 वर्स थी, ये उनी की विसेस्ता है, तो आप्सन नंबर B सही हो जाएगा, मुखा वस्ता जिसे औरल स्टेज बोलते हैं, ये पहली वस्ता थी, 0 से 1 वर्स, दूसरी थी एनाल स्टेज, 2 से 3 वर्स, तीसरी थी आपकी फैलिक आवस्ता, जो लास्ट की स्टेज थी, 5 विटिक है, तो इसका तो रायट आटांसर B नंबर आप्सन हो जाएगा, कुशन नंबर नेक्स था है, कि आपचारिक सक्रिया तो आवस्ता है, यानि उमर पूचे ये कितने से कितने वर्स है, तो 0 से 12 माह, या सोरी 24 माह है, ये तो आपके प्री ऑपरेशनल स्टेज हो जाएगी, सोरी, प्री ऑपरेशनल नहीं होगी, ये होगी आपके जिसे बोलते हैं हम सेंसरी मोटर स्टेज, क्या बोलेंगे, सेंसरी मोटर स्टेज, दो से साथ होती है, वो होते हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज, और ये हो जाएगी आप की concrete operational stage ग्यारा की वर्स के बाद होती जिसे formal या हम कह सकते हैं हम फॉर्मल ही बोले फॉर्मल operation stage जो ग्यार वर्स यानि option number 4 सही हो जाएगा यह जीरी प्याजी की चारों stage है ठीक है नेक्स्ट है कि बाल मनुविज्यान संब्दित है बाल मनुविज्यान है वो विकासात्मों का वस्ता से भी संब्द रखेगा बालक की जो सामाजिक अंतक्रिया या इंट्रेक्टर करता है उसे भी महतु रखेगा परफक्ता यह आनुवांस की जिसे हम बोलते हैं दोनों के एक्टों को भी यहां पर सम्रेट किया जाता है कि इसमें बाल मनुविज्यान में तो ऑप्सन नमबर डी सही हो जाएगा या उप्सन नमबर चाह सही है आपका कुश्य नमबर 80 है यह कह रहा है कि जो प्रतिया च्छात्मक इवन सामें के गति गामक जो कुशन किया गया था देखा जाए तो इसका राट अपसर मोंटेसरी होगा इसमें बाना से एक जैसे रख देए थे ठीक है एक इडाम से सम्बंदित तो इस पकार अपने जो भी समब्सक्ट होती है उससे सम्बंदित होते है जैसा कि आप देख पा रहे होगे यह आपका सेक तक हम डाल देंगे जिसमें साइंस औ मैत वाले हैं उनसे संबने सम जो भी पिपर है वो साम को सौल करेंगे ठीक है इसमें देख लेते हैं जो सब्जेक्ट संबने कुशन पूचे गए जैसा कि आप देख पा रहे होंगे 81 नंबर कुशन पूचा था कि बच्चे दूद पी र आए तो इस प्रकार इसका राइट अंसर बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा नेक्स्ट कुशन नंबर था 82 के इडा गिराब भारती और बागिस्वरी सब्द निम्न मैसी किस के पर्रयावाची सब्द है तो सिंपल था ये सरस्वती के पर्रयावाची सब्द हो जाएंगे तो ऑप्शन नंबर डी सई हो जाएगा कुशन नंबर 83 है कि अपना मीट अनकर तीत का अर्थ क्या है तो हम इसे कहेंगे खुद की बात अच्ची दूजरों की खराब तो ऑप्शन नंबर ए सई हो जाएगा नेक्स्ट कुशन 84 है कि निम्न मैंसी बेन्जन संदी का उतारण है तो सिंपल था उुट पलस नती यानि मैं बेन्जन संदी हो जाएगी उन नती ठीक है तो तो option number B सही हो जाएगा 85 number question था कि सकर्मक क्रिया का इसमें से एक उधान बताना था तो इसमें से option number D सही हो जाएगा पीना यानि ये एक सकर्मक क्रिया का उधान हो जाएगा 86 number question था संसार सब्द में संदी कौन सी है तो इसमें सिंपल था इसमें बेंजन संदी हो जाएगी ठीक है तो option number 1 सही हो जाएगा question number है आपका 87 निम्न में से चंदन का पर्याबाची क्या होगा तो को हो जाएगा बले option number 20 सही हो जाएगा पढ़ाई सब्द में कौन सा प्रत्य है तो इसमें पढ़ना प्लस आई बनाएगे तो पढ़ाई तो इस पकार इसका B number option सही हो जाएगा राज महल में समास होगा तो राजा का महल कह सकते हैं तो इसमें तत्वल समास हो जाएगा तो option number A सही हो जाएगा आपका question number है 90 निम्र में से कौन सा तत्वल नहीं है जैसे नाक है, करण है, कंट है, कभी है तो इसमें से जो नाक है ना तो यह आपका हम कह सकते हैं तत्वल नहीं है ठीक है यहाँ पर नाक का नासका होता तब हम कहते हैं तत्सम है, जबकि हमें पूचा है, तत्सम नहीं है तो तत्वा पूचा है, तो option number A सही हो जाएगा यहाँ नाक है, वो एक आपका तत्वल रूप है और 91 number question है निम्र में से बेंजन संदी का उदार नहीं तो पर नहीं है, यारि option number पर एक सही हो जाएगा, ठीक और 92 number है कि तत्वा सब्द, यारि जो साग है उसका तत्सम रूप क्या होगा, ठीक है तो इसका कनपरम मुझे नहीं मालू है लेकिन हम option number 3 पर जाएगे, जो साग है उसे कहेंगे हम साग, ठीक है 93 number question number है कि बिसम्याद बोदक चिन कौन सा है तो simple है, डी number option है यह आपके बिसम्याद बोदक चिन होता है निम्ड मेंसे योगरूड सब्द है ज्याता तरह जो बबुरी समास के उतान होते है वो आपके योगरूड सब्द होते है तो हम कहेंगे, चौमा सा है आपके योगरूड सब्द हो जाएगा यह कहा रहा है कि परिमान बाचक बिसेशल है यानि जो 95 number question है तो निम्ड मेंसे किस बाकी में परिमान बाचक बिसेशल है तो हम कहेंगे, चाय में कम चीनी डालना यह आपका परिमान बाचक बिसेशल हो जाएगा question number 96 है कि निम्ड मेंसे कौन सा सब्द है जो उपसर्ग से नहीं बना है यानि जो इसमें उपसर्ग नहीं है तो वो simple था, अधिक जो सब्द है उसमें किसी प्रकार का कोई भी उपसर्ग नहीं है next देख लेते हैं 97 number question है कि यह कह रहा है कि कौन सा यहां पर नेक्स्ट है जाएगा नेक्स्ट है कि आपकी यात्रा मंगल में हो यह बाग है तो यज च préfको झायेगा तो 湊 celli स्परिटे हैं तो हम दि एंसे में परत्य हो जाएगा बाकि कि से यह during dating country आविंगे यानी कोई क्रिया है उसे चासी पत्री नेच्टा काफिन असुर हसना से बनेगा हसोर ठीक है तो option number D से हो जाय گा Bensystem और benzyne की मिल से बना है तो वो क और स्व के मिल से बनता है चह ठीक है next है ніकосिप कहूंपसीना एक करना मौहबरी का रड़त है तो simple है सका cutting Par atom करना यह हो जाएगा महबरे का किसका खून haft कहूंपसीना एक करना लिम्न में से रूड सब्द है, तो रूड वो सब्द होता है, जिसका कोई खंड़न करने पर कोई अर्थ ना निकले ठीक है, तो हम कहेंगे, यह काम है इसे आप खंड नहीं कर सकते North इसका ये रूड है, यह ऐसे कर सकते हैं यहार निकल काम काम, के बाकि के आर्थ के दो-दो आर्थ निकल सकते हैं या खंडन करने पर इनके अलगला सब्दों बन सकते हैं ठीक है तो इसका राइट हंसर एक नंबर ओप्शन हो जाएगा तुम यहीं बैटो इसमें यहीं क्या है यानि अब्ब है यूजक है सरभनाव है संग्या है तो यह अ पबब से बनाइब लेकिन प्यास है वो एक अपका बिसेशन सब्द नहीं होगा ठीक है यह से कह सकते हैं यह रूड सब्द हो जाएगा कह का उच्छाण इस्तान होगा वो कंट इसका उच्छाण इस्तान हो जाएगा कवर अलप्राण हैं तो अलप्रान हो गए वो च्रोड को जाएंगैं ठीकिंगर जो त्षोग के बाखिष नंब्र ऑनय और सुन.1 001 00 वो चोच कना जैसे बिद्ध्याती रसुई में जा रहा है यह सरल वाक्य हो जाएगा बंदर पेड़ पर कूद रही है तो यह भी सरल वाक्य हो जाएगा उसके घर में पानी आ गया यह भी सरल वाक्य है लेकिन जो चार नमबर ऑप्शन है भूग लगी है तो खाना कालो यह आ एक बाक है दुझरे पर डिपरेंड है नेक्स्ट कोशन नमर एक सर्फ चोदह किस बाकर सब्द तत्सम नहीं है यानि जो तत्सम नहीं है वो बताना है जैसे देखा जाए तो चार नमबर लजजा है और लजजा के साथ एक सब्सब दिया गया है यह आपके हो जाएंगे तत पर्मक करिया हो जाएगी कोशन नमर 177 है कि अब तो इससे बैटा नहीं जाता तो यह किस पकार कब आखक है तो यह बावाजचक अगर इससे बावाजचक बनाते है तो बनेगा लड़कपन यानि ऑप्सिन नमबर सी सभी हो जाएगा अपनी कब्र आप खोदना ये कह सकते हैं अपने बिनास का काम स्वेम करना तो आप्शन नमबर B सही हो जाएगा सुद्ध बरतनी वाला सब्द हो जाएगा वो स्रीमत ही हो जाएगा या आप्शन नमबर T सही हो जाएगा सदानंद का संदी विच्चे दोगा सत पलसानंद यानि पहला यह उप्षन सही हो जाएगा और तर्बदन में आग लगना मुआवरिका यानि क्रोजित होना तो उप्षन नंबर सी सही हो जाएगा नोकरी प्राप्त करने के लिए दिया जाता है तो वह आविदर पत्र दिया जाता है हिंदी में आगत मेंजर कुन सा है तो वह जव हो जाएगा याँ जव ठीक है ओप्षन नंबर भी सही हो जाएगा यह कोन सा सब्द है जो उपसरक से बना हुए नहीं है तो वह इमानदार हैं बाकी सभी सब्षन नंबर नेक्ष्ट देख लेते हैं कि मनिशा बहुत क्या सब्द है तो बहुत एक प्रविसिस्टन तो दीरे हो जाएगा या अब यह संबंदी लेकिन इसकी विसिस्टा क्या उता रहा है बहुत दीरे चलती है तो यह प्रविसिस्टन हो जाएगा पंडित मिठाई काता है बाके में का रखे पंडित हमों मिठाई को काता है तो हम पहार क्यादी संदी हो जाएगी इचो रू प्लिस अक तो सरावक बनता है तोस हो जाएगा को की है कि यह जूरह दिशा होता है क्या हो जाएगा तो यह उनिभी शाहिए हो जाएगा स्थ एक रही हो वह पहाड हो जाएगा तो यह आपका पेंजर संदि का उधार को जाएगा नेक्स्ट है इसमें अगोस compare यह उधार यह शब्त शिक्रान के पर्स करती है तब वैसे कि ब्रणों का उच्छान होता है तो उद्ध का हो जाता है ठीक है नेक्स्ट देख लेते हैं अनुमती में उपसरक होगा अनुग होगा ठीक है तो ऑप्शन नमर भी सही हो जाएगा यह कराए सुद्ध सम्द बताई यह तो आध्यात्म को हो जाएगा सब्सक्राइब करता है तो इसमें करता क्या है हम तो ऑप्शन नमर सी हो जाएगा नेक्स्ट है कौन सा गुडबाचक विसेशन का उदार नहीं है तो प्राची नया मद्दिकालिंग तो यह तिगुना है यह आपके संक्या वासी निच्चत आबरती का उदार ने से दो गु पूचा जाए कि उड़ पाच्व विसेसर नहीं है तो यह डी नंबर हो जाएगा तिमिर का पर्यावाची सब्द नहीं है तो वो निसांत हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा ठीक है तो बाकी यह कह सकते हैं जो साट कुछन हमने सौल किये हैं यह आपके बाटे तो कमेंट करके बता सकते हैं कि अब है कि अच्छी को आपको एलोगों जैसा कि आपने थमयर दें के लिए होगा यह आपके इंगिस का पूश्चन फिपर है तूजाद तीरे का कि आपको मानम होगा तूजाद तीरे में आर्ट वगाकरता पात दता जो मेर परिच्चा होती थी वो सब्जेक्ट की होती थी उसे ही थर्ड ग्रेट के नाम से जानते थे अब हम इसे कुशन पेपर को क्यों कर रहे हैं आपने देखा होगा 2023 का सिलेवर्स है वो 2022 की मेर परिच्चा के लिए सेम ही कर दिया है उसमें तीन टॉपिक एस्टा थे 2013 में कितने आंकर के थे यह 20 मार्क के होते थे इसमें पूचा किया जाता था राज़ ज्यक्वर्स संद्रम में सावन ज्यान और समसा बके इसमें अगर अब की बात की जाए 2022 की तो इसमें एक तो शंचिक परत्रस और 1 रुट एक अगर इसे जूड़ दे सभी को तो अब तो इससे 30 कोशन पूचे जाएंगे और वह भी साथ अंक पे ठीक है आप इसे समझे होंगे नेक्स देख लेते हैं सेकंड कंड में पूचा जाता था आप से टॉप पर राज्तान की जीके जितनी भी राज्तान की जीके है चाहिए वह एतियास के समझे तो वह कोगली को और सांस करते हैं इसमें टॉपक डिवाइड होते थे अब डेटेल से बस आभी नहीं आया है जब तक तो यहीं है कर एजूकेशन साइकलोगी साइकलोगी 10 के ठेजक्ट पोचे जाते आपको पूचेजाए ते हैं आपको तस कोशन पोचय जाएंगे आपके थी साइकलोगी । इ ले दो हजािए इस पोचेशन पोच्छ सकते हैं बाकी ओजdoing चैल्ड शाइकलोगी 6 Childущ day नेक्स्ट है आपका विसेका यारी सत्यक्ट है यह पास्विक हंड में तो इसे आपके साथ ही कुछिन रहते हैं और प्रॉप्र ग्रामर से ही पूछे जाते हैं और एक सभी संक्रिक हो जाएंगे अब देख लेते हैं किस टाइब के कुछे गए तो ठीक है हम इसी क्रब में कुछिन करेंगे जैसे कि आपके पहले संदर में सामान के और पर उसके बाद राइस्तान जी के प्रॉपल लिए पर एजुकेशन पर वाल मनुवी गया और फिर आपके सब्जेक्ट के कुछिन पर जैसे कि आप देख पर होंगे यह आपका सैक्शन पष्ट है यानि खंड पष्ट है जिसमें आपके 20 कोईशन रहेंगे आपको मालुआ है राइस्तान के 20 संदर में सामान गया प्लस क्राइटी जी के से सब्बंद रखेंगे यह ठीक है जब देख लेते हैं किस्टा आपके प्योंग कर लेते हैं तो इसका यह वी कुशन एक डूजाती है में किसी परिच्ण बनाएं जैब आपके इसस्की कि किसी में बनाएं यह बनाता ठीक नेक्स्ट है गरीव आदमी की गाई किसे कहते तो सिंपल है यह बकरी हो जाएगी ठीक है तो ऑप्सन नमबर की राइट आसानियुढत और क्ली एको ज़से घ्राइब के महानरा प्रताप का जन्मぎ पर भौका होगता बोभुच्छा सबल जाएगा नेक्स्ट है प्रसित रामदीब जी का मेला कहा लगता है यह आपके रोड़ेचा में लगता है ठीक है तो ऑप्सन नंबर डी से हो जाएगा और नेक्स्ट कुछिन नंबर देख लेते हैं यह कहले राजस्टान के राज अभिले का गार का मुक्याल है कहां परिश्टत है तो डाकन प्रता का अभेद घोसित किया गया था वह राजा कौन से थे ठीक है तो यह अच्छा कुछिन था पर्टिकुलर एक राजा पूछना कि शासन में से तुट्टक हो जाता तो इसका राज टाज़ता था महराजा जवान सिंग तो ऑप्सन नंबर इसे हो जाएगा नेक् ताब बिद्दत की मुख के कच्ची सामक्रिक्या है तो यह आपकी कोईला हो जाएगी तो ऑप्सन नंबर भी सही हो जाएगा नेक्स टेक बारभी पंच वरसी यूजना की अभदी क्या थी इसके अभदी हो जाएगी लास्ट अभदी थी यानि इसके बाद यह पंच वरसी है तो आपका कोड़ा बड़े हो जाएगा आपको कुछे नंबर नेक्स्ट है जैसा कि आप देख पा रहे हों यह वरत्मार राज्चतार में कितनी देशी रिया थी तो उसमें थी उन्नीस तो राज्य तीन आपके चीप सिर्च थे आप ऐसे भी मूल सकते हैं कि उन्नीस तो आपकी रियासत थी तीन ठेखाने थे और एक आपकी च्छाव नी थी जो अजमिर मेरवाड़ा थी ठीक है तो इसमें देखें क्या दिरका उसी के अकॉर्ण आसर लगाना था तो इसका दू नंबर या पी ऑप्शन सही हो जाएगा कुईशन नंबर आपका सत्रेवा है कि बेटेस राज में राजपुताना की प्रतम रेजिडेंट है यानि एजेंट टू गवर्नर जरनल कौनते तो वह आपकी डेविड ओक्टर लॉनी थे तो आप्शन नंबर यहीं सही हो जाएगा इसका नेक्स्ट है बारत का सबसे बड पाकिस्तान से लगाते हैं चंबन नदी अंतर समायत हो जाती है तो यह आपकी यम नम हो जाती है टिकत आप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस पकार हमने जो एक से लेके 20 कोशन किये राजस्तान के विसेस अंदर में सावन गया प्लस करेंट अपर से सब्मादें तो कोशन कोशनों के संबंद में नेक्स्ट है आपका यह जो सेक्शन सेक्ड है यह आपके प्रॉपर राजस्तान जी के है वह पूछी जाएगा ठीक है जिसके 20 कोशन रहते थे तो आपके 20 कोशन के पूछे जाते लेकिन प्रेजन टाइम में अगर मुखे परिच्छा तो 2022 में होगी कोशन सेक्डिस कोशन पूछे जाएंगे तो पहला कोशन ही यह जिताया यानी किस पान वर फूष्ट के महराजा सावन शूंग नागरीदार्थ के संबंद थे तो यह आपके और कि से संबंद रहुती तो आपकी आगर थिसा संबंद रहते थी तो ऑप्सिन नम्बर से यह निम्मे में से कौन सा राजाने के सब्सक्ते चोटी एंतर राजी सी में बनाता है वह पंजाब बनाता है अगर सरबाद एक पुछता तो पंजाब उता ठीक है यह ने युद आपकी प्र चौह पकून के लिए तो आपका बंदी सही हो जाएगा हब्मीर महाक्राफई के लिए को है हम्मीर महाक्राफई के लिएकर समझतां ने चंद्र सूरी आपसंग नमबर सी सही ऑजए बाला थर ने बहाना फुमा द्वारा लिकत संगीत निथा बालात। तो प्रॉप्शन नम्बर भी से उजएगा, यह कुशन डिलीट किया गया था, नेक्स्ट है, निम्वेंज से कौन सी नधी, म्रत, नधी की नाम से जानी जाती है तो आपकी गगडानिय नहीं तो दो प्सके नमब T से ही उजेगा, next is Sariska I is जी जिलीम जिलीम में जिलीम जिलीम होगा, next is Mahana पता अपने 1545 C succeed में किस हिस्ताद कु बेवार की रहताना में बनायाता, तो आपकी चामन को बनाता, these are two option number Iran unfamiliar other influence 붙 Koam Scamamaare problem with many Japanese ones, सब्सक्राइब कि अपना अंतिम समय किस स्थान पर बिताया था तो उन्होंने द्वारिका में बिताया था ठीक है तो आपके कोटा संब्सक्राइब कुछा जाता है तो आपके त्याजी पूचे जाएगी त्यक्त ओप्सट नंबर ए से जाएगा नेक्स्ट है कि संगीत गरद सत सही के रचे तैकोन है तो वह भीहरी जी है तो आप्टे नमबर एक सही हो जाएगा एक लिंग जी कि रूप में सिब का उपासक है तो एक लिंग जी के रूप में सिफ के उपासक होते है टिक है नेक्स पार यह यहां तक हम ने सब्सक्राइब करें तो यह अंतर है और नेक्स्ट है थड़ करने इसमें एजुकेशन साइकलोजी कुछी जाएगी आपने तो आपकी एजुकेशन साइकलोजी है उस समय तो 20 कुछे जाते थे आप इसे 10 कर दिये गए देख लेते इसमें किस टाइब की कुछे गए कुछ नम अधिकम आधारत होता है तो वह आपकी ठीस पर कोई आपकी आपकी एक्सपिरियंस रहें उस पर भी आधारत हो तो अप्र εν स्काराइट हो जाएगा नेक्स्ट है कि तनाम को कम करने का अप्रतिश डग कौन सा होता तो वह आपका शमनी कुछान होगा है जिसे हम उदातिकरन और हमारी भी नंबर मस्तिक्स का कितना बाग के अनकुंसयस माइंड भुलती है तो आपसंट नंबर इसका इस सही हो जाएगा मान्सिख आरूगी विघ्यान से नातपर होता है तो संतुलत इम विवस्त पे व्यक्तित्त का निर्मार करने अंच्छ फुच्छण देख लेते हैं प्राइड ने प्रेक्टित को बाठा तो इड़ एगो और सुपर एगो यह आप कह सकते इदम अहम वापरा हैं तो आप्टिन नम्बर इसका भी सही हो जाएगा जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपका फिप्टी सोरी फोटीन नम्बर है कि मन्दित मना बालकों को सिच्चित करते समय सिच्चा को यह ध्यान रखना चाहिए कि वे तो हम कहेंगो उन्हें जो आपकी बिवस्था सम्मंद्र जो की कौशल होते हैं उसकी परिच्चा ले लिजिए उसका जो परिणा मायगना उससे मालुम हो जाएगा वच्चा कितना प्रतिवासा लिए यह कुश्चा रीप 2016 में भी पूचा हुआ हुआ है ठीक है नेस्ट है कि विकास के प्रभावित करने वाली कारक नहीं है तो वह आपका द्रम से संबन्देत होता है और आपके मान से विकास प्रभावित नहीं करेंगे बाकी समीर कर जाएंगे नेच्ट है न्यूटन ने ब्रच शेव को नीचे गरते देखा और अचानक उसने गुत्ताओ खष्ण के सिद्धान के खुज की यह उधान है तो यह आपके अंतर द्रश्टी अधिकंग के सिद्धान से संब्धन होता है तो आपके अन्तर द्रश्टी अधिकंग में यह तो प्रवादा क्यों हो जाएगा को तो इस फिर्फ नंबर है आपका यह 54 के अधिका प्रतेपल का थाथ पर क्या होता है यह लेंगि आउट स्कम बोलते ने तो यह होती है बालक के विवार में परवतना प्रवतना कोई संसार बालक के वादसा विकास्मन मुक के उबनान के देने वाली ससता खोन होते हैं, तो ये अबकर पर्वारी होगा, तो असलम ईसों इसके कहन सार। व्यक्ति जिसे रूप में विवार कड़ता है वह उसका हुथ है तो वह उसकी परसनेलिटी होती है उसे ही व्यक्ति तुब होते हैं तो अपस्ट नम्बर सी से यह रहेगा नेक्ट अंतरदरश्टी सिद्दान्त के परतिपात कौन है तो इसके परतिपात होंगे कॉलर यह इं स्lusões जाएगा नेक्स्ट है कि निम्न हेए से शेची मनों कन acha चेत्र नहीं है तो अपका खेल प्रस्रेचर होती है यह सर्णिंग होती है इन तो यह आपी जिदे विग्यानका चेत्र नहीं है बागी सबी हो जाएगा सब्णक में जैसे कुछ ने यह पुछा है कि नेम लिल्कित में से कौन सा मानसिक रूप से स्वश्थ व्यक्ति का लच्ण नहीं है तो इसका राड़ डाइसर हो जाएगा जिसमें इमोशनली अनस्टेविलिटी है तो वह आपका एक मानसिक रूपते स्वस्थ व्यक्ति का लच्व नहीं है ठीक है तो ऑप्शन नमबर एस ही हो जाएगा कोईशन नमबर 67 नमबर है इमांदारी के मुल्यापन के लिए एक अध्यापक करते में बातवन सरजित करता है जहां वालक पेशा चुरा सकता है यह उधान है तो हम कहेंगे यह सिचुएशनल टेस्ट है यानि परस्तिती परिश्यन का एक उधान हो जाएगा कोईशन नमबर नेक्स्ट है कि एक वाला जिसकी द्रश संसार का सुधता से प्रतेच्चित करने की चमता हदिक होती तो वह उच्छ होगा किसमें होगा वासात्मक बुद्धिमी संगीता तो बुद्धि इस्तानिक बुद्धि या अंतरवैक्तिक बुद्धि यह सभी हाव पर कंट्रोल करने की उच्छ युगता रखता है तो वह हो गा तो एमोशन नल उत्य आल थित यह अ आपके मानसी लब्धि यह उधिक लब्धि तो और अप्सिन नमबर यह हो जाएक कि इसमें आपके शंदिगों आपको मैसिज करने के सम्दिग कांट्रोल ऑुच से युग अब्लाप को प्रति नच यूगता तो प्रति नाचे यूगती को नाचे वह प्रतिस्तापन हैं क्योंकि कैई हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिस इसटाइब कर दोस तरह को अहिंद परति हो फुर्सनि नीच में रूटा और आपका रहता है एक रैसलाइजेशन रैसनल लाइजेशन मुझते से यूप्ति करने यह किसी जूटू हो ले तो उसमें तरक देना यह उसे संब्स नेक्स्ट है कि अब चितन से प्रेप्त व्यू रचना जो एंगी दूसेंता से बचाती है तो कहलाती है तो आपकी डिफे वस्ट के बारे के बारे को बिल्ग के रहते हैं तो स्वयं प्रत्य होता है सब्स e il नेक्स्त नेक्स्ति नेक्स्ट तरख का आवस्ता दात किसी ने दियाता तो यह आपके को अब्च नुम्ए हैं सभॉत को वह सब्मेवों का मेस्ब करने की योगिता क्या होती है तो वो आपके प्राण वोती होती है। इसे ही होती है फेकिति है। तो आप्सन नंबर इस यूद है नेक्स्ट है कि उस्ट नंबर नेक्स्ट है कि कॉल्वर्ग के सिद्धन्त के अमसार कौन सी अवस्ता पर एक व्यक्ति का निर्ण दूसरों के अनुबोदर पारिबारिक आकांचों सब्पारम पर एक मुल्यों इभी समाज की नियों पर आधर होता है तो आपका कर्मेंस्टर होता है यान कर्मेंस्टर का मतर पारम पर एक आपके 10-13 वर्ष दिना उमर के बच्चे दे यह आपके कॉल्वर्ग ने आपको वाला हुआ थ्री लेवल और आपकी स्टेज बताई थी तो यह आपके दूसरी लेवल की बात हो रही है ठीक है स्रजनात वक संब्धित होती है तो वह आपके डाइवर्जेंट तिंकिंग से संब्धित होगी तो ओप्सन नमबर एक सही हो जाएगा अपूर्ण रेका चित्रों से अर्थ पूर्ण तता रुच्ची कारक चित्रों को बनाना मापने के लिए पद को स्रजित करना पद को प जिए तो ऊप्सन नमबर एक सही हो जाएगा नायक्स्ट है जब एक बैक्ति कहता है कि राम में अध्धिन के लिए अभिचमतर आप्टीटू एक होता है WRIT हो य cosplay तो आफिन के जम्था होती है यह ढम से कौँछ जनाती होता है तो राम अद्रन में कुछंता कर ने की सही ओ सब्सक्राइब प्रक्रा मेरी मेरी कौन सी एक स्रजणात्र वालक की विशंथा नहीं है। तो हम कहेंगे वो कटोर है, वो आपकी सरजान्तों वालक के विसे इसता नहीं होगी. आपका next question रह गया था, एक यह वाला, 80 number question यह था कि निम्नु ऐसे कौन सा कारक है, समस्या समाधान में बादर को सकता है, तो वो आपका मानसिक ब्रती होती है, जिसे mentor set बनते हैं, तो option number B सही हो देगा. Next है आपका पाचवा घंड जो आपकी प्रॉपली, जो इंग्लिस की grammar आई थी, यहाँ ग्रामर से समधे question बनी थे, तो इसके साथ question आई थे, subject की question थे तो इने. पूछा गया है, executive या फिप perform duties है, जो उसका phrasal verb आपको बताना है, तो इसका answer है, यहाँ पर पैंजल से निशान लगाए गए हैं, तो इसका answer है A, carry out. इसके बाद जो अगला question है, इसमें क्या था कि spelling को बताने कि कौन से spelling सही है, तो इसका answer है D, इसके बाद अगला question है, the teacher taught an interesting story, तो यहाँ पर क्या था कि जैसे subject होते हैं और object, subject में तो क्या होता है, कि I, B, You, They, He, Sheet, इसे तरीके से जो object form होती है, उसमें होता है, I का जैसे आप देख सकते हो, I, Might, Me, तो मी होता है, उसे तरीके से V का, We, Our, Us, तो थर्ड नमबर पर जो आते हैं, वो क्या होती ह है, और यहाँ पर object form सिर्फ एक ही है, Us, इसके बाद आगे है, कि Raj always tells the truth, he is and dash boy, तो यहाँ पर कहा है कि appropriate adjective, यानि कि यह जो questions है, यह part of speech में से आयों है, noun, pronoun, adjective, इंसम में से, तो यहाँ पर इसका answer है, A, Honest, अगला question है, the car driver, dash, the speed limit, तो इसका जो right answer है, वो है, Be, Exceed, Exceeded, अगला question है, a woman whose husband is dead, एक ऐसी woman, जिसके husband की death हो जाती है, उसे क्या कहते है, widow, तो यह आपका one word substitution में से आयों है, अगला question है, जो वो tense में से आयों है, rain, dash, plentiful this season, तो rain has been plentiful this season, इसके बाद अगला question है, जिसमें opposite पुछा गे है, modern का, तो इसका answer है, C, traditional, इसके बाद after dash r, तो यहाँ पर आपको determiner choose करना है, the, an, a, या फिर first, जो r होता है, h, o, u, r, लेकिन h यहाँ पर silent होता है, इसलिए यहाँ पर हम बोलते है, r, तो यहाँ पर लगेगा n, इसका right answer है, d, अगला question है, जिसमें एक आगे है, which of the flowing option is correct, one word substitution for happening at the same time, तो यहाँ पर बताना है, क कौन सा एक सही match होगा, तो इसका right answer है, my brother and I reach New York stimulusly, तो यहाँ पर यह जो word है, last वाला यह बताता है, same time के लिए, इसके बाद यहाँ पर fanatic दिया हुआ है, और आपको बताना है, तो आपको transcription करना है, इसका, तो इसका right answer है, C, eyelash, इसके बाद अगला है, he looked dash, the meaning of the word in the dictionary, तो C, up, और यह आपका phrasal verb में से आया हुआ है, बहुत सारे question है, जो कि phrasal verb में से आया हुए है, इसलिए सबसी important चीज आपके लिए यही है, कि आपकी जो पकड़ है, वो phrasal verb पर होनी चाहिए, अगला जो question है, वो 10 से आया हुआ है, here dash the queen, तो यहाँ पर आएगा answer D, comes, here अग कि है, कि वर्ब की first form लगती है, according to आपका subject क्या है, अगर आपका subject singular है, तो वर्ब की first form के साथ S या Yes, अगर आपका subject plural है, तो वर्ब की first form, अगला question है, he dares you to do it, here the modal auxiliaries express, तो यहाँ पर आपने modal words पढ़े होंगे, modals जिसे कहते हैं, can, could, may, must, might, तो यहाँ पर जो dare से इसका क होता है, challenge, अगला question है, you did not solve the question, आगे आपको क्या है, question tag, तो आपके जो questions है, यह बहुत पूछे गई है, 3-4 questions है, जो यह इसी तरीकी क्या है, कि question tag लगाना है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, तो you did not, तो यह क्या है, कि आपकी past simple से relate करता है, sentence, तो यहाँ पर आएग इसका option है, right option, C, अगला question है, he did not succeed in dash, so, तो यहाँ पर right answer है, C, doing, आगे पूछा गया है, high का opposite क्या होता है, low, लेकिन यह पहले 2013 का paper है, तो maybe इस बार इस तरीकी के opposite तो जरूर बिल्कुल भी नहीं पूछे जाएंगे, इसके बाद आपको यह fanatic transcription करना है, जिसका answer है, C, humanity, इसके बाद आगे है, कि यह idiom phrases में से पुछा गया है, to kill two birds with one stone, यानि कि एक पत्थर से दो पक्षियों को मारना है, हम जाते हैं, एक तीर से दो निशाने वही चीज, ठीक है, तो इसका right answer है, B, to achieve two aim by doing one thing, एक काम करकर हमने दो उदेश्या प्राप्त कर लिये, आगे इसका right answer है, अगला कोशन है, I fear he dash be dead तो यहाँ पर क्या है, probability दी गई है, संभावना दी गई है, तो जो probability होती है, उसमें, या तो हम ज्यादा तर क्या होता है, कि might का use किया जाता है, लेकिन अगर strong possibility होती है, तब can का use करते हैं, तो यहाँ पर अभी उसे डर है, शायद, तो यह 2% chance है, इसलिए might आगे है, जो amazing है, उसी का synonymum word आपको बताना था, तो इसका right answer है, A incredible, इसके बाद अगला है, to wait accurately for someone, या something means, अगर हम किसी का बहुत ज्यादा, यानि कि wait करते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, इसका क्या means होगा, long for, इसके बाद आगे आपको spelling से बताने थी, कि spelling को से सही है, तो इसका right answer है, A tolerant, इसके बाद यहाँ पर फिर से आपको fanatic transcription करना है, तो इसका right answer है, C play, आगे question है, कि the sonet was borrowed from, जो sonet है, वो किस से लिया गया है, कौन से country से, तो इटली से, अगला question यहाँ पर passive voice का है, the cat killed the mouse, तो passive voice में तीन बाती important होती है, कि जो object होता है, उसे हम subject की जगा प होती है, second बात की verb हमेशा third ही लगती है, और third बात की इसमें हम by का use करती है, तो यहाँ पर सबसे पहले ये चीजों को देख लेती है, पहला क्या है कि the mouse को हमने subject लेकराना है, the mouse, यहाँ पर past simple है, तो हमें कहा कि आगे वाले की past continuous की, जो helping verb है, उसका use करना है, तो past continuous है, जो या वर, तो यहाँ पर mouse singular है, इसलिए वास, वर्ब की हमेशा third form ही लगेगी, चाहे कोई भी tense चल रहा हो, तो killed by the cat, तो इसका right answer है, A, अगला question है, she was carried by, dash by victory, तो यहाँ पर इसका right answer है, D, away, इसके बाद अगला है कि इसमें आपको similar word ही बताना है, तो इसका right answer है, B, expert, इसके वो है global, इसके बाद अगला question है, आपका idiom and phrases में से याया हुआ है, birds of the same feather flock together, means की same परिंदो के पक्षी, तो इसका means हो गया people of the same short, यानि कि ऐसे लोग जिनका जो behavior है, वो क्या है, same thing है, यानि कि हम जाते हैं कि हमारी group के लोग हैं, या हमारी thinking के लोग होते हैं, तो हमें एक group बना लेते हैं, same वही चीज़, इसके बाद यहाँ पर पुछा गया है कि जो prohibit है, उसका similar meaning बताना था आपको यहाँ पर कौन सा word match करता है, तो इसका right answer है C, forbit, इसके बाद अगला था, to live in the bird, तो इसका जो right answer है, ये भी आपका idiom में से ही आया है, D answer, to crush an evil before it has a change of maturing, अग right answer है C, through, अगला है कि I am sorry to have dash your address, तो यहाँ इसका जो right answer है, वो है, be lost, इसके बाद आगे है, dash your soul rest in heaven, और यहाँ पर exclamatory sign है, तो आप सभी को पता है, कि तुम्हारी जो आत्मा है, यानि कि तुम्हें स्वर्ग में जगा मिले, तो जो भी blessings वगारा होती है, उसमें हम make a use करत है, इसके बाद अगला है extinguish by blowing, यानि कि भुज जाना, blowing के दवारा तो इसका अंसर होता है, blow out, अगला है one who believe in the existence of God, एक ऐसे इंसान जो कि भगवान में विश्वाश करता हो, कि भगवान है इस दुनिया में, तो इसका right answer है, theist option A, अगला है the doctor forbid me dash drink wine, तो डोक्टर ने मना क किया है to drink wine, अगला है it's very hot today, फिर आपको question tag लगाना है, question tag बहुत easy होता है, आपको देखना होता है, it is है, तो आपको क्या करना होता है, कि जो helping work होती है वो पहले, और जो subject होता है, उसे बाद में, is not, और आपको क्या करना होता है, is not it, isn't it, means कि यहाँ पर it is है, तो is, और पॉजिटिव है तो caution tag में आपको negative, अगर पहले आपको negative है तो caution tag में आपको positive लगाना होता है, बहुत easy है यह तो, आगे है look before you lick, देखो छलांग लगाने से पहले, तो इसका है कि आपको कोई भी काम करने से पहले कि है, सो समझ के करना चाहिए, कहीं ना कहीं यह जो idioms वग आपरेवगर होते हैं वो पढ़ने से ही थोड़ा मीन नीकल जाता है, तो ensure safety before doing something, अगला है he went dash the novel, इसका right answer है d through, इसके बाद अगला है narration direct, इसमें दिया हुआ है कि आपको क्या है कि direct में बनाना है, indirect narration दिया हुआ है और उसे आपको direct form में change करना है, तो यहाँ पर है my wife said that she had been working alone in the kitchen, बहुत easy होता है, सबसे पहले आप देखोगे my wife said, then यह जो that है, इसको हटा देना होता है, क्योंकि यह आपको direct बनाना है, इसलिए आपको कहें कि यहाँ पर comma वगरा का use करना होता है, इसके बाद जो she है, उसकी जगह पर क्या होजेगा I word, और I है, इसके साथ ही I was working alone in the kitchen, इसके लिए आपके लिए वीडियोस बनाई जाएंगे, आपको सिखाया जाएगा, अगर आप चाहते हो तो आपके लिए ज़रूर वीडियोस बनाई जाएंगे, तो यह बहुत easy है, बस थोड़ा start करने के देर होती है, इसके बाद आगे है the reach or to help the poor, पैसी वोइस में बनाना है, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, कि object को subject की form में लेखे होगे, the poor, और जबी भी models या modals जो भी आप बोलते हो, वो दी होती है, तो आपको ध्यान देना होता है, कि उसके साथ B की form यूज़ करनी होती है, out, तो यहाँ पर 2 दिया हुआ है, और 2 के बाद क्या होती है, क्योंकि जो B है, वो क्या है, वर्ब की first form होती है, तो B helped by the rich, क्योंकि आप सभी को पता है, कि by word का यूज़ करना होता है, और जो subject होता है, उसे हम object में लेकर आती है, यहाँ पर सेम बही चीज़ आगी है, hair-the queen, जब भी hair या दिया दिया होता है, तो verb की first form आती है, लेकिन हमें according to, जो आपका subject होता है, या फिर जो भी हमारा main noun होता है, उसके according देखना होता है, तो यहाँ पर जो queen है, वो singular है, इसलिए हमने SCIS साथ में लगाते हैं, वर्ब की first form के साथ, और यह में को लगता है, कि वापिस आ चुका है paper, एक second, यह page चाएद रिपीट वाप इसके बाद आगे है, he dares you to do it, hear the modal auxiliary express, तो यहाँ पर जो dare word है, इसका क्या mean होता है, तो dare का means होता है, challenge, कि तुमारी हीमत कैसे हुई यह सब करने की, तो यह एक challenge होता है, इसके बाद है, he dares you to do it, उसने तो में challenge, या तो main क्यों होता है, कि साहत से later डिया जाता है, तो यहाँ इसका means होता है, he dares you, उसने, यानि कि वो dare कर रहा है, तो में challenge दे रहा है, कि तो ऐसे करके दिखा दे, आगे है, you did not solve the question, तो यहाँ पर आप देख लेना, you did not, तो means कि यहाँ पर आपको पहले ही negative form दे दी है, तो आपको question tag में क्या करना है, कि positive form लेकर आनी है, कुछ नहीं कर पहले और subject को बाद में, तो did you आजेगा, इसके बाद आगे है, to let the cat out of the bag, कि बैग में से cat को निकालो, means to reveal a secret, आगे है, dash that glitters is not called, तो यहाँ पर आपको वर्ट सही लगाना था, तो यहाँ पर option है, see all, इसके बाद में, यहाँ पर starting आगी, all that glitters is not called, यानि कि हर चमकने वाले चीज़ सोना नहीं होती, इसके बाद आपको spelling बतानी थी, इसके सही spelling है, भी, dilemma, इसके बाद इसमें lavish है, जो इसका similar word बताना था, lavish का, तो इसका answer है, see abundant, उसके बाद इसमें question framing करनी है, तो starting में देखो, कि सभी में how much, how much, how much आ रहा है, does he owes us, यह सही है, क्योंकि does, जभी by है, do या does, तब हमेशा verb की first form आती है, कोई yes या yes नहीं लगता है, लेकिन second में क्या है कि इन्होंने जो verb है, उसमें क्या है, s लगा दिया, जो की गल्फ हो जाएगा, third में do और he, he है जो singular है, इसलिए singular में हमेशा does लगता है, और जो plural होते हैं, उसके साल do लगता है, और जो तारिफ करते हैं, या किसी को हम कर्स बुराइयां भी कर देती हैं, तो वो किस में आता है, में में यूज़ोता है, मिन्स की कौन सा मोडाल यूज़ोता है, वो बताना था, आगे है, इसमें आपको active से passive voice बनाना है, my sister Rima, Rima has decorated the house, तो यहां पर सबसे पहले आप करोगे, कि जो object है, उसे subject लेकर आओगे, the house, उसके बाद has decorated है, तो यहां पर आपको क्या करना है, कि जो present perfect है, उसे के है, कि आपको perfect continuous में लेकर आना है, तो has been decorated, by आएगा ही आएगा, उसके बाद आजेगा, sister Sima, my sister Rima, sorry, Rima Sima, इसके बाद आगे है, he is dashed only son of his parents, तो इसका जो राइट इसके बाद आगे आगे आपको spelling की पहचान करने थी, कि कौन से सही spelling है, तो खुल मिलाकर main बात है, कि आपको spelling जरूर आनी चाहिए, आगे है कि यहां पर एक लाइन दी हुई है, और आपको पहचान करने थी, कि कौन से चीज़ एर है, तो why does he not attend, तो यहां तक तो सही था, I I am saying यह भी सही है, but यह जो लाइन ना, with what, with वाली, यह गलत है, तो यहां पर इसका ओजएगा C, आगे है, dash this the audience cheered the village judge, तो यहां पर अगर आप ग्यान से देखोगे, तो जबी हम स्टार्टिंग करते हैं, तो उसमें क्यों होता है, कि जो आपका subject होगा, वो यहां तो noun होती होती है, या फिर two plus verb की first form होती है, तो यहां पर आजेगा C, gerund form ing1,